Good morning students, welcome to PVR study. हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हार जाना चाहे सब कुछ ज़िंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। ये उन लोगों के लिए है जो मैथमेटिक्स से उम्मीद छोड़ चुके हैं कि उनको गणित नहीं आएगी, लेकिन इससे आप पीछा नहीं छुड़ा सकते हो। अगर आप कंपटीशन का एग्ज़ाम देते हो या आप एकेडमिक का एग्ज़ाम देते हो, कुछ भी करते हो, मानते हैं कोई एग्ज़ाम नहीं देते हो, आप सिर्फ और सिर्फ अपना घर गृहस्थी चला रहे हो, तब भी आपको गणित आनी चाहिए। कुछ ना कुछ तो हम करते ही हैं लाइफ में। चाहे अगर हम मार्केट में सब्जी लाने ही गए हैं, अगर हम आलू धनिया टमाटर मिर्चा खरीद रहे हैं, वहाँ भी हमें जोड़ना घटाना करना पड़ता है, गणित का लगाना मतलब होता है, है ना। तो भैया आज से हमारी ये कोशिश है, जो बच्चे उम्मीद छोड़ चुके हैं, चाहे वो बच्चे हैं या बच्चों के पापा मम्मी हैं, उनको मैथ नहीं आती है, उनको मैथ आएगी। ये हमारी पूरी सौ प्रतिशत गारंटी होगी। ये गारंटी हम अकेले नहीं बल्कि PVR study के लगभग ढाई लाख स्टूडेंट मिलकर ले रहे हैं, क्योंकि उनका विश्वास इतना लोगों को जोड़ा है। हमारी जो क्लास होगी वो क्लास फर्स्ट टू टेन तक होगी, एकदम बेसिक से लेके टॉप तक। ये तो टेन तक जो होगी ये बेसिक कंसेप्ट के लिए होगी, बाकी कंपटीशन की क्लासें PVR study channel number दो पे चल रही हैं। सबसे पहले जब बच्चा स्कूल जाता है वो क्या सीखता है? आप भी बच्चे थे, कभी स्कूल गए थे, हो सकता है अभी आप बच्चे ही हो। सबसे पहले जब हम स्कूल जाते हैं तो हम लोगों को गिनती सिखाई जाती है। हम जहाँ तक उम्मीद करते हैं आपको गिनती आती होगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ऐसे करके सौ तक आता है ना आपको, वन टू हंड्रेड, ये सबको आता है। उसके बाद जब गिनती आने लगती है तो बच्चे को क्या सिखाया जाता है? पहाड़ा सिखाया जाता है, टेबल जिसे बोलते हैं। अगर आपको टेबल नहीं आता तो आप कमेंट करके बताना, मैं आपको ट्रिक बता दूंगा, आप टेबल याद कर लेना। टेबल और गिनती यानी गिनती पहाड़ा आने के बाद बच्चे को मैथमेटिक्स में अंदर घुसाया जाता है, तब वो जोड़ना घटाना सीखता है। वो कैसे? ऐसे ही तो सीखता है ना कि थ्री में वन ऐड करेंगे तो कितना होगा, इससे छोटा तो हमें नहीं लगता कुछ होता है। और हम यहीं से शुरू करते हैं और उसके बाद आप क्लास टेन लेवल तक साइन कॉस टेन जो भी होता है वहाँ तक पहुँचेंगे, ट्रिग्नोमेट्री वगैरह, ठीक है। आपसे एक ही गुजारिश होगी कि आप इस सीरीज का जो भी चल रहा है हर एक पार्ट देखना और पूरा क्लास देखना। ये नहीं कि बस आधा मिनट दो मिनट देख लिया बस निकल लिए, ऐसे कुछ नहीं होने वाला है। टाइम देना पड़ेगा और दिल दिमाग दोनों लगाना पड़ेगा। जैसे आप किसी से प्यार करते हैं ना तो फिर आप समझ सकते हैं ना आगे क्या होता है। तो बस वैसे ही आपको क्या करना पड़ेगा, मैथमेटिक्स से भी प्यार करना पड़ेगा। मतलब जिस दिन मेरी तेरी बात नहीं होती, दिन नहीं गुजरता और रात नहीं होती। तो बात करना मैथमेटिक्स से भी, लेकिन डेली रेगुलर मिलना। कैसे? इनको ट्राई करना हल करने के लिए हर दिन, मतलब कुछ ना कुछ अभ्यास करना। देखिए ऐसे ही तो होता ना, बच्चा सीखता है भाई। थ्री में फोर ऐड करना कैसे करेगा, ये तो मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, घबराना मत कि मैं यही करूँगा, नहीं भागना मत। आपको मैं मोटिवेट ये कर रहा हूँ कि आपको मैथ आएगी और हम एकदम शुरू से सिखाएंगे, इससे छोटा कुछ नहीं होता है, है ना। इसको कैसे करते हैं, बच्चे को ये तरीका सिखाते हैं कि बच्चा ऊपर तीन में जोड़ना है तो तीन लाइन खींच लो, चार जोड़ना है तो चार लाइन खींच लो। यही तो सिखाते थे बच्चे को भाई, हम भी ऐसे ही सिखाए हैं, ऐसे ही सीखे हैं। तो one two three four five six seven, total seven हुआ, इसलिए यहाँ पे क्या लिख देते हैं, सात लिख देते हैं। इससे छोटा तो हमें नहीं लगता कुछ होता है, और ये आपको आता भी है। ये आपका फर्स्ट स्टेप का जोड़ना हो गया। वैसे भी बच्चे को ऐसे भी सिखाते हैं, तीन में चार जोड़ना है तो बच्चा ऐसे जोड़ लो, एक दो तीन, ये तीन अंगुली हो गई। ऐसे तो बचपन में हम लोग सीखे हैं ना, ये चार हो गई। अब सबको गिन लो, सबको गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात हो गई ना। इससे छोटा कुछ नहीं होता है। जब बच्चे को ये चीज़ आने लगती है तो फिर कहाँ बढ़ते हैं हम लोग, फिर थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। लेकिन अभी याद रहे कि बिना हासिल वाला जोड़, हासिल नहीं आना चाहिए, जिसे कैरी वगैरह भी बोलते हैं ना शायद। चलो देखो अब आगे समझना, यहाँ पे कंसेप्ट और चीज़ों को ध्यान से समझना। जब बच्चा थोड़ा और बड़ा होता है तो यहाँ से सीखता है। फिर ये देखो भाई, अब ये इन्हें बोलते हैं दो आदत वाले जोड़ना। हाँ, टू डिजिट है ना इनमें, वन वन डिजिट का काम खत्म हो गया। बहुत ही प्यार से देखना, मैं बार बार बता रहा हूँ, क्लास को पूरा देखना अगर गणित सीखना है तो। इसको छोड़ के देख के भाग के मत जाना कि ये तो मुझे आता है। अभी यहाँ मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा जो आपको नहीं आता है। देखो सेवन थ्री कितना होगा, सात तीन दस का जीरो, हासिल कितना आया एक। क्यों हासिल, ओ हासिल वाला हो गया। अभी एक स्टेप आगे बढ़ गया, अभी थोड़ा मैं और पीछे ही रहना है। इसको यहाँ ऐसा मत करो, मान लो यहाँ पे मैंने चार कर दिया, ठीक है, चार और तीन अभी ऐड किए थे हम, सात हुआ था आपको पता है, ये दो दो चार, इसमें हासिल नहीं आना चाहिए अभी। ये आपका फर्स्ट स्टेप था और बच्चा ये आपका सेकेंड स्टेप था जोड़ना का। जब हम लोग छोटे बच्चे थे स्कूल में जाते थे तो ऐसे ही सीखते थे ना। थर्ड स्टेप में हम आते हैं तो उसमें जो अभी आपने देखा हासिल वाला आया था, कैरी वाला, वो चीज़ शुरू होता है। क्यों जी, यही तो होता ना भैया। थर्ड स्टेप में मैं आपको आपकी पुरानी यादें आपके सामने ला रहा हूँ जो आप बचपन में करते थे, ऐसा ही ना। देखो अब अगर हासिल वाले में बात करें तो ये, अब यहाँ पे ध्यान दो, इनमें छः में पाँच जोड़ेंगे ग्यारह होगा। अब पहले समझो, यहाँ पे मैंने चार में तीन जोड़ा था, केवल सात हुआ था। जब ये सम जो आता है वो टू डिजिट में आता है तो हासिल वाल मतलब बोलते हैं उसमें एक हासिल आ जाता है, और जब वन डिजिट में आता है तो कोई हासिल नहीं होता है। इसमें ग्यारह आया ना, इसका जो लास्ट का डिजिट है वो क्या करते हैं, यहाँ पे ला के लिख देते हैं, और जो पहले का डिजिट है यानी ये दूसरा वाला वन, ये हासिल होता है, इसकी चुरकी पे आके चिपक जाता है। अब इसके बाद में हम इन सबको जोड़ेंगे, थ्री में वन जोड़ेंगे फोर, और ये हासिल भी जोड़ेंगे फाइव। क्यों, यही तो पढ़ते हैं ना भैया। आप जोड़ने में पास हो गए। इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन कर लेना, अगर आपको नहीं आता रियल में कमेंट करना तो मैं आपको एक्सरसाइज दे दूंगा, इसमें ढेर सारे कर लेना। हाँ, लेकिन हम आपको कक्षा एक के लेवल से सिखा रहे हैं और आपको ये मानते हैं कि आप कक्षा एक में नहीं पढ़ रहे हो, आप मैथ सिर्फ सीख रहे हो, तो ये कक्षा एक वालों के लिए नहीं, सिर्फ सीखने वालों के लिए है। ये हो गया, यानी आप जोड़ने वाली परीक्षा में पास हो गए। पहला स्टेप था जोड़ना, ये आप सभी को लगभग आता होगा। जोड़ना में अगर बात करें तो और भी आता है, दशमलव वशमलव भी रहता है, वो सब बाद में करेंगे। पहले स्टेप बाय स्टेप देखो, सीढ़ी बाई सीढ़ी हम लोग चलेंगे। पूरा क्लास देखना, अभी लास्ट में मैं आपको नंबर भी दूंगा। अगर आपको गणित सीखना है तो आप हमसे डायरेक्ट जुड़ भी सकते हैं और प्यार से पढ़ सकते हैं, और अगर आप रेगुलर ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो सब कुछ आएगा। और मैं कुछ भी एडिट नहीं करता वीडियो में, हर दिन तो मैं वीडियो रोकवा के मिटाता था, लेकिन आज मैं आपके सामने मिटाऊंगा, पोछूंगा सब। चलो देखो, इससे आपका डायरेक्ट लगाव जुड़ेगा। चलो अब होता है घटाना। घटाना कब होता है? सिंपल सा मान लो कि आप कोई पढ़ाई नहीं कर रहे हो, आप मार्केट गए, आपके मम्मी पापा या कोई जो भी आपके घर में सौ रुपया का नोट दिया कि बेटा बेटी बच्चा बच्ची जाओ, तुम कुछ ना करो, एक किलो आलू लेके आओ बस। आज के ज़माने में भैया एक किलो आलू पचास रुपए की मिल रही है। तो घटाना का तो काम यहाँ भी लगेगा भाई। दुकानदार को आपने सौ रुपये का नोट दिया, उसने आपको वन के जी आलू दिया। अब मानते हैं कि आप पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं करते हो, अब सौ रुपये का नोट दिया दुकानदार को, दुकानदार ने एक किलो आलू दिया पचास रुपये की, और दुकानदार ने आपको बीस रुपये रिटर्न कर दिया। अब अगर आपको जोड़ना घटाना नहीं आता तो आपको चूना लग जाएगा, देसी भाषा में बोलते हैं। कैसे? आपको पता ही नहीं कि कितना रुपये लौटाना चाहिए, और उसने पचास रुपये का आलू दे के बीस रुपये लौटा दिया, मतलब टोटल हिसाब सत्तर रुपये का हुआ। तीस रुपये क्या नानी के घर चले गए, कहाँ गए वो? वो दुकानदार ने आपको मैथ ना आने के कारण बेईमानी कर लिया। लेकिन अगर आपको मैथमेटिक्स आती होती तो आप बोलते कभी सौ रुपये दिया था, तुमने मुझे बीस रुपये दे रहे हो, पचास रुपये के आलू दिए, तीस रुपये कौन देगा? हाँ, मतलब आप उससे जवाब करते ना। तो आपको ये सब्सट्रैक्शन इसमें से आना चाहिए कि इसमें से आप घटाओगे जीरो से जीरो, ये दस से पाँच गया पाँच, यानी पचास का आलू लेने के बाद आपका पचास रुपये बच रहा है। ये है घटाना। लेकिन सीखते कैसे हैं, स्टार्टिंग में मैं वहाँ से आपको बताऊंगा। हाँ, एक बात मैं फिर से बता रहा हूँ बार बार, अगर आपको गणित नहीं आती तो जो ये सीरीज चल रही है इसका हर एक पार्ट देखना, जिसमें लगभग अगर आप अच्छे से सीखोगे और अगर दस दस मिनट के वीडियो की बात करें तो पाँच सौ वीडियो होंगे कम से कम। और अगर आधे आधे घंटे या चालीस चालीस मिनट की क्लास की बात करें तो डेढ़ दो सौ वीडियो होंगे। ठीक है, चलो ध्यान से देखो, बहुत बड़ा मैं नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि ज़्यादा बच्चे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं देखते, वीडियो छोटा ही होगा। तो बच्चा घटाना में ले लो ये ऐसे, ये पहला स्टेप है। मान लो एक आध ठेव ले लेते हैं, ये लो, ये पहला स्टेप है। कैसे घटाते थे बचपन में, थ्री से वन सब्ट्रैक्ट करना बाबू, तो थ्री लाइन खींच देंगे, वन सब्ट्रैक्ट करना है वन लाइन काट देंगे, जितना बच रही उसको गिन लो, वन टू दो लाइन ना। इसी तरह से क्या करोगे, ये सेवन है ना, तो सेवन लाइन खींच दो। देखो इसमें आप लोग कमेंट नहीं कर पा रहे होंगे हो सकता है, तो मैं आपको देखो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया होगा, अभी लास्ट में नंबर दे दूंगा, उस पर संपर्क करना। हाँ चलो, ये सेवन लाइन है ना, three two five six seven, क्यों बच्चा सेवन हो गया। इसमें से हमें क्या करना, थ्री घटाना है, कितना, थ्री सब्ट्रैक्ट करना है। तो इसमें से हम गिन के एक दो तीन काट देंगे। अब जो नहीं काटा मैंने उसको क्या करेंगे, गिन लेंगे, वही उत्तर हो जाएगा। यूट्यूब के इतिहास में पहली बार ये क्लास है, बाकी इतना छोटा कोई पढ़ाएगा नहीं, कहेंगे ये तो कक्षा एक वाले पढ़ते, केजी वाले, लेकिन उन्हें नहीं पता जिनको मैथ नहीं आती उनका दर्द कितना होता है, उसको कोई समझता नहीं है। वो यूट्यूब पे वीडियो खोजते रहते हैं कि कहीं कोई जान न जाए, इसको इतना छोटा नहीं आता। अंदर से उनको गलानी भी होती रहती है, कहीं मेरा वाला न जान गया, कहीं मेरी वाली न जान गई कि भाई इसको मैथ वैथ में कुछ नहीं आता है, है ना। अक्सर तो आजकल का ये सिस्टम बहुत गड़बड़ रहता है, मतलब कोई जानने ना पाए और हम सीख भी जाएँ तो अपनी कमियाँ जो है छुपानी तो चाहिए, लेकिन हर प्रकार की नहीं। अगर अगले से आप शेयर करेंगे तो हो सकता है आपको सिखा दे वो, समझ रहे हैं ना। चलिए, तो ये हो गया, ये घटाना हो गया सिंपल वाला। अगर इसमें थोड़ा सा हम और आगे बढ़ें, देखो चूंकि हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे, हम भागेंगे नहीं, ना भागेंगे ना दौड़ेंगे ना रुकेंगे, सिर्फ चलते रहेंगे। और वो आपने कछुआ और खरगोश की कहानी तो सुना होगा, कैसे एक कछुआ धीरे धीरे चल करके दौड़ में जीत जाता है, खरगोश बहुत भागता उछलता कूदता हार जाता है। देखो ये क्या हुआ, घटाने का दो स्टेप आपने देखा। तो भाई साहब हाँ इसमें ये भी आ जाएंगे, ये चल का नहीं रहा यार। देखो अब समझो, इनको सबट्रैक्ट करना है ना, यही तो करना है, कुछ और आप समझना।
ये भी सिंपल सा है, हो जाएगा, बहुत प्यार से हो जाएगा। देखो नाइन से इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे, जैसे अभी मैंने बताया सेवन आएगा, इसको करोगे ये टू आएगा, यही ना। लेकिन इसमें एक स्टेप और होता है घटाने में, वो ऐसे होता है, जब मान लो कि थर्टी टू में आपको ट्वेंटी नाइन सब्ट्रैक्ट करना है, ये लफड़ा देखो कैसे होता है, समझो। ये टू है, ये नाइन है। आप कहोगे भैया दो में से तो नौ नहीं घटेगा, तो इसमें उधार बिधार का काम होता है। जैसे गांव में पहले होता था, आपको पता है, आप अगर बच्चे हैं बूढ़े हैं कुछ भी हैं, आज ही हमारी बताती थी कि पहले पैसा नहीं चलता था तो लोग कैसे जीते थे ज़िंदगी, पता है आपको? जैसे हमारे घर मान लो हमारे घर में तेल नहीं है, आपके घर में खूब सारा तेल है, सरसों है, हमारे घर में गेहूं है, तो हम लोग गेहूं दे के सरसों ले लेते थे, अदली बदली कर लेते थे, जिसे उधार बोलते हैं, है ना, एक प्रकार से। फिलहाल ये तो उधार नहीं तो अदली बदली हो गया, अलग हो गया। उधार का मतलब ये हुआ, जैसे हमारे मान लो पास पैसा नहीं है, हमें काम लग रहा है, मैंने आपसे बोला भैया प्लीज़ मुझे पाँच रुपये दे दो, काम है, मुझे टॉफ़ी खानी है, तो पाँच रुपये दे दिए। तो फिर मैंने कहीं से मांगा चुराया पापा मम्मी से, फिर मैं आपको पाँच रुपये लौटा दिया, तो ये क्या हो गया, उधार। तो वैसे ये क्या करेंगे, ये उधार लेंगे किससे, पड़ोसी से अपने। देखो थ्री से क्या होगा, ये इसको उधार देगा एक, तो ये बन जाएगा वन, मतलब कितना बन जाएगा, ट्वेल्व बन जाएगा। अब ये ट्वेल्व मतलब बारह से इसको नौ को घटाएंगे, घटाना सबको आता, मैंने लाइन खींच के हाथ घटा के बताया है, घटाओगे बच्चा ये तीन आएगा। अब भाई इसके पास तीन ही रुपया था, इसने उधार दे दिया एक रुपया, तो इसके पास तो दो ही रुपया बचा ना। अब दो से दो घटाओगे तो कितना आएगा, जीरो, इसलिए ये आ गया इतना। ये था पहला एक प्रकार अलग था, ये अलग टाइप का था। अब इसी पे आगे देखते जाओ, आ, जैसे मान लो आ, मैंने लिखा फोर्टी वन, समझने की कोशिश करना। मान लो यहाँ पे मैंने लिखा सेवन, यहाँ पे लिखा आ, का है यार थ्री लिखते हो, थ्री सही नहीं है, ये अशुद्ध गिनती है, शुद्ध लिखो, चलो दो। देखो ये थोड़ा अलग टाइप का है, <clears throat> इसमें इसको एक उधार देगा, ग्यारह बनेगा, ये चार आएगा, ठीक है, लेकिन ये उधार देने के बाद भी तीन बचेगा और तीन से दो घटेगा तो एक आएगा, <clears throat> है ना। कितना आसान, समझ में आ रहा है ना। ये हो गया घटाना। हमारी कोशिश होगी एक ही वीडियो में हम आपको पूरा सब कुछ करवा दें, जोड़ घटाना हो गया, गुणा भाग सब करवा दें, ठीक है। तो वीडियो पूरा एंड तक देखना, भागना नहीं बच्चा। अब मैं थोड़ा शॉर्टकट करूंगा वीडियो को, अब ये वीडियो बहुत बड़ा ना हो जाए इस वजह से मैंने थोड़ा शॉर्टकट करने की कोशिश किया। क्वेश्चन मैं आपके सामने नहीं लिखा क्योंकि बहुत लंबा हो रहा है ना। चलिए अब है गुणा। देखो गुणा क्या होता है, वास्तव में इसकी परिभाषा सीख लो, कोई नहीं बताया होगा आपको। मल्टीपल क्या होता है, गुणा की परिभाषा क्या होती है, सीखते कैसे हैं, उधर साइड में दिख रहा है ना। आ, देखो जैसे अगर मैं कोई नंबर को लिखता हूँ, उनको जोड़ता हूँ, ध्यान से समझना, देखना। जैसे मान लो कि आ, मैंने कोई भी नंबर ले लिया, मान लो कि मैंने तीन तीन और तीन और ये तीन, मैंने इनको जोड़ा, एक दो तीन चार बार जोड़ा, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह, ये कितना हो गया बाबू, ये हो गया ट्वेल्व, ठीक है।
और अब इसमें हम गुणा ढूंढेंगे कैसे। ये नंबर क्या है, तीन है। ये कितनी बार लिखा गया गिनो, एक दो तीन चार बार, चार गुणा किया हो गया बारह। यानी जोड़ना आसान है कि गुणा करना? आप कहोगे गुणा करना। समझिए, जोड़ना का ही ये प्रो वर्जन है एक प्रकार से, बोलो गुणा, है ना। किसी गिनती को अगर आप बार बार जोड़ रहे हो, चार पांच बार जोड़ रहे हो, अरे गुणा कर दो उसमें, बस हो गया। तो अगर हम गुणा की परिभाषा देखें तो ये कहें कि जब हम किसी एक ही गिनती को एक से अधिक बार जोड़ते हैं तो वो गुणा कहलाती है। बस कोई प्रकार का मल्टीपल ले लो, ऐसे ही होता है, कोई भी ले लो, छोटा बड़ा। इधर साइड में आपको सवाल दिख रहे होंगे। बचपन में हम लोग जाते थे तो हमें मान लो दो का तीन में गुणा करना है। आप सभी स्कूल गए हो, दो चार लात खाए होंगे स्कूल में, मार भी पड़ती थी छोटे पे, है ना, मज़ा भी आता था। तो देखो कैसे इधर साइड में हम लोग को पहाड़ा याद कराया जाता था। आप लोगों को याद होगा, हम लोग की तो बहुत पुरानी यादें, हम लोग गांव से पढ़े थे। तो वहाँ पे महुआ के पेड़ के नीचे गुंडा बनवाया जाता था, गोला टाइप का, समझ रहे हो, बहुत मस्त ऑक्सीजन आती थी, महुआ का आम का पेड़, मतलब गांव की पूरा माहौल होता था। तो वहाँ पे पंडित जी थे एक बुढ़े बुढ़े, वो हम लोग को गिनती पहाड़ा सिखाते थे। उसमें एक बीच में खड़ा होता था गोला में, चारों तरफ बच्चे होते थे, दो दूना चार, दो तिहाई छः, खूब तेज तेज इतना चिल्लाते थे खेत तक सुनाई पड़े, और जो ना चिल्लाए उसको पीछे दो घमक्का पड़ता था। उसके बाद क्या होता था, बच्चों को उनके दिल और दिमाग में वही पहाड़ा बैठ जाता था। वो घर में आते थे, खाना खाते समय भी दो दूना चार बोलते रहते थे, मतलब समझ रहे हो ना। तो ऐसे लोग रट लेते हैं, लेकिन आपको रटना नहीं, चूँकि आप बड़े हो गए। तो देखिए यहाँ पे समझिए, ये पहाड़ा है, दो दूना चार, दो तिहाई छः, दो चौका आठ, दो पंचे दस, ये बारह, चौदह, आप सभी को आता है ना, सोलह, अठारह, बीस। देखो समझो, अगर हमें दो का पहाड़ा तीन में पढ़ना है, इसका मतलब ये है कि दो का टेबल में आप तीन नंबर तक चलोगे, ठीक है। दो का टेबल ये मैंने लिखा है, एक दो तीन, तीन नंबर पे कौन सी गिनती, उसको पकड़ के लाओगे, गिर्रा के यहाँ पे पटक दोगे, ये बस हो गया, ठीक। लेकिन यहाँ पे ऐसा है, हाँ है, तीन का पहाड़ा में आप दो बार चलोगे, मतलब वही हुआ, हमारे पास तीन का पहाड़ा नहीं है, हम दो के पहाड़ा में तीन बार चल दें तो कौन सी बुराई है, मतलब तो वही हुआ ना। तो चाहे दो का पहाड़ा में तीन बार चलो, चाहे तीन के पहाड़ा में दो बार चलो, तो ये हो जाएगा छः, वही होगा मल्टीपल में। यही तो एक अच्छी बात है, चाहे तीन का दो में गुणा करो या दो का तीन में, वही होगा, ठीक है। जैसे आप ऐसे हाथ लियो ना, आप दोनों हाथ ऐसे बजाओ पट तो लगेगा बराबर दोनों में, वैसे होता है, ठीक है। अब देखो तीन का तीन में गुणा करो बच्चा, ये नौ होगा। अरे पहाड़ा पढ़ना जानते हो ना, तीन कम तीन, तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ।
ये और ये दोनों में अंतर है ना, इसमें दो गिनती में एक गिनती से हो रहा है, इसमें एक का एक। लेकिन यहाँ यहाँ खतरनाक चीज़ है, यहाँ अलग है थोड़ा सा। कैसे? यहाँ पे तीन का दो में किया छः लिख दिया, यहाँ पे बच्चा चार का तीन में करोगे तो बारह आएगा, तो इसको ऐसे ट्वेल्व नहीं लिखोगे, ये गलत हो जाएगा, ये सब सत्यानाश हो जाएगा, गड़बड़ा जाएगा। देखो समझो यहाँ पे कैसे, मैं बहुत ही फुर्सत में बता रहा हूँ एकदम प्यार से, ठीक है। रात्रि के समय बारह साढ़े बारह एक बज रहे हैं और ये क्लास मैं इस टाइम इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि दोस्त लोग भी मजा लेंगे, भाई इतनी छोटी चीज़ पढ़ा रहा हूँ इसको कौन पढ़ेगा। लेकिन हमें तो पता है ना कि आपके अंदर में कितना दर्द है मैथ सीखने के लिए। देखो चार तिया बारह ऐसे होगा ना, इसमें का जो लास्ट डिजिट है ना बच्चा, उसको यहाँ पे लिखोगे बाबू ये टू, लेकिन इसका जो एक बच रहा है ना ये, ये क्या है, ये हासिल है, इसे कैरी मान लो। इसको पकड़ के लाओ, इसकी खोपड़ी के ऊपर लिख दो, भूलना नहीं, इसको छोड़ना नहीं। अब चार का पहाड़ा नौ बार पढ़ोगे, पहाड़ा आपको आता होगा, नहीं आता तो कमेंट करना, आपको टेबल की ट्रिक मिल जाएगी, ठीक है। चार नवाई छत्तीस होगा बच्चा, थर्टी सिक्स होता है, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स में वन एड करोगे तो ये थर्टी सेवन हो जाएगा, तो ये थर्टी सेवन, ठीक है, इतना ठीक है ना भाई। लेकिन यहाँ पे सारा माहौल बदल जाता है क्योंकि वहाँ पे दो गिनती हो गई। अब मान लो सपोज करो मुझे पहाड़ा आता ही नहीं उन्नीस का, तो क्या करेंगे, समझना नीचे जो छूट रहा मैं दिखा दे रहा हूँ। अब आगे देखिए दो अंक वाला कैसे करेंगे, ध्यान देना। आ, देखो मैं आपको बता दूं, ये यूट्यूब की तरफ से मिलने वाला सिल्वर अवार्ड है। PVR Study में एक लाख बच्चे से अधिक हो गए तो मिला था, अब तो दो लाख से अधिक हैं, है ना। तो भाई ये जोड़े घटाना नहीं पढ़ाते हैं, बहुत कुछ पढ़ाते हैं, आप प्रूफ देख सकते हो ना। चलो आगे देखो, ये इतना हो गया, ये आप सभी को समझ में आ गया। मैंने इसको कैलकुलेशन वगैरह किया था, इसको मिटा देता हूँ, गंदा लग रहा है। अब चलो, अब इनको एक एक अंक को पकड़ के हम गुणा करते हैं जैसे यहाँ किए थे। तो नौ सते तिरसठ, आप सबको पता है, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, यहाँ का जो तीन है थ्री उसको यहाँ ला के लिखेंगे, ये जो है ये कैरी हो जाएगा, ठीक है, हासिल बोलते हैं ना इसको। हम्म अब समझो, नौ सत्ते तिरसठ का तीन हासिल छः हो गया, इसके खोपड़ी पे ला के लिख दो सिक्स। अब नाइन का नाइन में करोगे एट्टी वन होगा, तो बच्चा एट्टी वन में आप सिक्स को ऐड करोगे तो एट्टी सेवन होगा, ठीक है, एट्टी सेवन होगा। अब ध्यान देना, पहले वाला हिसाब मिटाते जाना, नहीं इसी में कंफ्यूज हो जाओगे। अब एट्टी सेवन का सेवन यहाँ पे आप लिखोगे, ये एट जो है वो बचा रहेगा, हाँ, इसके लाके खोपड़ी पे लिख दो इस पे, समझो। नौ सत्ते तिरसठ का तीन हासिल छः, नौ नौ इक्यासी, छः सतासी सात हासिल आया आठ, और नौ का पहाड़ा फिर दो में पढ़ोगे अठारह, और अठारह में ये आठ जोड़ोगे अठारह दो बीस छः छब्बीस, ये आपका हो गया नाइन का मल्टीपल सब में हो गया, ठीक है। अब देखो मल्टीपल हो गया बच्चा। अब इनके जो हासिल वासिल लिखे थे चुरकी पे, इनको मिटा दो, नहीं तो ये गड़बड़ कर देंगे। हाँ, बस इनको उतने देर तक जितना इनका काम है।
नीचे क्या करते हैं, इसको मान लो हमें उन्नीस का पहाड़ा नहीं आता तो मैंने नौ का कर लिया। अब इसके नीचे लास्ट वाली गिनती के नीचे ऐसे करोगे, वन का टेबल पढ़ोगे सेवन में तो सेवन होगा, वन का नाइन में तो नाइन होगा, वन का टू में तो टू होगा। ये ऐसे इधर अगर बढ़ जाए तो बढ़ने दो, कोई दिक्कत नहीं। अब इनको जोड़ते हैं, जो मिलता है, हाँ ये तीन सात सात चौदह हासिल एक, नौ छः पंद्रह सोलह छः हासिल एक, दो दो चार एक पाँच। देखो ये सही है कि गलत है, इसको हम ट्राई करते हैं, ठीक है। अब बच्चा आप सभी को टेबल आता होगा अगर तो ठीक है, अच्छी बात है बाबू, अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप कमेंट करना मैं बता दूंगा। बहुत ही ध्यान से समझो, प्यार से समझो, भागना नहीं है यहाँ पे, कोई भागम भाग नहीं, हम लोग बहुत फुर्सत में सीख रहे हैं चूँकि हमें गणित पढ़ना है और मैथ से भाग के जाना आसान नहीं है, कुछ भी करते हो हर मोड़ पर मैथ आपको मिल जाएगी। चलो देखो, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस का तीन हासिल आया तेरह, उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर में तेरह जोड़ोगे एक सौ इक्यासी, तीन कितना हो जाएगा एक सौ इक्यासी, जोड़ के देखो भाई, नौ नवाई इक्यासी, उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर में तेरह जोड़ के देखो एक सौ चौरासी होगा ना, हाँ ठीक है। तो ये हो गया आपका चार हासिल अठारह, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस अठारह, अड़तीस बीस अट्ठावन होगा, दो छप्पन, ठीक है, कम हो गया, तो ये सही है। इस तरह से आपने जोड़ना घटाना देख लिया। आप क्या देखेंगे, हम भाग करना सीखेंगे, ठीक है। पूरा क्लास देखना एंड तक, बस आधे घंटे के अंदर आप सब कुछ सीख जाओगे, और वो भी एकदम विस्तार पूर्वक, अच्छे से, ढंग से, प्यार से। और हाँ, जो नए छात्र जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो बच्चा तुरंत कर लो बाबू, फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको इस तरह से बहुत सारे basic video PVR study channel की प्लेलिस्ट में मिलते रहेंगे। ऊपर लिखे गए जो ये टाइटल थे ए बी सी डी में, सी तक आपने कर लिया, डी वाले पे चलते हैं। ध्यान देना, डी वाला थोड़ा लंबा पड़ेगा। देखिए अब ध्यान देना, बहुत ही प्यार से देखना भाग में क्या होगा। हाँ, जो बच्चे नंबर लेना चाहें, काफ़ी आप देर से आप देख रहे हैं, ऊपर नंबर है ये, आप इसमें हमें व्हाट्सअप या फ़ोन कॉल कर सकते हैं, आपको और ज़्यादा डिटेल में बताया जाएगा कि आप जल्दी से जल्दी कैसे सीख सकते हैं गणित, ठीक है, वो भी घर बैठे। देखिए भाग में कई तरह की भाग होती हैं, कुछ टाइप का हम यहाँ आपको बताएंगे, अंतर समझ में आएगा। एक प्रकार की ये भाग होती है जो कि भाग करने पे पूरा पूरा कट जाती है, जीरो शेषफल आता है। एक प्रकार की ये भाग होती है जो पूरा पूरा नहीं करती, शेषफल आ जाता है, कुछ ना कुछ आता है, दशमलव में नहीं ले जाना है। एक प्रकार की ये भी भाग है जो दो अंक की है लेकिन फिर भी कट जाती है। अभी इसमें कई तरह की मिलती है, एक होता है जो कभी कटती ही नहीं। देखो जैसे दो दूना इसको ले जाओगे तो ये चार, इंग्लिश में बोलोगे टू टू जा फोर, सब्ट्रैक्ट करोगे जीरो आएगा। इसको वैसे टू टाइम जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, ये नंबर चाहे टू यहाँ लिखो चाहे यहाँ लिखो, मतलब वही हुआ, सब्ट्रैक्ट करोगे वन आएगा। उसी तरह से अगर इसमें चलें तो फाइव वन जाए ये फाइव, इसको इसमें सब्ट्रैक्ट करोगे बच्चा वन आएगा। उसके बाद क्या रूल होता है कि जो नीचे आ गया शेषफल वो तो ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो नंबर है जिससे भाग किए थे फाइव से, क्या इसमें भाग जाएगा वन में? नहीं जाएगा। हम देखेंगे ऊपर कोई डिजिट हमारा बचा है, हाँ जीरो बचा है, उसका कोई यूज नहीं हुआ है, जीरो यहाँ लिख लोगे तो फाइव टू जाइए टेन। इस तरह से इनको सब्ट्रैक्ट करोगे बच्चा जीरो आ जाएंगे, आपका जो क्वेश्चन आएगा वन टू ट्वेल्व आ जाएगा। ये तो हो गया इस तरह की भागें, ठीक है। इन्हें जल्दी से लिख लो फटाफट, क्लास ज़्यादा लंबी ना हो इस वजह से हमारी कोशिश होगी जल्दी से जल्दी हो जाए और आप सीख जाएं। नंबर ऊपर दिया है याद रखना। और हाँ, जो बच्चे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए वो कर लें, देर ना करें, बिल्कुल कतई भी देर ना करें। ये कुछ क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इनको घर से करना। देखो भाग करने वाले हैं, इनको खुद से ट्राई कर लेना, ठीक है। इनको करना ज़रूर, ट्राई ज़रूर करना। उसके बाद चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टाइप आपको बताते हैं। अब हम ये देखेंगे कि भाग को दशमलव में कैसे ले जाते हैं। जैसे कुछ ऐसी भागें होती हैं जिनका शेषफल तो आता है लेकिन हम शेषफल नहीं लिखते हैं, उनको दशमलव में लिखते हैं। कैसे? जैसे देखो दो का भाग पंद्रह में करना है, हम सभी जानते हैं कि दो सत्ते चौदह, इसमें जाएगा कितनी बार, सेवन बार जाएगा, ये फोर्टीन आएगा। इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे वन आएगा। लेकिन हमें शेषफल नहीं लिखना, हमें क्या करना है, इसको कम्प्लीटली हल करना है। तो हम डेसिमल में ले जाते हैं। कैसे, यहाँ से समझना। हाँ, ये मैं इसका स्पेस बना रहा हूँ, इसके अंदर मुझे हल करना है, उधर अलग है। ऊपर हम डेसिमल बढ़ाते हैं दशमलव, फिर नीचे जीरो उतारते हैं। एक बात ध्यान रहे, किसी भी भाग में एक ही बार दशमलव बढ़ाया जाता है, फिर बार बार जीरो उतार सकते हो। ये नहीं कि हाँ दोबारा फिर काम लग रहा है तो फिर से दशमलव बढ़ाओ, तीन चार दशमलव बढ़ा दो, नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है। तो यहाँ पे जीरो उतार लिया, अब दो का भाग इसमें पाँच बार जाएगा तो दो पंचे ये दस, इस तरह से जीरो से फल आ गया। और इसका जो भागफल आया सेवन पॉइंट फाइव आया है। इसे बोलते हैं भाग को दशमलव में ले जाना, ठीक है। अब आपके काम की चीज़ें कुछ आ रही होंगी ना, थोड़ा धीरे धीरे स्टेप बाई स्टेप बढ़ता जाएगा। इसको करोगे बच्चा, दो का भाग करना है, हमें पता है कि पहले दो एक कम दो जाएगा, टू वन जा टू, सब्ट्रैक्ट करोगे जीरो आएगा। अब इसमें कोई मतलब नहीं जीरो में भाग ले जाने से। अब हम जो डिजिट बच रहा है सेवन उसको उतार लेंगे। सेवन में टू का भाग कितना टाइम जाएगा आपको पता है कि दो का पहाड़ा पड़ना है, सात से ज़्यादा ना हो, सात के बराबर हो सकता है, तो तीन बार जाएगा, दो तिहाई छः, घटाओगे एक आएगा। इस तरह से आपका शेषफल वन आ रहा है। हमें शेषफल नहीं लाना, ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ शून्य उतारेंगे और ये दो पंचे दस, इस तरह से देखो ये ख़त्म हो जाएगा बाबू और ये दशमलव में आ जाएगा इसका आंसर। ये उन प्रकार की भाग है जिनका दशमलव में ले जाने के बाद लास्ट में शेषफल जीरो आ जाता है। लेकिन कुछ ऐसी भी भागें हैं जिनको दशमलव में ले जाने के बाद भी कल्याण नहीं होता है, वो कभी कटती ही नहीं है। चलिए उनको देख लेते हैं कैसे होते हैं, ध्यान से देखो, बिल्कुल प्यार से देखना, जाना नहीं कहीं। इनको देखो बच्चा, चाहे जितनी बार ले जाओगे बाबू ये कभी कटेंगे ही नहीं, कभी ख़त्म ही नहीं होंगे। ध्यान देना कैसे। तीन का भाग ले जाओगे बीच में, हमें पता है कि तीन छंग अठारह है ना, ये अठारह आएगा, इसको घटाएंगे यहाँ से दो आएगा, ये फिर से क्या आ गया, वही दो आ गया जो ऊपर था।
अब ऊपर हम दशमलव बढ़ा के यहाँ शून्य उतारने की कोशिश करेंगे, फिर से हमारा वही बीस बन गया और फिर से ये छः बार जाएगा, अठारह आएगा, फिर घटाओगे दो आएगा। अभी अभी मैंने बताया कि हमें फिर से अगर जीरो की ज़रूरत है तो हम फिर से यहाँ दशमलव नहीं बढ़ाएंगे, हम एक बार दशमलव बढ़ाने के बाद अनलिमिटेड टाइम जीरो उतार सकते हैं, मतलब ये अनलिमिटेड प्लान है। यहाँ पे जीरो हम फिर से अपने से लिख सकते हैं, तो तीन छंग फिर ये कितना जाएगा, अठारह। इस तरह से घटाएंगे, फिर से दो आया, हम फिर से यहाँ जीरो उतार सकते हैं और फिर से ले जाएंगे छः अठारह। आप देख रहे हैं इसके स्वभाव में कोई बदलाव नहीं हो रहा, हमेशा दो आ रहा, हमेशा फिर छः बार जाएगा। ये भाग बच्चा कभी कटेगा नहीं लाइफ में। इन्हें बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, है ना, ये तो बोलते हैं। इन्हें बार बार ले जाओगे, कितनी बार भी ले जाओगे, ये कभी भी ख़त्म नहीं होगा, टर्मिनेट नहीं होगा। मतलब इसको ले जाते रहो, ले जाते रहो, ले जाते रहो, बुढ़ा जाओगे, लड़का बच्चा आ जाएंगे, कहेंगे बाबू बस करो, अब मत करो, बहुत कर लिए। हाँ चलो देखो, ये कभी ख़त्म नहीं होगा। उसी तरह से अगर इनको देखें तो इनका भी स्वभाव ऐसे ही है, तीन त्रिका नौ, ये घटाने पे वन आएंगे, ऊपर दशमलव एक बार बढ़ा लोगे शून्य, फिर तीन त्रिका नौ, सारी प्रक्रिया वैसे ही जाएगी, ये तीन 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 होता जाएगा, कभी कटेगा नहीं। ये एक प्रकार का भाग हो गया। भाई जीत की खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, ये आसमां भी आएगा जमी पर, बस आपके इरादों में जीत की गूंज चाहिए। मैथमेटिक्स नहीं आती है ये कोई शर्म की बात नहीं है, आप सीखते नहीं हो, कोशिश नहीं करते हो, ये शर्म की बात है, समझ रहे हो ना। तो कोई भी चीज़ आदमी जब पैदा होता तो बचपन में पेट से सीख के थोड़ी आता है, ज़मीन पे आने के बाद ही सीखता है। लेकिन फिर भी अगर तुम कहो कि मुझे नहीं आता, मुझे नहीं आता, तो फिर भाई कौन मालिक है उसका, आप ही हो ना। चलो शून्य के गुण में हम सबसे पहले देखेंगे, जैसे अगर हम कोई नंबर जोड़ते हैं तो उसमें शून्य आ जाए तो क्या होता है। जैसे मान लो जीरो, इसमें हम आपको सेवन जोड़ने को कहें तो क्या होगा, जल्दी से कमेंट करके बताओ भाई, मैं देख रहा हूँ सभी का कमेंट, फटाफट करो। ये पहला हो गया मान लो। दूसरा, अगर मान लो मैंने लिखा वन जीरो नाइन, इसमें मैंने शून्य जोड़ने को कहा तो क्या होगा, जरा विचार करिए और फिर मुझे बताइए। और एक आध नंबर और ले लो भैया, ये लो जीरो पॉइंट थ्री फाइव, इसमें भी शून्य जोड़ लो, और एक अलग समुदाय से भी ले लो, मान लो यक्स में शून्य को जोड़ना है। चलो देखो, शून्य की ये प्रॉपर्टी है, जीरो की ये प्रॉपर्टी है, गुण है कि अगर उसको किसी भी संख्या में जोड़ा जाए या उसमें कोई भी संख्या जोड़ी जाए तो उनके मान पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये बिल्कुल जेंटलमैन है, सीधा साधा, कहता भैया जैसे हो तुम वैसे रहो, मैं तुम पे कोई फर्क नहीं डालने वाला हूँ, बस मुझे भी अपने साथ में ले लो बस। देखो सेवन इसमें जुड़ेगा तो सेवन ही रहेगा, वन हंड्रेड नाइन ये वन हंड्रेड नाइन ही रहेगा, ये बच्चा जीरो पॉइंट थ्री फाइव वैसे ही रहेगा, ये यक्स का यक्स ही रहेगा। याद रखना जीरो को किसी भी संख्या में जोड़ा जाना से उस संख्या के मान पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, चाहे वो एक संख्या अकेली हो या उनमें और सहेली सहेला हो उनके साथ में। मतलब आप समझ रहे हो ना सहेली सहेला का मतलब। देखो यहाँ से देखो, जैसे एक एग्जांपल ले लो प्यारा सा नन्हा सा, मान लो दूसरा कि जैसे अगर थर्टी फाइव है प्लस जीरो है plus one plus seven plus zero plus two, इनको जोड़ना है। देखिए जो भी यहाँ पे पूर्ण संख्याएं हैं या नेचुरल नंबर हैं उन सबको हम जोड़ेंगे, लेकिन शून्य को जोड़ने के पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इनसे कोई मतलब ही नहीं है। ये बिल्कुल भोले भाले हैं, बीच में ये बिल्कुल भेड़ बकरियों की तरह पड़े रहेंगे, कोई इफेक्ट नहीं डालेंगे ये नंबर पे, जो आंसर होगा उतना ही आएगा। जैसे thirty five one thirty six, thirty six मतलब छत्तीस में सात जोड़ोगे कितना होगा, छत्तीस चार चालीस, तीन तिरालीस ना, तिरालीस में दो जोड़ोगे पैंतालीस। अगर कोई लाज शर्म की बात है तो बता देना इसमें। देखो मुझसे लिखने में भी थोड़ा गंदा हो जा रहा है और क्या कहूँ, फिर से एक बार जोड़ लो बच्चा, सात एक आठ और दो दस, और पैंतीस में दस जोड़ो पैंतालीस। तो कुल मिला के मेरा ये कहने का मतलब है यहाँ पर दो बार शून्य आया है लेकिन इनका कोई इफेक्ट नहीं है, मतलब ये है या नहीं है, इनको किनारे पड़े रहने दो साइड में, ठीक है। ये हो गई शून्य की प्रॉपर्टी जोड़ने में, यानी कि किसी भी नंबर को जोड़ने में शून्य का कोई भी प्रकार का इफेक्ट नहीं पड़ता है। अरे भाई कैमरामैन ये कैसे कर रहे हो यार, तुम तो उधर साइड में सब छोड़ दे रहे हो, लड़के कहेंगे यहाँ चुपचाप में क्या हो रहा है। चलो इतना हो गया, आगे बात करते हैं। ये जीरो की प्रॉपर्टी हो गई जोड़ने में, जीरो की प्रॉपर्टी घटाने में क्या होती है बच्चा, वो चीज़ ध्यान देना, ठीक है। ये तो जोड़ में हो गई। देखो जैसे जोड़ में है, अगर जीरो को किसी भी संख्या में जोड़ा जाए या फिर जीरो में कोई संख्या जोड़ी जाए तो उसके मान पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन घटाने में भी क्या ऐसा होता है, देखो घटाने में भी क्या ऐसा होता है, मतलब कि किसी भी संख्या से जीरो घटाया जाए। जैसे मान लो मैंने एक संख्या ले लिया, हमारे दिमाग में गूंज रहा है 166, इसमें से हमने शून्य को घटाया तो बच्चा आपका आंसर कितना आएगा पता है, हमारा आंसर 166 ही आएगा। अगर हमने ले लिया 2081, इसमें से शून्य को घटाया तो ये इतना ही आएगा। लेकिन एक बात आपको ध्यान रहे, ये तो हो गया इसमें से शून्य घटाना। अगर आप किसी भी संख्या को जीरो से घटाओगे, जैसे जीरो माइनस एक सौ सत्ताईस, तब क्या होगा? देखो भैया ये चीज़ समझ लो कि ये अपरिभाषित है, इनडिफाइंड है, ठीक है, ऐसे ही बोलेंगे इंग्लिश में ना, मतलब इसको हम कर नहीं सकते हैं, ये पॉसिबल नहीं है। कुछ लोग कहेंगे माइनस में 127 लिख दो वही आएगा, वो अलग बात है, लेकिन ये अगर मैथमेटिक्स के रूल से देखें तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। जैसे अगर ये भी ले लो कि जीरो से आप माइनस का वन घटाओ तो ये भी क्या है, पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, अगर हम लोग मैथमेटिक्स करते हैं तो वहाँ पे कुछ अलग तरीके से भी यूज करते हैं। इनमें बहुत सारे मतलब गुण होते हैं जो आप डीपली पढ़ोगे तो आपको समझ में आएंगे, ठीक है। समझ में आ रहा ना आपको कि नहीं? नहीं समझ में आएगा तो बता देना। यानी जीरो से किसी नंबर को घटाओगे तो घटेगा नहीं, वो कम होगा ही नहीं, क्योंकि जीरो का मतलब तो भाई कुछ होता ही नहीं ना, जीरो का मतलब तो कुछ होता ही नहीं है। तो ये हो गया इसका प्रगुण इतना। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करिए, आपको जवाब मिलेगा उसका, ठीक है ना। बिल्कुल निसंकोच कमेंट करना बच्चा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, शर्म नहीं लगनी चाहिए। सुने हो कि नहीं? जे करे शर्म होके फूटे करम। अब मतलब मेरा यहाँ शर्म का तात्पर्य है इस मैथमेटिक्स के क्वेश्चन से, बाकी और उसका ज़्यादा डीपली मतलब मत निकालना। चलो तो देखिए मतलब समझिए, ये हो गए जोड़ और घटाना। अब हम बात करते हैं जीरो के मल्टीपल के क्या प्रगुण हैं, इनकी क्या प्रॉपर्टी है। देखो यहाँ पे समझो, अगर किसी भी संख्या का जीरो में गुणा किया जाए या फिर किसी भी सवाल में अगर जीरो आ जाए तो फिर आखिर होता क्या है, समझिए। जैसे अगर मान लो कि मैंने पैंतीस इसमें शून्य का गुणा किया और एक मान लो कि मैंने शून्य में इकतीस का गुणा किया, दोनों में क्या अंतर होगा? ये कहता है कि भैया अगर मुझसे टकराओगे गुणा में तो मैं तुमको बर्बाद कर दूंगा, तोड़ डालूंगा, मार डालूंगा, मतलब मैं अपने जैसा तुमको बना लूंगा। यानी जीरो का क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा। मतलब ये समझ लो कि अगर एक आवारा टाइप का लड़का या लड़की है, भाई दोनों आवारा होते, लड़का हो या लड़की हो, आप लोगों ने देखा भी होगा, है ना। तो उसके साथ संगति अगर कोई अच्छा लड़का या लड़की कर लेती है तो ये तो कम संभावना है कि वो अच्छा हो जाए, लेकिन जो अच्छा है वो भी उसकी तरह हो जाएगा, ये ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है। तो वही यहाँ पर होता है, ठीक है, समझ गए ना। अब देखो ये हो गया, भाई कोई अगर होगा तो बुरा नहीं मानना, मतलब समझ रहे हो ना। ये लो, चलो जो होगा बता देना कि हाँ मैं हूँ। इनमें क्या होगा, देखो इसमें बीच में घुसेड़ घुसेड़ के जीरो यहाँ घुसाया गया है, मतलब नंबर और अलग अलग भी हैं लेकिन जीरो इसके बीच में छुपा है। तो ये सब का गुणा करोगे तो आप कहोगे भैया तीन दूना छः दूना कितना होगा, छः सत्ते बयालीस होगा ना। लेकिन एक शून्य बीच में आ जाने के बाद क्या होगा, ये सबको बर्बाद कर देगा। कहते हैं ना कि एक मछली पूरे तालाब को खराब कर देती है। संगति का बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। संग शक्ति होती है ना, लेकिन वो संग जो है वो अच्छे लोगों का अच्छे टाइप का होना चाहिए, ऐसे लोगों का होना चाहिए जिनके चारों तरफ पॉजिटिव बातें मंडराती हों कि तुम कहो भैया मुझे ये काम करना, बोले हाँ भाई कर लेगा तू, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे लोग नहीं कि अगर तुम बोलो मुझे आईएएस बनना है, बोले अरे आईएएस तो बड़े लोग बनते हैं, तुम कैसे आईएएस बनेगा। तो फिर इन लोगों का साथ छोड़ दीजिए, नहीं तो ये आप अगर ऊपर जाओगे ना तो ये आपको ऊपर नहीं ढकेलेंगे, पकड़ के लटकेंगे कि बेटा नीचे आ जाओ, तुम ऊपर मत जाओ, ठीक है। तो जिन लोगों की दिमाग में और दिल में हमेशा निगेटिव बातें होती हैं उनसे दूर रहिए। और हाँ, कोई भी काम दुनिया में असंभव नहीं होता है, ये बात याद रखना। कुछ भी चाहते हो अपनी लाइफ में आप उसे कर सकते हो, लेकिन उसके लिए पहले सोचना और फिर काम भी करना। ये नहीं कि बैठ के सिर्फ सपने देखो हवा में, ठीक ना। चलिए, ये हो गया आपका गुणा का प्रगुण, जिसमें आपने सीखा कि किसी भी नंबर में जब हम जीरो का मल्टीपल करते हैं बच्चा, तो वो क्या होता है, सब जीरो हो जाता है, शून्य हो जाता है। ये बातें मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें बहुत से हताश निराश बच्चे होते हैं जो मैथ सीखते हैं, मतलब वो उन्हें लगता है कि नहीं मुझे अब कुछ नहीं आएगा, मैं तो बर्बाद हो गया। अरे यार, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। आपको बता दें कि PVR study में ऑल इंडिया के बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिसमें स्टूडेंट के मम्मी पापा पढ़ते हैं, जबकि वो कोई नौकरी के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ ज़िंदगी के लिए पढ़ रहे हैं कि भैया आलू धनिया खरीदने जाएंगे, महंगाई बढ़ रही तो कम से कम जोड़ना घटाना हिसाब किताब तो करेंगे। अब देखो भाग, भाग में कैसे होता है, भाग का मतलब भाग, भाई पढ़ लेना तब भागना। देखो कैसे, जैसे अगर मान लो कि मैंने लिखा एक नंबर, नंबर तो मैं सोच सोच के लिख रहा हूँ, ये इसमें क्या किया, जीरो का भाग किया। और अगर मान लो मैंने जीरो में भाग किया किससे, मान लो मैंने 45 ले लिया, चलो अब देखो दोनों में अंतर होगा बच्चा। इसका जो आंसर होगा बाबू वो अनंत होगा, इनफाइनाइट होगा, लेकिन इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। देखो क्यों, वो भी बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये याद रखना, कहीं कहीं लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो इनको कुछ अलग ढंग से भी देख लो, जैसे जीरो बटा वन, ये बच्चा क्या होंगे, जीरो होंगे, लेकिन वन बटा जीरो ये हमेशा इनफाइनाइट होंगे। कहने का ये मतलब कि अगर नीचे जीरो आ जाए तो फिर जान लो कि अब ये कभी पार नहीं लगने वाली है नैया, बहुत बीच मडरार में जाने वाली है, ठीक है। तो नीचे जीरो नहीं आना चाहिए, अगर नीचे कहीं जीरो आ जाए तो फिर अनंत हो जाएगा। और वो कैसे हो जाएगा, सुबह से लेके शाम हो जाएगी भाग करने में। चलो मैं एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ, ये ले लो उनतालीस वाला, ठीक ना भैया। खाना पीना खा के बैठे हो ना, तीन चार दिन तक भाग करेंगे इसको हम, ख़त्म नहीं होगा फिर भी ये। देखो कैसे, समझने की कोशिश करना। और हाँ, अगर गणित नहीं आती तो क्लास बीच में नहीं छोड़ के भागना, ये कुछ होने वाला नहीं है। अभी नंबर भी दिखाऊंगा लास्ट में, चैटिंग भी कर सकते हो आप, हमसे बात भी कर सकते हो क्लास से संबंधित, लेकिन और कोई नहीं। चलो अब देखो, अगर हमें जीरो से भाग करना है थर्टी नाइन में, शून्य से ना, आपको पता है कि यहाँ पर हम भाग करने का मतलब हमारा ये होता है कि जीरो में किसी ऐसी संख्या से गुणा करें जो तीन के बराबर आ जाए या फिर तीन के थोड़ा उससे कम रहे। तो हम ये जानते हैं कि चाहे इसमें हम 180 बार भाग कर दें, चाहे 300 बार, चाहे 9 बार कर दें, भाई जीरो देखो भाग का मतलब एक्चुअली होता क्या है समझ लो। जैसे अगर मान लो कि हमें पंद्रह है ना, यहाँ पे हमें तीन का भाग करना है तो ऊपर पाँच बार ले जाके यहाँ पंद्रह लिखते हैं ना, तो क्या ये पंद्रह हवा में उड़ के थोड़ी आ जाता है? ये पंद्रह कैसे आता है पता है बच्चा? हम इसका इसमें गुणा करते हैं, ठीक है, तीन का पाँच में किए तो ये पंद्रह आता है, यहाँ लाके छाप देते हैं। वैसे अगर हम नौ बार ले जाएंगे तो तीन का जीरो नौ में गुणा करेंगे। तो भैया अभी अभी आप पढ़े हो गुणा वाले में कि किसी भी संख्या में अगर जीरो का गुणा करें तो सब बर्बाद हो जाता है, सब शून्य हो जाता है। तो यार चाहे आठ बार ले जाओ चाहे अठारह बार ले जाओ, सब जीरो ही हो जाएगा, तो कोई मतलब है नहीं चाहे जितनी बार ले जाओ, ठीक है। तो चलो अब समझो, मतलब कि पूरी कहानी ये है कि यहाँ जीरो हो जाएगा, घटाओगे फिर तीन आ जाएगा। अब किसी के मन में चुल पड़ी है कि नहीं हम नौ बार नहीं हम बीस बार ले जाएंगे, तो बीस बार ले जाओ, कोई मतलब नहीं बीस बार ले जाने से भी, ठीक है। यहाँ आठ बार ले जाओ मान लो, तब भी यहाँ जीरो आएगा, घटाओगे तो क्या होगा, ये फिर वही आएगा। मतलब कि कुछ भी कर लो आप, अभी ये तीन से ही नहीं निपट पाओगे, नौ का तो नंबर ही नहीं आएगा। किसी के मन में कर रहा नहीं ज़्यादा ले जा रहे हो तुम, एक के बाद ले जाओ तब भी यहाँ जीरो आएगा। इसीलिए कहते हैं कि ये कभी ख़त्म नहीं होगा, अनंत आएगा, कभी ख़त्म ही नहीं होगा, इस पर कोई इसका सोल्यूशन ही नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, इनफाइनाइट होगा, अनंत होगा। इसके अलावा जो दूसरा वाला है उसमें क्या होता है बच्चा, उसमें जीरो हो जाता है। क्यों? जैसे देखो अगर जीरो को उनतालीस से भाग करना है, मतलब कि आ, देखो अच्छे से समझो, ये मैं मिटा दे रहा हूँ, इसका काम खत्म हो गया। अगर आपने नहीं लिखा था तो वीडियो को पीछे करके आप इसे फटाफट लिख लो। हाँ चलो आप समझो, अगर हमें थर्टी नाइन का भाग करना है जीरो में, हमें क्या करना है, किसी एक ऐसी गिनती से भाग करना है जिससे जीरो आ जाए। बहुत आसान है, हम जानते हैं जीरो लाने के लिए जीरो का भाग करेंगे, जीरो का गुणा करेंगे ना। अगर हम ऊपर जीरो बार ले जाएंगे तो ये खटाक दे इसमें जीरो से गुणा हो जाएगा, ये कहेगा बच्चा तुम्हारा काम खत्म हो गया, अब तुम जीरो के बराबर हो गए, बस हो गया बात खत्म। हाँ अब ये नहीं करना कि हाँ घटा लो फिर से जीरो ले आओ, फिर ले जाते रहो ले जाते रहो, मतलब उसके बराबर हो गया, वो खत्म हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या होता बच्चा, ये जीरो होता बाबू। हाँ लेकिन ये क्या होता है, ये अनंत होता है। ये थी जीरो की प्रॉपर्टी। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो क्या क्या है इसमें, भाज्य भाजक और भागफल शेषफल। इसको इंग्लिश में बोले तो आप जानते हो क्या बोलते हैं इन्हें, डिविडेंड, है ना। किसको बोलते हैं डिविडेंड भाई? ये dividend, divider, quotient and remainder. और शून्य पद का गुणा अभी दिखाएंगे एग्जाम्पल, जैसे किसी संख्याओं में जब जीरो आ जाते हैं तो उनका मल्टीपल कैसे करते हैं, भिन्न यानी कि फ्रैक्शन का छोटा बड़ा आ, कैसे भिन्न पहचानेंगे, ये सब कुछ पढ़ेंगे। लेकिन क्लास को पूरा देखना भाई, ज़्यादा देर नहीं देखना, थोड़ा देर ही देखना, लेकिन पूरा देखना, भाग के मत जाना बीच में, नहीं मज़ा नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे भाज्य भाजक और भागफल की। देखिए हम लोग भाग करते हैं तो भाग में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, आती हैं ना भैया। जैसे देखो ये आ, मैंने मान लो भाग कर दिया, चलो एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, एकदम प्यारा सा नन्हा सा। मान लो कि तीन का भाग कर दिया तो तीन चौक बारह, देखो इसमें सब कुछ है, घटाने पर एक आ गया। तो भाई साहब जो ऊपर जाता बाबू ये क्या होता है, ये होता है भागफल। यही हमारा मुख्य उत्तर होता है अगर भाग करें तो। इसे इंग्लिश में क्वेशिएंट बोलते हैं, ठीक है, क्वेशिएंट बोलते हैं। ये होता है शेषफल, शेषफल इसे इंग्लिश में रिमाइंडर बोलते हैं, ठीक है। ये होता है भाजक। ये चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझ लो इसको, ठीक है। भाजक इसको इंग्लिश में डिवाइडर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डिवाइजर। और ये होता है डिविडेंड, जिसे भाज्य बोलते हैं, क्या बोलते हैं, भाज्य, डिविडेंड होता है ये। ये चीज़ें समझ में आई? ये कहाँ पर काम करेंगी अभी मैं आपको बताऊंगा। अगर कोई भी भाग आपको दी जाए तो आप उसको देख के बताएंगे उसमें रिमाइंडर कितना आएगा। और हाँ, कोई भाग अगर किसी ने लगाया है, किसी बच्चे ने, वो सही लगाया कि गलत लगाया है, इसका आंसर चेक करने में भी ये मददगार है। उसके लिए क्या है, देखो बच्चा, उसके लिए ये है, एक फार्मूला होता है, वो क्या होता है, यहाँ पर देखो, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। यहाँ पर देखो, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणा भागफल, ध्यान से देखना, और धन शेष, ये होता है, ठीक है। ये चीज़ें आप समझो। भाज्य क्या है यहाँ पर समझिए, अभी अभी मैंने ऊपर लिखा हुआ है भाज्य क्या है भैया। भाज्य देखो बाबू, ऊपर साइड आपको दिख रहा है, मैंने लिख के रखा है। भाज्य इसमें तेरह है, ये लिख दो। और भाजक क्या है, तीन है, तीन से भाग हो रही। भागफल क्या है, भागफल चार है, और धन शेषफल क्या है, एक है। इस तरह से अगर आप देखोगे तो तेरह बराबर तेरह आ रहा है, बोलो आ रहा कि नहीं, दोनों बराबर आ रहा है ना। इसका मतलब ये हमारी भाग सही है। अभी देखो मैं कहीं गलती करके भी आपको दिखा दूंगा, दोनों बराबर नहीं आएगा। अगर गलती करेंगे तो ये दोनों बराबर कभी भी नहीं होगा। हाँ, इस क्लास को पूरा देखना, मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, जाना नहीं बीच में छोड़ के, जिससे कि चीज़ें आपको समझ में आए। देखिए इसको मैं सिद्ध करके दिखाता हूँ ये कैसे काम करता है। देखो भैया यहाँ पर भाज्य कितना है, उनतीस है, ये उनतीस रख दो। भाजक यहाँ पर सात है, भागफल यहाँ पर चार है, शेषफल यहाँ पर दो है। इस तरह से अगर आप यहाँ पे ट्राई करोगे तो सात चौक अट्ठाईस, दो तीस, देखो दोनों बराबर आया, नहीं बराबर आया ना। ये भाग इसका मतलब गलत है, ये दोनों बराबर नहीं है। अब देखो गलत कहाँ है, सीधा सीधा दिख रहा है कि मैंने यहाँ पर घटाने पे एक आना चाहिए था, दो लिखा है। बात समझ में आई ना? यानी अगर ये दोनों बराबर नहीं आते इस तरह से करने के बाद, तो मान लो कि आपकी जो भाग लगाया आपने गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चा, वन आएगा शेषफल। तो आप यहाँ पे दो नहीं बल्कि वन लिखोगे तो सात चौक अट्ठाईस एक कितना हो जाएगा, ये उनतीस हो जाएगा। और इस तरह से ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। चीज़ें आपको समझ में आ रही कि नहीं आएंगी?
अभी इसमें हमें देखना है शून्य पद का गुणा। इसके आगे तो इसमें हम डिस्कस नहीं करेंगे जो पढ़ रहे हैं भाज्य भाजक के बारे में, लेकिन हाँ कुछ क्वेश्चन आपको जरूर करवा देंगे, ध्यान दीजिए। यहाँ पर आपके सामने तीन सवाल आ गए, अब इनका आपको जवाब देना है। कह रहा कि सैंतालीस में अगर आठ का भाग किया जाए तो शेषफल कितना आएगा? भाई भाग करोगे आठ का तो कटेगा नहीं, पूरा पूरा शेषफल आएगा, सिंपल सी बात है। आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताओ कितना आएगा, फटाफट हर कोई कमेंट करेगा अगर आप यूट्यूब पे इसे डेमो देख रहे हैं तो। चलो देखो मैं बता दूं बच्चा, अगर आप 47 में आठ का भाग करोगे तो आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस ज़्यादा हो जाएगा, पाँच बार जाएगा तो चालीस आएगा, मतलब सात आएगा। इसका आंसर कितना होगा? ये क्वेश्चन मार्क मैंने लगाया था, इसका आंसर होगा सात आएगा। उस तरह से इसमें कितना आएगा, इसमें कितना आएगा, आप मुझे कमेंट करके बताओगे, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। इस तरह के और भी सवाल आप खुद से बना के करना, घर पे कोशिश करना। अब जो ये सवाल दिख रहे हैं इनका जवाब आप लोग मुझे बताओगे। चलो जल्दी फटाफट सभी कमेंट करो। और हाँ एक बात और बता दें, जो भी नए छात्र अगर चैनल पे जुड़े हैं तो भाई अगर मैथ सीखना है बाबू तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब होगा। नीचे देखो रेड कलर में लिखा है और बगल में एक घंटी का निशान आएगा, बेल आइकन, उसे जरूर दबाना और फिर तीन ऑप्शन आएगा, उसमें ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। चलिए देखिए अब हम दूसरा स्टेप पे बात करेंगे, शून्य का भाग गुणा भाग। आप ये जान लो कि किसी भी संख्या में शून्य का गुणा करने पर हमेशा शून्य हो जाता है, चाहे वो कितनी बड़ी संख्या हो। बात आप समझ रहे हो ना, कितना भी बड़ा इंसान हो जाए अगर वो कोई गलत काम पे करने पे शुरू कर देता है तो वो गड़बड़ हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, समझ रहे हो ना। वैसे ये है, इनको भी अगर आप करोगे तो ये शून्य हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि इसको भाग करोगे तो जीरो होगा, फाइनल में जीरो हो जाएगा। इनको आप जोड़ घटा के चाहे जितना दिमाग पका लो, कोई मतलब नहीं होने वाला है, क्योंकि लास्ट में जीरो से गुणा होगा तो ये सब जीरो ही हो जाएगा। यहाँ पर हमें ये समझ में आ रहा है कि अगर किसी भी प्रकार के क्वेश्चन में आपको जीरो का मल्टीपल मिल गया बीच में कहीं तो सब जीरो हो जाएगा। हाँ, लेकिन ऐसा कभी-कभी नहीं होता है। कब? देखो कैसे, ये तो जीरो हो गया, ठीक है, आप कहोगे यहाँ तो हो गया, यहाँ तो हो गया, ठीक है, लेकिन कोई ऐसा भी क्वेश्चन बन जाते हैं जहाँ पर जीरो नहीं होता है। अब आप कहोगे वो कैसे? जब उसमें दो पार्ट हों, मतलब क्वेश्चन में कई भाग हों, और भाग कैसे होते हैं अलग-अलग, जहाँ से जोड़ या घटाना का चिन्ह लगता है वहीं से अलग-अलग माने जाते हैं। देखो कैसे, जैसे मान लो तीन बटा सात है और धन ये है बच्चा आपका पाँच बटा नौ और धन सात बटा दो, और यहाँ पर जीरो का गुणा हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में इसका उत्तर पूरी तरह से जीरो नहीं होगा। वो क्यों नहीं होगा? वो इसलिए नहीं होगा कि इनको जोड़ के इसमें गुणा है, लेकिन ये प्लस है, हाँ, तो ये तीन बटा सात ऐसे उतर जाएगा और बच्चा प्लस का प्लस, ये जो कुछ भी आएगा उसका अगर जीरो में गुणा करोगे तो जीरो हो जाएगा। अब भैया अगर शून्य को इसमें जोड़ेंगे तो शून्य नहीं होगा, ये तीन बटा सात ही होगा।
बात आप समझ रहे हो कि नहीं? यानी कि किसी भी संख्या में जीरो का गुणा करने पर जीरो तो हो जाता है, लेकिन अगर ऐसी स्थिति बन जाए कि एक पद अलग हो, कहीं यहाँ पे प्लस हो या माइनस हो, तब जीरो नहीं होगा, फिर वही आ जाएगा जो रहेगा। समझ गए ना? लिख लो फटाफट, अगर मैथ नहीं आती तो क्लास को पूरा देखना, और अभी मैं आपको नंबर भी दूंगा लास्ट में, उसको नोट कर लेना। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको पक्का मैथमेटिक्स आएगी। अगला जो है हमारा टॉपिक वो नया है, उसका नाम है भिन्न। देखो भैया, ये भिन्न क्या होता बाबू? भिन्न एक प्रकार से किसी एक संपूर्ण भाग को अगर उसका कोई एक छोटा हिस्सा दिखाया जाए तो उसी को एक प्रकार से भिन्न कहा जाता है। मतलब ऐसे हम कहें कि किसी भी वस्तु के किसी थोड़े से भाग को दिखाने के लिए भिन्न का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जिस गिनती का प्रयोग किया जाता है उसे भिन्न कहते हैं। इसका उदाहरण से समझोगे तो बेहतर होगा। <clears throat> ये एक खेत है, ठीक है, इस खेत का मालिक कौन है? रमेश है। अब समझना एग्जाम्पल, रमेश के तीन बच्चे हैं जिसमें मोहन, रवि और प्रियंका। आप कहोगे प्रियंका को कहाँ से हिस्सा मिल रहा है, लड़कियों को तो मिलता ही नहीं है। भैया जमाना बदल गया है। हाँ, अब इस खेत के तीन हिस्सेदार होंगे नए, रमेश, ये मोहन, रवि और प्रियंका। अब अगर आपसे यहाँ से हम पूछें कि ये खेत तो मान लो पूरा एक खेत था, ठीक है, इसमें से प्रियंका का कितना हिस्सा होगा, तो उसको जो हम गिनती लिखेंगे वो भिन्न कहलाती है। ये पूरा खेत कितना है? एक है ना, कितना है भैया? एक है। इसके हिस्सेदार कितना है? तीन है ना, तो प्रियंका का हिस्सा एक बटा तीन होगा। आप समझ गए ना, प्रियंका का हिस्सा कितना होगा? एक बटा तीन। और इसके हिस्से को दिखाने के लिए मैंने जिस गिनती का प्रयोग किया है वही भिन्न कहलाती है, ठीक है। इसी तरह से बच्चा अगर इसका बात करें तो रवि का कितना हिस्सा होगा? भाई रवि का भी एक ही हिस्सा होगा ना सब में से, तो एक का हिस्सा होगा तो इसका भी क्या होगा? एक बटा तीन होगा। मोहन का भी एक बटा तीन ही हिस्सा होगा। अब कहोगे इन सब का एक बटा तीन, एक बटा तीन हो रहा है, हाँ सही है, सबका एक बटा तीन जोड़ो, तीन बार है ना, सबको जोड़ो। आप अगर सबको जोड़ोगे तो आपको मिलेगा तीन बटा तीन, ये बराबर एक मिलेगा। एक का मतलब क्या? एक का मतलब पूरा समुच्चा, मतलब जितना था ये पूरा। बोलो है ना सही? मतलब अगर ऐसे ले लो एक खेत है या एक रोटी है या कोई चीज़ है तो उसके तीन पार्ट किए जाएंगे तो सबको, प्रत्येक को एक बटा तीन, एक बटा तीन हिस्सा मिलेगा। आप समझ गए ना? हाँ, एक बात यहाँ पे और समझ लो, जैसे ये मान लो कि ये कहते हैं भैया प्रियंका और रवि की भाई बहन हम एक में रहेंगे, भाई मोहन को अलग कर दो, बस इनको अलग हिस्सा दे दो, हम दोनों एक में चला लेंगे काम। अब ये दोनों एक में हो गए, अब इनका खेत तो बड़ा हो गया। हाँ, अब अगर कहा जाए कि रवि और प्रियंका का कुल कितना हिस्सा है बताइए? रवि और प्रियंका का कुल मिला के, दोनों का मिला के कितना हिस्सा है? तो हमें पता है कि ये टोटल तीन पार्ट हुए थे ना, टोटल तीन हुए थे, तीन में से ये दो इनके एक में हो गए, एक अलग हो गया, तो हम कितने एक हुए हैं, दो ना, तो दो बटा तीन, यानी रवि और प्रियंका का दोनों मिला करके हिस्सा कितना हो गया, दो बटा तीन हो गया। बात समझ में आई ना? तो यही भिन्न कहलाती है। इसके बाद इसमें हम देखेंगे छोटी और बड़ी भिन्न, भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग, ये सारी चीज़ें। आज हम पढ़ेंगे फ्रैक्शन। आपसे निवेदन होगा क्लास को पूरा देखना। फ्रैक्शन को हिंदी में भिन्न कहते हैं। इनकी डेफिनेशन इधर मैंने लिखा है। भिन्न एक संख्या है जो किसी पूर्ण संख्या या वस्तु के एक भाग को दिखाती है। अब इसे आप थोड़ा डिटेल में समझना, इसके लिए आप मुझे थोड़ा सा टाइम देना, पाँच मिनट का। चलिए देखिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लो कि एक, आ, एक ये खरबूज है, तरबूज है, कुछ भी मान लो, एक अमरूद मान लो। अब मान लो कि मैंने क्या किया, इसके ऐसे पार्ट कर दिए। कितने पार्ट कर दिए? तीन पार्ट कर दिए। भाई आप भी कोई एक अमरूद ले लेना, संतरा ले लेना, उसको काटना तीन पार्ट में, ठीक है। अब अगर मैं कहूँ कि इसमें से ये इतना भाग पूजा का है, किसका है ये? पूजा का है। पूजा मतलब भगवान को चढ़ाने के लिए नहीं, पूजा को खाने के लिए है, कोई पूजा नाम है, हाँ। और ये इतना क्या है भैया? ये मोहित का है। इतना भाग किसका है? मोहित का है। तो अगर कहा जाए कि भाई पूजा ने कितना भाग इसमें से प्राप्त किए, तो आप कैसे लिखोगे उन्हें भिन्न के रूप में? देखो समझो, टोटल तीन पार्ट इनके हुए थे, तो नीचे आप तीन लिखोगे। तीन में से पूजा को कितना मिला था? एक मिला था, यानी एक बटा तीन भाग किसको मिला है? ये पूजा को मिला है, समझ रहे हो ना। और ये उसका भाई है रवि मान लो, चलो, और ये है सोहन। अब यहाँ से आपको क्या मिला? एक बटा तीन। ये क्या है? एक भिन्न है। लेकिन ये भिन्न क्या दिखा रही? ये दिखा रही कि एक अमरूद है जिसका एक बटा तीन भाग पूजा को खाने को मिला है। भिन्न क्या है? एक प्रकार की संख्या है, लेकिन ये क्या दिखाती है? एक बटा तीन ये दिखा रहा है कि ये किसी का एक छोटा सा पार्ट है, किसी का एक छोटा सा भाग है। किसका भाग है ये पता है आपको? अरे यही का भाग है भैया, पूरा का। अच्छा एक बात बताओ, एक बटा तीन तो आपने निकाल लिया, बाकी टोटल बचा कितना इसमें? एक ये बचा, एक ये। अगर दोनों को गिनोगे तो दो बटा तीन, यानी कि दो बटा तीन में एक बटा तीन जोड़ो तो आप यहाँ देखोगे कितना हो जाएगा, तीन बटा तीन ना, मतलब एक आएगा। इसका मतलब सही है, एक आ गया मतलब पूरा पूरा हो गया ना भैया ये, ठीक है। यानी एक बटा तीन भाग किसको मिला? पूजा को मिला है, बाकी का दो बटा तीन भाग इसके दोनों भाइयों को मिला है। और अगर हम सबको जोड़ देंगे तो एक बन जाएगा, फिर से समुच्चा बन जाएगा एक पूरा पूरा। बात समझ में आई ना? तो यही भिन्न कहलाती है।
अब अगर कहा जाए कि सोहन को कितना भाग मिला है, तो भैया सोहन को बेचारे को भी यही एक मिला है, यानी इसको भी कितना मिला, एक बटा तीन। लेकिन अगर कहा जाए ये दोनों कहें नहीं हम दोनों एक कम मिल जाएंगे भाई, हाँ ये दोनों एक में मिल बांट के खाएंगे, सिस्टर को कहेंगे नहीं तुम अपना ज़्यादा खाती हो तुम अलग खाओ, हमारे में नहीं खाओ, ये दोनों भाई एक में हो गए। अब देखो क्या होगा, अब इन दोनों को मिलके कितना भाग मिला भाई, एक ही एक ये दो ना, टोटल तीन भाग था, तो इनको दोनों को मिला के दो बटा तीन भाग मिला। कुछ लोगों को बुरा लग रहा होगा, चलो ठीक है मैं आपकी भी इच्छा पूरी कर देता हूँ। अब मान लो भाई ये दोनों मिल गए, रवि और पूजा, इन्होंने कहा नहीं हम भाई बहन एक कम खाएंगे, इस सोहाना को अलग कर दो, बहुत दुष्ट है ये, हाँ ये अलग खाएगा अपना। अब ये दोनों अगर एक में हो गए तो क्या कितना भाग पाएंगे, ये दोनों मिला करके कितना पाएंगे, दो बटा तीन। मतलब आपको समझ में आया ना, यही भिन्न कहलाती है। यही क्या होता है, फ्रैक्शन होता है। दो बटा तीन में एक बटा तीन जोड़ोगे तो वही आ जाएगा। और कुछ लोगों को ये लग रहा होगा कि अगर ये सब अलग अलग ले लें तो का पूरा नहीं होगा, तब भी वही होगा। देखो कैसे, अगर तीनों को अलग अलग भाग कर दो तो सबको एक बटा तीन मिलेगा, सबको एक बटा तीन एक बटा तीन मिलेगा ना, मिलेगा ना भैया। तो एक बटा तीन को एक बटा तीन और एक बटा तीन जोड़ो, फाइनल में तीन बटा तीन आएगा, बराबर एक आएगा। कितना आएगा, वन, तब भी आएगा। लिख लो इसको फटाफट लिख लो, और उसके बाद आप बातों को समझ गए होंगे। जल्दी करो, आगे बढ़े। इनको आप लिख लीजिए। एक बात आपको और बता दें भैया, आप लोग क्लास को शेयर नहीं करते यार, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इतना रात में मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ, लेकिन आप लोग कुछ समझते ही नहीं हो। जो नए छात्र जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि वो पढ़ पाए, नहीं तो अगली क्लास नहीं मिलेगी। सब्सक्राइब जरूर करें, हाँ फ्री है, बिल्कुल फ्री। अब इसके बाद आप देखोगे छोटी और बड़ी भिन्न, ध्यान देना, जिसे हम इंग्लिश में वैसे लिख लिए टेम्पोररी में स्मॉल एंड लॉन्ग फ्रैक्शन। अगर मैं गिनती में आपसे पूछूं कि ये बताओ चार और नौ में कौन बड़ा है, तो आप कहोगे सिंपल सी बात है भैया, नौ बड़ा है चार छोटा है। लेकिन अगर मैंने आपसे फ्रैक्शन में पूछ लिया इनमें कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो आपके लिए थोड़ी हैरानी हो सकती है ना। लेकिन मैं इसको आपको बहुत ही ईजी वे में बता दूंगा, आप कभी लाइफ में भूलोगे नहीं, चाह करके भी नहीं भुला पाओगे, है ना। भुला ना सकोगे तुम हमें भूल कर भी। मतलब इस क्वेश्चन को देखो आगे कैसे, जैसे तीन बटा पाँच एक बटा पाँच है ना, इसको ऐसे मान लो एक चॉकलेट है, ठीक है। ये तीन बटा पाँच का मतलब ये है कि तीन चॉकलेट है, पांच खाने वाले हैं, ठीक है, फ्रेंड लोग हैं आपके। इसका मतलब ये है कि एक आपको फ्रेंड भी है, उसके पास एक ही चॉकलेट है और खाने वाले पांच शैतान हाजिर हैं।
मतलब आपको यहाँ पे ये समझना है कि किसके हिस्से में ज़्यादा ज़्यादा लोगों को खाने को मिलेगा। जिसके पास एक है पाँच खाने वाले उसमें ज़्यादा ज़्यादा मिलेगा, सबको ढेर सारा मिलेगा, या फिर जिसके में तीन चॉकलेट है खाने वाले पाँच हैं। भाई सिंपल सी बात है, चॉकलेट तीन है खाने वाले पाँच हैं, यहाँ पर एक के चॉकलेट में पाँच हैं, यानी ज़्यादा इसमें मिलेगा ना, इसमें ज़्यादा मिलेगा ना, तो आप कह सकते हो ये बड़ा है। इसे आप ऐसे लिख सकते हो three upon five is greater than one upon five. इसको तो आराम से कंपेयर कर लोगे, फिर कहोगे फिर इस तो बहुत आसान है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हाँ देखो कैसे, इसमें सात बटा नौ है, इसमें नौ बटा नौ है। इसका मतलब है कि इसमें सात चॉकलेट में नौ खाने वाले हैं और इसमें नौ में नौ लोग खाने वाले हैं, मतलब सबको एक एक मिल जाएगा, यानी इसमें तो एक एक नहीं मिलेगा। मतलब कौन सा बड़ा है, ये बड़ा है। लेकिन ये तो ठीक था, यहाँ तक तो ठीक था। मुसीबत तब आती है जब इन भिन्नों के हर भी अलग अलग हों, तब क्या करोगे, तब क्या करोगे वो तो मैं आपको लेकिन अभी नहीं बताऊंगा, चूंकि स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसमें आपने देखा नीचे की गिनती समान है, मतलब हर समान है, अंश अलग अलग है। अब मैं आपको बताऊंगा बच्चा, जब इनके अंश मतलब ये जैसे सात बटा यहाँ पर चार है, यहाँ पर सात बटा तीन है, ऊपर की गिनती बराबर है, नीचे की अलग अलग है, तो कैसे समझोगे? देखो इसको ऐसे समझ लो, इसमें सात चॉकलेट हैं, खाने वाले चार हैं, इसमें भी सात ही चॉकलेट हैं, खाने वाले तीन हैं, तो ज़्यादा ज़्यादा किस में मिलेगा भैया? खाने वाला माल तो सब में बराबर बराबर है, इसमें सात है खाने वाले चार हैं, इसमें भी सात है खाने वाले तीन ही हैं, तो यानी ये क्या है, बड़ा है। इसमें भी आप अनुमान लगा लोगे, यानी अगर हर हर बराबर है नीचे का, जैसे अभी देखा था ये, तब भी अनुमान लगाना आसान है, अगर अंश अंश बराबर है तब भी अनुमान लगाना बहुत ही ईजी है, है ना। इस तरह से जो भी भिन्न अगर हर बराबर है अंश बराबर है तो आप लोग उन्हें कर सकते हो, कौन बड़ा कौन छोटा है। इनके कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, उनको देख लीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आप बिल्कुल फ्री में पढ़ पाएँ। चलिए आगे कुछ मैं एग्जाम्पल दिखाता हूँ। अब देखो ये आपके लिए हैं, इनको घर पे आप लोग करना और मुझे बताना, ठीक है। कमेंट करके जल्दी जल्दी से बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है। हर एक स्टूडेंट कमेंट करेगा, नहीं कमेंट करोगे तो फिर हम नहीं जिम्मेदार हैं, आपको आया ना आए। इसमें कौन बड़ा है दोनों में, इसमें दोनों में कौन बड़ा है और इसमें दोनों में कौन बड़ा है, सभी का जवाब देना। फ्रैक्शन का टाइप हम लोग पढ़ेंगे, टाइप ऑफ फ्रैक्शन। इंग्लिश में इसको फ्रैक्शन बोलते हैं, हिंदी में भिन्न बोलते हैं। सबसे पहला टाइप है, इसमें छह प्रकार की मुख्य रूप से भिन्नें होती हैं। पहला है उचित भिन्न, जिसको प्रॉपर फ्रैक्शन बोलते हैं। इनकी शॉर्टकट में मैं आपसे पहचान अगर करवा दूं तो जिस भिन्न का अंश बड़ा हो और हर छोटा हो, ये उल्टा हो गया, इसका है अनुचित का, ठीक है। हाँ, जिस भिन्न का अंश बड़ा हो और हर छोटा हो, एग्जाम्पल यहाँ पे देख लो, ये अंश छोटा हो हर बड़ा हो, ये क्या है बच्चा? ये है उचित भिन्न या प्रॉपर फ्रैक्शन, ठीक है। दूसरा अनुचित भिन्न या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, जिस भिन्न का अंश मतलब नीचे की गिनती छोटी हो ऊपर वाली बड़ी हो, वो अनुचित भिन्न या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाएगी। ये दोनों में अंतर है कि नहीं? हाँ बच्चा, ये आ, ये तो ठीक है एग्जाम्पल, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, नीचे की गिनती बड़ी है, यहाँ पर ऊपर वाली गिनती बड़ी होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो ये हो गया। ये क्या है? ये अनुचित भिन्न है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, यानी कि ऊपर का गिनती जो है जिसे अंश बोलते हैं हम लोग, इंग्लिश में डेनोमिनेटर बोलते हैं, वो ग्रेटर देन होनी चाहिए। इसको अगर आप चाहो तो ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, 191 is greater than 37, ये कंडीशन होनी चाहिए, तब अनुचित भिन्न या फिर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बनेगी। समझ गए? जबकि इसका जस्ट उल्टा होता है पड़ोसी भाई 36 का आंकड़ा वाला, ये इसमें नीचे का गिनती जो है वो बड़ी होती, ऊपर की छोटी होती, इसमें नीचे की छोटी ऊपर की बड़ी। समझ गए? यही होता है इन दोनों की कहानी। अगला है समभिन्न। मैंने आपको पढ़ाया था जब वेरिएबल्स एंड कांस्टेंट में, क्या ऐसे कुछ था ना, उसमें भी मैंने पढ़ाया था लाइक एंड अनलाइक फ्रैक्शन पढ़ाया था ना, टर्म पढ़ाया था ना, फ्रैक्शन नहीं था। तो समभिन्न का मतलब ये है, जैसे मैंने आपको पहले भी पढ़ा चुका हूं, मतलब ऐसी दो भिन्ने जिनके हर एक समान हो, मतलब उनके डेनोमिनेटर इक्वल हो, वो समभिन्ने कहलाती हैं। बच्चा जैसे एग्जाम्पल देख लो, आ, कहाँ गया, कोई है इसमें समभिन्न का कोई एग्जाम्पल है? नहीं है। है कोई? नहीं है। देखो नीचे की गिनती जो है वो बराबर होनी चाहिए, ये ठीक है। कुछ लोग सोचे होंगे एग्जाम्पल पहले लिखा है वो गलत था, मतलब दोनों का जो डेनोमिनेटर है वो इक्वल होना चाहिए, इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये क्या होगी? समभिन्न होगी। क्या होगी बच्चा? ये समभिन्न होगी या लाइक फ्रैक्शन होगी। इसके अपोजिट अगर चले हम विषम भिन्न में, इनके अंश और हर सब अलग अलग होंगे। हाँ, अंश इक्वल हो सकते हैं लेकिन हर कभी भी इक्वल नहीं होंगे, वो अनलाइक फ्रैक्शन या फिर विषम भिन्न कहलाएगी। क्लास को पूरा एंड तक देखना, जितने भी नए साथी जुड़े हैं अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल फ्री सब्सक्राइब करें, घर बैठे गणित सीखें पूरे गारंटी के साथ। कोई सवाल है, कोई बात है जो दिल में पढ़ाई वाली कह सकते हो, इस नंबर पे फ़ोन करके या व्हाट्सअप करके। आगे देखो, अगला है मिश्र भिन्न। मिश्र भिन्न या फिर इसे मिश्रित भिन्न बोलते हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन। वैसे मिश्र तो थोड़ा सा अलग लग रहा है ना, मिश्रित, ठीक है। क्या होता बच्चा? मिश्रित भिन्न, जिसे इंग्लिश में मिक्स्ड फ्रैक्शन बोलते हैं। इसके नाम से ही लग रहा है इसमें कुछ मिलावट है। मिलावट तो आजकल दुनिया में सब चीज़ में है, हाँ, हर चीज़ में मिलावट है, कोई ऐसा चीज़ शुद्ध नहीं मिल रहा है दुनिया में, हवा भी शुद्ध नहीं मिल रही, उसमें भी साली गंदगी मिली है ना। देखो मिश्रित भिन्न क्या होता है? मिक्स्ड फ्रैक्शन।
इसमें दो भिन्नों को आपस में मिला के मिक्सचर कर देते हैं, संकरण करवा देते हैं। जैसे अभी देखते थे ना आप, पहले देसी जाति के जानवर आते थे, हाँ देसी इंसान भी होते थे, देसी फसलें होती थी, देसी आम होता था, लेकिन अब सब संकरण वाले हो गए, मतलब मम्मी अलग पापा अलग। इधर देखो, समझ गए मिश्रित भिन्न का मतलब ये, इसमें मिश्रित क्या है? अब तुम लोग सोचोगे क्या मिला क्या इसमें? बच्चा ये जो तीन है ना, ये एक क्या है, ये कौन सी संख्या कहेंगे इसे हम? ये एक पूर्ण संख्या है ना, क्या है ये? ये पूर्ण संख्या है। और ये जो एक बटा पाँच है एक भिन्न है, ये पूर्ण संख्या नहीं है, ये अपूर्ण संख्या है, समझ गए ना? या फिर ऐसे बोलो ये क्या है, पूर्णांक है या पूर्णांक है। और इस तरह से ये क्या हो गई, दोनों भिन्न एक में मिल जाती तो मिश्रित भिन्न या फिर मिक्स्ड फ्रैक्शन बनती हैं। ये कब बनती हैं? जब ऐसी कंडीशन होती तब, ऐसी कंडीशन मतलब जब हर छोटा अंश बड़ा होता है तो मिक्स्ड फ्रैक्शन का जन्म होता है इसमें से। आ, ये आप समझ गए। नीचे है एक इक्वालिएंट फ्रैक्शन, क्या है? इक्वालिएंट फ्रैक्शन। अब ये इक्वालिएंट फ्रैक्शन कौन से जानवर का नाम है, ये भी देख लो ध्यान से, इसमें कौन सी बड़ी मुसीबत है, चलो प्यार से देखो बच्चा। ये जो है ना इक्वालिएंट मतलब समानता का अधिकार, आपने सुना था? हाँ सुना था ना कि भैया इस देश में रहने वाले हर एक व्यक्ति को क्या होगा, समानता का अधिकार मिलेगा ना, कि किसी भी स्त्री पुरुष या जाति धर्म के आधार पर कोई भी सरकारी संस्थान में उनके साथ दो तरह का व्यवहार नहीं होगा, ना रहेंगे सरकारी संस्थान ना होगा व्यवहार। आजकल की हमारी सरकार की ये कंडीशन है, हाँ ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। बाकी ज़्यादा बोलेंगे तो पॉलिटिकल हो जाएगा, चलो बात छोड़ दो यहीं पे। आगे देखो, तो इक्वलेंट फ्रैक्शन का मतलब ये होता है कि जैसे कोई एक भिन्न है तीन बटा मान लो सत्रह, इसमें किसी एक निश्चित संख्या से गुणा कर दें या भाग कर दें, एक निश्चित संख्या से, बराबरी का मामला होना चाहिए। जैसे आपने देखा होगा जब हम लोग छोटे थे तो मम्मी पापा लोग कहीं जाते थे अगर बाहर, तो अगर हम लोग दो भाई हैं तो वो या दो बहन हैं तो जो चीज़ लाते थे बराबर लाते थे। अगर खिलौना लेके आए तो दो लेके आएंगे, एक अगर मिल रहा पैसा नहीं तो एक को ना लाएंगे, ठीक है, कहेंगे अरे दोनों लड़ जाएंगे कट मर जाएंगे। हाँ भाई एक आ जाएगा तो मार नहीं हो जाएगी, जिसको दे देंगे मम्मी उसको ज़्यादा प्यार करती, मुझे तो दिया ही नहीं, मुझसे तो नफरत है, मुझे तो रास्ते से उठा के लाई थी, मैं तो इनका बेटा ही नहीं हूँ। हाँ ऐसे तो बोलते हैं ना लोग, मतलब हम लोग बोलते थे पहले। देखो तो कहने का ये मतलब है कि इसमें हम जिस भी संख्या से गुणा करेंगे दोनों में करेंगे, ऊपर और नीचे दोनों में। तो चार का तीन में गुणा करोगे बच्चा तो बारह हो जाएगा, और चार का इसमें गुणा करोगे तो सत्रह चौका बावन, सेवनटीन फोर जा फिफ्टी टू होता है कि नहीं? ऐसे कर लो, मुझे लग रहा गलत है क्या? चार सत्ते अट्ठाईस, सत्रह चौका अड़सठ होता है यार, बेइज्जती करवा दी है ना।
टेबल आता है कि नहीं? नहीं आता कमेंट करना, टेबल के ट्रिक आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो, चार सत्ते अट्ठाईस और चार एक कम चार दो छः। देखो समझो, मतलब की बात समझते चलो। ये वीडियो हमारी कोशिश होगी कि आपको मिल जाए, वैसे तो सप्ताह में एक दो वीडियो मिल जाए, ठीक है, बहुत है। रात के नौ बजे से एवरी डे आपको ये वीडियो मिल जाएंगे, सुबह सात बजे से भी मिल सकते हैं। तो आप टाइम याद रखें और टाइम पे क्लास में ज़रूर आ जाया करें। कोई प्रकार की इंक्वायरी है तो ऊपर नंबर दिया गया उस पर संपर्क करना। आगे देखो, इनकी पूरी कहानी समझो, अभी तो पूरी बात हुई ही नहीं। यहाँ पे समझो, अगर हम पूछें कि बच्चा सत्रह तीन बटा सत्रह का इक्वालियंट फ्रैक्शन बताओ, तो आप बता सकते हो कि सर जी गुरुजी बारह बटा अड़सठ होगा। क्या होगा? सत्रह बट तीन बटा सत्रह का जो तुल्य भिन्न है बारह बटा अड़सठ होगी। ये थोड़ा बड़ा हो गया, कहोगे ये तो पल्ले नहीं पड़ रहा है, मत टेंशन लो, बने रहो हमारे साथ, जाना मत। देखो अगर मैं कहूँ कि एक बटा तीन का इक्वालियंट फ्रैक्शन बताओ, बच्चा इनको दोनों को पकड़ लो, इनमें दो से गुणा कर दो, ऊपर दो से करोगे दो एक कम दो और दो तिहाई छः, यानी आप कह सकते हो कि एक बटा तीन की तुल्य भिन्न जो है दो बटा छः है। कुछ लोग कहेंगे का गुणा करके ही बनाते हैं, नहीं, भाग करके भी तुम बना सकते हो। ये लो आठ बटा यहाँ पर बारह, इनको हमें क्या करना है, तुल्य भिन्न बनाना है। तो बच्चा इनको भाग दे दो एक निश्चित संख्या से। चलो देखो समझो कहानी समझो, ये एक बटा तीन का तुल्य भिन्न दो बटा छः, ऊपर मैंने बता दिया था, उसको लिख लो, लिखने के लिए ना बताना पड़े कि हाँ लिखो लिखो लिखो। अब यहाँ आ, वो क्या बोलते हैं, जन्माशय में खिचड़ी खाने नहीं बैठे हो कि हम मनाएंगे, खा लो भैया खा लो खा लो खा लो, हाँ देखे हो कि नहीं। अब तो ज़माना ही बदल गया भाई, पहले हुआ करता था हम लोग बारात जाते थे, अब तो पता नहीं क्या सिस्टम हो गया, कुछ सब अलग हो गया। देखो आठ बटा बारह यहाँ पे समझो, पहले जाने दो। अंश और हर दोनों में एक निश्चित संख्या से भाग करेंगे। कैसे? इसमें भी दो से भाग कर लो बच्चा, और आठ में भी दो से भाग करना है। थोड़ा सा इसमें जुगाड़ बना लो, इसको ऊपर करके, काहे को गंदा कर दिया यार। देखो दोनों में भाग करना है। आ, ये समझ रहे हो ना हम क्या करने वाले हैं। हमने ये भिन्न हमारी रियल में थी आठ बटा बारह, इसको हमने दो से भाग किया दोनों में। तो बच्चा कर लो ना, दोनों को अलग अलग ही कर लो चाहे तुम, ये दो चौक आठ, ये दो छंग बारह, इक्वल कितना आ गया चार बटा छः। यानी आप कह सकते हो, क्या कह सकते हो कि एट अपान ट्वेल्व का जो तुल्य भिन्न है, इक्वलेंट फ्रैक्शन है, फोर अपान सिक्स है। क्या है? फोर अपान सिक्स है। इसको फिर से दो से भाग कर दो तो ये दो हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, यानी आठ बटा चार का तुल्य भिन्न चार बटा छः, दो बटा तीन, ये सब है। अगर हम पूछे कि दो बटा तीन का तुल्य भिन्न बताओ बेटा, तो दो बटा तीन की तुल्य भिन्न चार बटे छः या आठ बटे बारह ये भी है। समझ गए ना? इसके अकॉर्डिंग और कुछ बना सकते हो। चलो मैं पंद्रह से गुणा कर लूँ दोनों में, तो पंद्रह दूना तीस और पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी हम कह सकते हैं कि दो बटा तीन का तुल्य भिन्न तीस बटा पैंतालीस भी है। क्या किया मैंने? फिफ्टीन से मल्टीपल किया दोनों में, ऊपर नीचे।
और क्या, लेकिन एक बात और समझ लो बच्चा, अब ये तीस बटा पैंतालीस इसकी तुल्य भिन्न नहीं है, क्यों? किसी भी कंडीशन में आएगा ही नहीं, समझ गए ना। तो यानी ये दोनों क्या है आपस में, ये दोनों तुल्य भिन्न है। और बेटा ये दोनों और है ही छोटकी वाली ये, ये तीनों तुल्य भिन्न है आपस में, ये तीनों, ये दोनों और ये, समझ गए ना। ये होता है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। उम्मीद करते हैं आप फ्रैक्शन का टाइप समझ गए होंगे। एक होती बड़ी खतरनाक वितत भिन्न, वितत भिन्न के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, किसी काम की नहीं होती वो। आज का टॉपिक है सिंप्लीफिकेशन ऑफ फ्रैक्शन, जिसे बोलते हैं भिन्नों का सरलीकरण। जिन छात्र छात्राओं को, अंकल आंटी को, दादा दादी को मैथ नहीं आती, उनसे विनम्र निवेदन है, सादर निवेदन है कि वो पूरा देखें। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये क्लास सिर्फ बच्चे ही नहीं देखते, मुझे पता है बच्चे के मम्मी पापा और उनके दादा दादी भी कभी कभी देखते हैं, क्योंकि वो अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। चलो देखो इधर साइड में देखो भाई, चलो ट्वेल्व अपान एटीन है ना, इसे हमें क्या करना, सिंप्लीफिकेशन करना, मतलब सरलीकरण करना, इसको काटना है छोटा छोटा। कैसे, देखो एक बच्चों वाली यहाँ पे स्टाइल दिखाऊं, बच्चे क्या करते हैं, ऐसे काटते हैं, दो छंग बारह, दो नौ अट्ठारह, लेकिन उनको ये नहीं पता ये तो अभी और कटेगा, अभी तो इसकी इच्छा ही नहीं पूरी हुई, तो ये तीन से कटेगा, तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ, मतलब दो स्टेप में कटा तो यहाँ तक आया ना, हाँ आया ना। अच्छा ठीक है, अब ये बताना जरा, इसी को हमने यहाँ पर लिखा अट्ठारह, अरे यार इससे नहीं भैया, पहले ट्वेल्व लिखा है, ऐसे मैंने लिखा ट्वेल्व, नीचे लिखा एटीन। अब ध्यान देना, इसको अगर मैं ऐसे करूं सिक्स टू जा, मतलब मेरा दिमाग भी लग रहा गड़बड़ हो रहा है का, काफ़ी रात हो गई ना, रिकॉर्ड हो रही क्लास। सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स थ्री जा एटीन। अच्छा ये बताओ, ये पहला तरीका था ए, और ये कौन सा है बी। बच्चा सभी जितने भी साथी जुड़े हैं जल्दी से कमेंट करके बताएं कौन सा आपको अच्छा लगा, कौन सा करना चाहोगे, ये करना चाहोगे दो बार में काटने वाला या एक बार में। अब देखो आप लोग कहोगे ये कैसे आपने किया, देखो समझो, ये तो मान लो कुछ छोटा सा क्वेश्चन था, दो ही बार में कट गया। कुछ ऐसे भी बड़ी बड़ी फ्रैक्शन है जिनको तुम आठ बार काटोगे तब जाके फाइनल में वो कटेगा। हाँ अब कहेंगे दो बटा तीन का है छोड़ दिया, एक आगे नहीं काट पाया, नहीं। देखो ये जो टू अपान थ्री है, कोई एक ऐसे सेम नंबर से दोनों नहीं कटेगी। जैसे यहाँ पे देखो ये तीन से छः भी कट रहा था, नौ भी कट रहा था। कटने का मतलब क्या होता, मैंने पिछली पांच क्लास में पढ़ाया, उसको देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, ठीक है। चलिए तो ये एक प्रकार से अब क्या है, सेटिस्फाइड है पूरी तरह से। ये अब किसी भी एक सेम नंबर से दोनों डिवाइड नहीं होगा, इसीलिए इस पर इसको छोड़ देंगे। और हाँ, कमेंट करके मुझे ये बताना, कल की क्लास में मैंने आपको फ्रैक्शन का टाइप पढ़ाया था, ये किस प्रकार की भिन्न है, प्रॉपर है, इम्प्रॉपर है, लाइक है, अनलाइक है, या मिक्स्ड फ्रैक्शन है, या इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, कौन सी फ्रैक्शन है बताना।
इसको देखो, ये एक बार में क्यों कट गया? एक्चुअली करते क्या है ना, इसका पहले थोड़ा सा गुप्त बातें समझो। ये जो ट्वेल्व था और एटीन था ना भैया, इन दोनों का हम निकालते हैं एच सी एफ। क्या निकालते हैं? एच सी एफ, या फिर बोलें तो जी सी एफ। अब इनको जी एफ मत पढ़ना, नहीं तुम कुछ और मतलब निकालोगे, सी गायब मत करना। इसका मतलब होता है ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और ट्वेल्व और एटीन का अगर हम जी सी एफ निकालेंगे, एच सी एफ निकालेंगे बच्चा, तो वो कितना आएगा? छः आएगा। क्या आएगा? छः आएगा। और छः से अगर हम काटेंगे तो छः दूना बारह, छः त्रिक अठारह, एक ही बार में ये फाइनल हो जाएगा। लेकिन अगर हम एच सी एफ निकाल के नहीं काटते, वैसे काटते हैं, तो फिर हमें बार बार काटना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल और देख लो, इससे बड़ा खतरनाक है, उसको भी देखो, जल्दी देखो, फटाफट देखो। देखो नीचे वाला ध्यान दीजिए, प्यार से देखिए। देखिए बबुआ, इनको जरा ध्यान से देखना। ये one twenty eight upon two five six है, क्या कहता है ध्यान देना। अगर इनको हम बच्चों वाली विधि से काटेंगे, ऐसे दो दो से काटेंगे तो दो छंग बारह, दो चौका आठ, ये दो एक कम दो और दो दूना चार और दो अठे सोलह, एक बार कट गया। इनको फिर से काटेंगे, दो दो तीन छः, दो दूना चार और ये दो छंग बारह और दो चौका आठ। फिर से काटेंगे इनको तो दो एक कम दो, दो छंग बारह, दो तिहाई छः, दो दूना चार। फिर से काटेंगे इनको तो दो अठे सोलह और दो से क्यों, ठीक है। अभी इनका पेट नहीं भरा, अभी और कटेगा ये, एकदम राक्षस हो गया भाई, पेट नहीं भर रहा इसका। देखो दो से काटो, दो चौका आठ और दो अठे सोलह, चार बटा आठ अभी फिर भी पूरी तरह से सेटिस्फाइड नहीं है। फिर से दो से काटो, दो दूना चार, दो चौक आठ, फिर से दो से काटो, दो बटा चार बना था ना ये, टू अपन फोर, टू एक कम वन जा टू, टू टू जा फोर, यानी वन अपन टू आया। आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, ये सिंप्लीफिकेशन ना जानने वालों की स्थिति है जो इतनी बार काटते हैं। समझ में आया? इसके पीछे एक छोटा सा फंडा है, छोटा सा मेथड है जो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कि सबसे पहले दी गई भिन्न का आपको एच सी एफ निकालना है, उसके बाद एक बार में ही कट जाएगा, आपको ये अठारह बार नहीं बुझाना है। समझ रहे हो ना? देखो कैसे, समझ रहे हो कि नहीं? जितने भी साथी जुड़े हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि बिल्कुल फ्री पढ़ सकें घर बैठे। और हाँ, इस सेशन को लाइक नहीं किए भैया ना, तो लाइक कर देना बाबू, और क्या मिल रहा है हमें? हाँ, यही तो मिलता है ना, आप लोगों का प्यार ही तो मिलता है, तो उसको भी नहीं दोगे तो फिर बेवफाई ना हो जाएगी हमारे साथ, ऐसा मत करना। देखो one twenty eight upon two five six, इनको क्या करेंगे हम, एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ निकालना मैंने आपको बहुत अच्छे से सिखाया है, आप एच सी एफ निकाल लो one twenty eight and two five six का, आपको मिलेगा एक सौ अट्ठाईस आएगा। क्यों आएगा ना एक सौ अट्ठाईस इनका एच सी एफ, तो एक सौ अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस काटोगे तो ये वन अपान टू आ जाएगा। एक बार में आ गया आंसर। लेकिन अब कहोगे हमें टेबल आता ही नहीं है, तुमको टेबल नहीं आता तो कोई बात नहीं है, लेकिन तुम एच सी एफ तो निकाल सकते हो ना।
महासा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मासा, महत्तम समापवर्तक बोलते हैं। निकाल के तब डिवाइड करते हैं, एक बार में कट जाता है। लेकिन कैसे जानते हैं किससे कटेगा? हमें तो पढ़ा आता ही नहीं था, तो हमें तो पता ही नहीं था कि 128 से 256 कटता है, लेकिन इसका एच सी एफ 128 आ गया, हमें अब पता हो गया अगर एच सी एफ आया है तो पक्का कटेगा वो, समझ रहे हो ना। अगर एच सी एफ आ गया, जो गिनती अगर सही सही निकाले हो तो फिर उससे वो दी गई दोनों संख्याएं कटेंगी, आराम से कटेंगी, बिना किसी भेदभाव के कटेंगी, समझ रहे हो ना। हाँ, जैसे देखते नहीं हो कि अगर पता चल जाए आपके पापा जी को कि कोई गलती आपने किया है तो कहेंगे नहीं नहीं मेरे बेटा गलती नहीं किया, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। अब देखो समझो कुछ और भी एग्जाम्पल, आप लोग जल्दी से मुझे फटाफट आंसर बता दो कमेंट करके अगर आपको आ गया तो। ये twenty four upon thirty six का सिंप्लीफिकेशन करोगे तो फाइनल में फ्रैक्शन आएगी जो, वो क्या होगी? चलो जल्दी बताओ, फटाफट बताओ, देर मत करो, नाम नहीं बोलूंगा किसी का, मैं देख रहा हूँ सभी का कमेंट, देखो आपको रिप्लाई मिलेगा, हमारे मित्र लोग आपको रिप्लाई करेंगे, मैं नाम नहीं बोलूंगा आप क्योंकि पढ़ाई नहीं हो पाती। देखो इधर, इनको क्या करेंगे हम, सिंप्लीफाई करेंगे। मैं वही मेथड लगाऊंगा जो आपको सिखाया हूँ। सबसे पहले मैं 24 और 36 का एच सी एफ निकालूंगा और एच सी एफ निकाल के मैं तुमको बताऊंगा नहीं क्या आएगा, तुम खुद से करके मुझे बताओगे क्या आएगा। एच सी एफ निकाल के बताओ, 12 आएगा ना, 12 आएगा ना। तो बच्चा हो जब 12 से इनको काटेंगे तो ये 12 दूना 24 और 12 तीन 36, इस तरह से two upon three final fraction आ जाएगा। अगर दो दो से काटोगे लंबा खिंच जाएगा। हाँ, forty eight upon thirty two, इसमें आप थर्टी टू एंड फोर्टी एट का एच सी एफ निकालोगे, इनका एच सी एफ बेटा आया था कितना, 12 आया था बाबू, इनका निकालोगे कितना आएगा, एच सी एफ निकाल के देख लो, इनका भी 12 ही आएगा क्या? नहीं, क्यों 12 आएगा तो ये कटेगा ही नहीं। हाँ, इनका 16 आएगा भैया, 16 आएगा, क्योंकि 16 थ्री जा फोर्टी एट होता है एंड 16 टू जा थर्टी टू होता है। ये बाप दादा हैं, दादा बाप हैं, समझ गए ना, समझो मतलब उल्टा है। अब इनका क्या होगा, 56 एंड 24 का H C F, find the H C F of 56 and 24 करके देखो कितना आएगा, 7 आएगा क्या? नहीं, 7 आएगा तो ये कटेगा नहीं, 8 आएगा। कितना आएगा, 8 आएगा ना, हम्म, 8 ही आएगा। एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, भैया आठ सते छप्पन होता है, आठ त्रिक चौबीस। आया समझ में? यह होता है सिंप्लीफिकेशन ऑफ फ्रैक्शन। इंग्लिश तो मुझे नहीं आती लेकिन मैं धीरे धीरे सीख ले रहा हूँ आप लोगों के साथ में। बात समझ में आ रही ना, कुछ बुझा रहा है ना? अब बुझाने का मतलब तुम लोग समझ लेते हो हम बिहारी हैं। अरे भाई हम बिहारी नहीं हैं, हम यूपी से हैं, प्रयागराज से। आपकी क्लासें यहीं से चलती हैं, कुंभ नगरी से, ठीक ना, मतलब जिसे तुम इलाहाबाद नाम से पहले जानते थे। अब वो बातें हो गई पुरानी। हम वो क्या क्या पढ़ेंगे, एडिशन ऑफ फ्रैक्शन, भिन्नों का जोड़ना, इसका मतलब होता है भिन्न का जोड़ना। ये इधर देखो कुछ नमूना दिया गया है, सब्सट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शन मतलब कि भिन्नों का घटाना, यही प्लस की जगह माइनस हो जाएगा बस। Multiple of fraction and division of fraction, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं, इसलिए पूरा क्लास को एंड तक देखना, बड़े ही प्यार से देखना, वैसे देखना जैसे देखते हो। देखो इसमें दो तरह के फ्रैक्शन होते हैं, ज़्यादा जानकारी के लिए आप पिछला क्लास जरूर देखिए, उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया है। भिन्न किसे कहते हैं ये सब भी मैंने बताया है। इसमें बच्चा जब हर एक समान हो, हर क्या होता है जरा एक बार फिर से बता देता हूँ जो नए नए मेहमान हैं। जैसे ये लिखा है ना, बीच में एक लाइन होती है, नीचे एक गिनती होती, ऊपर एक गिनती होती है। तो नीचे जो गिनती होती है इसको हिंदी में हर बोलते हैं, इंग्लिश में डेनोमिनेटर बोलते हैं। ऊपर वाली गिनती को अंश बोलते हैं, हिंदी में इसको न्यूमरेटर बोलते हैं। अगर डेनोमिनेटर इक्वल है तब क्या होता है पता है आपको? ऐसे एरो लगाएंगे, एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं जिसमें दोनों समा जाएं, हाँ, नीचे इनको एक बार लिख देते हैं, ऊपर वन और वन जो भी गिनती रहेगी, जरूरी नहीं कि वन वन है, यहाँ पे वन था तो मैंने वन ही लिखा, हमारी किस्मत में ही था तो ऐसे, ठीक। इसको लिख दिया, इसको लिख दिया, बीच में जो चिन्ह था उसको लगा दिया, इन दोनों को जोड़ देंगे तो वन वन कितना होता है, टू अपान थ्री। हमें उम्मीद है कि इसको हर कोई समझ गया होगा, छोटा सा बच्चा भी समझ गया होगा, बच्चों के मम्मी पापा भी समझ गए होंगे, है ना। कमेंट करके बताना आप बच्चे हैं कि बच्चे के मम्मी पापा हैं, कमेंट जरूर करना, ईमानदारी से, झूठ मत बोलना। चलो ये हो गया। अब देखिए इस तरह का एक तो मैंने बता दिया, अब अगर हम थोड़ा सा चेंजिंग कर दें तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए हम कोशिश ये करते हैं कि आपको पूरा आ जाए समझ में अच्छे से। जैसे अब इसका एक दूसरा एग्जाम्पल इधर साइड में देख लो, छोटा सा, एकदम सेम टू सेम ऐसे ही, ऐसे ही एकदम सुंदर सा देखो। इसमें भी क्या है, डिनोमिनेटर इक्वल है, नीचे का दोनों गिनती दोनों में बराबर है, है ना बराबर। अब ध्यान से देखो भाई, अच्छे से देखो, प्यार से देखो, मगर प्यार से, अब इतना भी प्यार से नहीं कि पढ़ाई में मन ना लगे, देखो। लेकिन नीचे सेवन है ना, तो सेवन लिख दो। ये फोर और थ्री क्या करना है, ऐड कर देना है, ऐसे ही बिना कुछ किए मैंने लिख दिया। नीचे उम्मीद है कि आपको दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा तो मैं एक बार झांक लेता हूँ कहाँ तक दिख रहा है। अच्छा है वैसे दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये दोनों जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सेवन और ये सेवन। अब हम इसका अगला स्टेप आपको नहीं बता रहे, नहीं तो ये सिंप्लीफाई होगा। और सिंप्लीफाई कैसे होता मैं छठवीं क्लास में पढ़ा चुका हूँ, पीछे की जो क्लास है इसकी जस्ट पीछे वाली, देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पिछली देख लेना, ठीक है। चलो तो ये आप समझ गए, लिख लीजिए, इसको मैं मिटाऊंगा। आज वीडियो थोड़ा बड़ा भले हो जाए लेकिन मैं सामने ही सब कुछ करूंगा, वीडियो रोकाऊंगा नहीं कुछ भी, क्योंकि मैं तो डेढ़ घंटा वीडियो बनाता हूँ, आधा घंटा का बनता है, तुम कहते हो आधा घंटा में ख़त्म हो गई, तो मैं मिटाऊंगा, पोंछूंगा, लीपू पोत दूंगा सब तुम्हारे सामने। देखो हो गया, लिख लिए, स्क्रीनशॉट ले लिया। तो ये हो गया दो जब हर समान हो। अब इसमें हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप, जब हर असमान हो, मतलब हर समान ना हो। इसका मतलब क्या है भैया, समान नहीं होगा तो क्या होगा आखिर, उसमें अंतर होगा। वो क्या होगा, देखो बच्चा, इसमें हर अलग अलग होंगे, यहाँ पे समझो। जैसे अब मैंने लिखा फोर अपान थ्री और प्लस वन अपान टू, यहाँ पे थ्री यहाँ पे टू, ये दोनों अलग अलग हैं। इन्हें आप बोल सकते हो जब हर असमान हो, ये दूसरी कंडीशन है। हमारी क्लास उनके लिए होती विशेष रूप से जिनको मैथ नहीं आती, जो मैथ से सारी उम्मीदें छोड़ चुके हैं उनके लिए कि वो भी मैथ सीख सकें। इसमें करने का दो तरीका मैं दोनों बताऊंगा, एक इधर बताऊंगा एक इधर बताऊंगा। हाँ, एक पूरब एक पश्चिम। देखो पहला तरीका ये है बच्चा, जो हम लोग प्रायः करते हैं जब छोटे भिन्न हो तब ये तरीका अपनाना चाहिए, तिरछा गुणा वाला। पहले इनको पकड़ के इसमें गुणा कर दो तो दो चौका आठ, इनको ऐसे लिख दो उसी जगह पे, बीच में प्लस था तो प्लस लगा दो, तीन का गुणा इसमें कर दो। कुछ समझ में आया? नहीं आया? बिल्कुल टेंशन मत लो, अभी जाना मत क्लास से, पूरा देखना। इनका गुणा इसमें किया, भाई सबको इतना आता है, दो का चार में करोगे कितना होगा, चार का दो में करोगे आठ होगा, मतलब वही होगा ना, चाहे दो का चार में करो चार का दो में करो, समझ रहे हो ना। उसी तरह से फिर बीच में जो चिन्ह होता है उसको लगा देते हैं। अब इधर से फिर यही प्रक्रिया इधर भी होगी, तो तीन का एक में तीन, नीचे लाइन खींच देंगे जो भी लाइन है। अरे भाई ये लाइन थोड़ी बड़ी बना देते हैं बस। अब इनका आपस में कर लेते हैं, ये इस तरह से आपका एट में थ्री एड करोगे, एट थ्री इलेवन, नीचे सिक्स, यानी इलेवन अपान सिक्स। ये था फर्स्ट मेथड जिसका मैंने नाम दे दिया क्या भैया, ये फर्स्ट मेथड को मान लो, चलो ये चिंटू इनका नाम मैंने दे दिया। ये किसका नाम है? चिंटू मेथड का नाम है। अब तुम लोग बताना कि चिंटू अच्छे लगे कि पिंटू। देखो इधर साइड में अगला, मजा आ रही कि नहीं आएगी? धीरे धीरे आएगी, बहुत तेज आएगी तो मजा भी नहीं आएगी फिर ना। देखो अब अगला, अभी मैं इसको लगाने के बाद सामने से हटूंगा, आप लिख लेना, छाप लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। इसी क्वेश्चन को करने का सेकंड तरीका जो मैंने सोचा है वो क्या है, ये देखो इधर साइड में। सेकंड तरीका ये है भैया एलसीएम लेना, नीचे नीचे गिनती का एलसीएम लेते हैं। एलसीएम क्या होता है, कैसे करते हैं, ज़्यादा जानकारी के लिए कमेंट करना, क्लास खत्म होने के बाद मैं बता दूंगा। एलसीएम का अलग से वीडियो है, देखो हो सकता है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाए, डिस्क्रिप्शन जरूर देखना। अगर तुमको ये भी नहीं पता डिस्क्रिप्शन क्या होता है, ऊपर नंबर दिया गया, इस पर फोन कर लेना, बताया जाएगा, वो भी सिखाएंगे, हम सब सिखाएंगे। चलो तीन और दो का एलसीएम छः होगा, मतलब लासा जिसे बोलते हैं, इसका पूरा नाम होता है लघुत्तम समापवर्त। हाँ, लघुत्तम समापवर्त, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो थ्री और टू का एलसीएम सिक्स हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि तीन दूना छः हो गया। हाँ ये कहीं कहीं हो जाता है, कब होता है ये कंडीशन भी मैंने बताया है, लेकिन हर जगह ऐसा लागू नहीं होता है। अगर चार और दो है तो इसका मतलब इसका एलसीएम चार दूना आठ नहीं कर लोगे, गलत हो जाएगा, तो गुणा नहीं होता, हर जगह नहीं होता, कहीं कहीं होता है। तो ये क्या हो गया, एलसीएम हो गया। एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा पिचाल करना है। तो तीन से जब छः में भाग करोगे बच्चा दो आएगा, दो का इसमें गुणा करोगे आठ हो जाएगा, हाँ प्लस अब दो से गुणा करोगे एलसीएम में, एलसीएम छः था, तीन आएगा, तीन का एक में गुणा करोगे तीन हो जाएगा। फाइनल में उसी ढर्रा पे ये भी जाएगा, कहीं और नहीं जाएगा, आएगा उतना ही, लेकिन थोड़ा थोड़ा तरीका अलग है, बस इतना समझ गए आप। चलें फिर आगे बढ़ते रहें। देखो इधर साइड में थोड़ा छुप जा रहा था, कुछ लोग परेशान हो रहे होंगे, कह रहे होंगे ये फालतू चिल्लाया जा रहा है। देखो यार मैं देख नहीं रहा था ना, इस वजह से। कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप पूरा टाइम देखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा बीच में मिस्टेक हुआ उसके लिए सॉरी, क्योंकि छुप गया था उधर साइड, लेकिन धैर्य बना के रखोगे सब अच्छा होगा। देखो भैया ये पिंटू थे, अब बताना चिंटू पिंटू में से कौन सा अच्छा लगा तुमको। चलो इतना कर लिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं करवाएंगे, एक्सरसाइज के लिए अलग से देंगे, चूँकि ज़्यादा बड़ा वीडियो ना हो इसलिए थोड़ा धीरे धीरे हम लोग ज़रूरत के हिसाब से चलेंगे। ये हो गई भिन्ने जब उनके हर समान हो या असमान हो, ये हो गया जोड़ना। इसी तरह से घटाने वाले में भी होता है, तो चलो घटाने वाले में भी कर देते हैं। देख लो एकदम सिस्टम से ही बताएंगे, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखो अगर कोई समस्या होती तो आप थोड़ा देर रुक जाना, वीडियो में छोड़ के मत जाना भाग के कि तुरंत भाग लो निकल लो हटाओ चलो। ऑनलाइन में तो यही मुसीबत है। हाँ ऑफलाइन में क्या होता है, टीचर चाहे अच्छा पढ़ाए या ना पढ़ाए, बच्चों को मजबूरी में बैठा रहना पड़ेगा। ऑनलाइन में है, मोबाइल मेरी है, इंटरनेट मेरा है, मैं देखूँ या ना देखूँ, लेकिन देखोगे तभी पढ़ोगे, तभी आगे बढ़ोगे। ये हो गया। अब घटाने में आ जाओ, ये फर्स्ट वाला फाइनल हो गया, सेकंड में आ जाते हैं सब्सट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शन। एग्जाम्पल हम बहुत ही छोटे छोटे लेंगे, क्योंकि हमारी जो कोशिश है वो सबको मैथ सिखाने की है, चाहे आप कितने भी बड़े हैं या छोटे हैं, आपको मैथमेटिक्स आने चाहिए, हमारी यही कोशिश है। देखो इनको सब्ट्रैक्ट करोगे कैसे होगा, थोड़ा सा उल्टा हो जा रहा ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये लो, इसमें हर बराबर है तो नीचे को हर लिख देते हैं सबसे पहले, ऊपर की जो भी गिनती है उनको वैसे का वैसे लिख देंगे। ये सेवनटीन था, माइनस था और एट था, मैंने वैसे लिख दिया। इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लो, सत्रह में से आठ जाएगा कितना होगा, नौ आठ सत्रह होता है ना, तो नाइन आएगा ना बच्चा, कितना आएगा नाइन अपान थ्री। अब इनको सिंप्लीफिकेशन में मैंने बताया कैसे सिंप्लीफाई होगा, कटेगा फाइनल में तीन आएगा, लेकिन मैं अभी इसको नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग इसको लिख लीजिए, ये आपका हो गया इतना, क्योंकि इसको भी बता दूंगा तो फिर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, सीखने वालों के लिए वो कंफ्यूज हो जाएंगे, पूरा सीख जाएंगे लास्ट में गड़बड़ा जाएंगे, इसलिए इतना ही लिख लो, ठीक है। तो घटाने में ये पहला हो गया आपका, जब इनके हर बराबर हों। बाकी ज़्यादा सवाल तो मैंने जोड़ने में करवा दिए थे। अब देखो इसी तरह से इसमें भी हम आगे थोड़ा सा और कर लेते हैं। ये तो आपका हो गया घटाने में जब हर बराबर हो। जब हर बराबर ना हो तब क्या होगा, देखो यहाँ पे समझो, जैसे मान लो कि मैंने लिख दिया सत्रह बटा पाँच और माइनस हर बराबर ना हो मतलब अलग अलग हो। देखो सत्रह में पाँच हो गया बच्चा, आ, जैसे मान लो दो में तीन, अब चलो इनको कैसे करेंगे, इनके तो हर बराबर है ही नहीं। इनमें भी वही दो तरीका है, पहला कि आप तिरछा गुणा कर लो, दूसरा तरीका ये है कि आप एलसीएम ले लो। तो हम तिरछा गुणा वाला पहले बता देते हैं। तो तेरह, ओ सॉरी, सत्रह का तीन में गुणा करोगे, सत्रह तीन इक्यावन, मल्टीपल करना सबको आता है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, सत्रह तीन इक्यावन, माइनस का चिन्ह लगाओ, पाँच का दो में कर दो दस, बच्चा पाँच का तीन में कर दो पंद्रह, इस तरह से आपका आ जाएगा फोर्टी वन अपान फिफ्टीन। बात समझ में आई? कहीं कोई दिक्कत है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। ओके, हमारी कोशिश होती है कि हर किसी को मैथ आए। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ये क्लास मैं बच्चों के लिए नहीं पढ़ाता हूँ, बच्चों के मम्मी पापा के लिए पढ़ाता हूँ। कई बार बता चुका हूँ। ऐसा क्यों? क्योंकि आ, ये क्लास उनको कहीं मिलती नहीं, उनको बड़ी शर्म आती कहीं जा कर के बाहर पढ़ने में, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें कौन पढ़ाएगा आखिर, है ना। लेकिन हम पढ़ाते हैं C TET, super TET, TET, D El Ed, B Ed, ये सब स्टूडेंट्स इसको पढ़ते हैं। कुछ लोग हमसे प्रश्न पूछते हैं हमारे रिश्तेदार में, रिलेटिव फ्रेंड में, अरे भाई इतना छोटा छोटा पढ़ाते हो, कौन पढ़ता है, आखिर तुमको क्या मिलता है इससे? इतने छोटे बच्चों के पास मोबाइल कहाँ होता है? एक दिन हमारे भैया पूछ रहे थे, मैंने कहा अरे भैया जी इसको तो भाभी लोग पढ़ती हैं, भैया लोग पढ़ते हैं, बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, बच्चे कहाँ मोबाइल में इतना पढ़ते हैं, है ना। तो उनको भी थोड़ा समझ में आई बात ही हमारी। चलो ये हो गया, क्योंकि ये जो दर्द है ना, ये बीमारी जो है ना एक प्रकार से गुप्त रोग जैसी है कि भैया इतने बड़े हो गए, अब उम्र हो गई अठारह से लेके अट्ठाईस साल, अब इतनी छोटी छोटी भिन्न सवाल किससे पूछें, कहीं अपने बच्चे से ही पूछ लें, वो भी मजा लेगा, मम्मी पापा चाचा चाची को यही नहीं आता है। हाँ, तो बस उन्हीं का समाधान हम करते हैं गुप्त तरीके से कि कोई जान भी ना पाए और वो ऑनलाइन पढ़ भी ले मोबाइल में, कोई ये भी ना जाने क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं कि कॉमेडी देख रहे हैं। हो गया ये आपका, हो गया दोनों, मतलब एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन। अब अगला हम देखेंगे मल्टीपल, मतलब गुणा वाला देखेंगे। थर्ड टॉपिक देख लीजिए, अब मल्टीपल ऑफ फ्रैक्शन। थोड़ा वीडियो हो सकता बड़ा हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लास को पूरा देखना अगर मैथ सीखना है तो। देखो यहाँ पे समझो, थोड़ा सा फंडा समझो, ये बिल्कुल आसान है, इसमें कोई कंडीशन नहीं, नो टर्म एंड कंडीशन, जैसे मिले वैसे। देखो जैसे एक बटा तीन और ये दो बटा तीन। अब कहोगे इसमें हर बराबर है तो क्या होगा, हर नहीं बराबर है तो क्या होगा। बच्चा इसमें कुछ भी हो सब चलता है, ठीक है, हर बराबर हो या ना बराबर हो सब रूल एक ही होता दोनों में, दोनों में एक ही रूल होता है, बफर सिस्टम होता है यहाँ पर, समझ रहे हो ना। बफर सिस्टम का मतलब समझ रहे हो। पहले होता था ना, जो भक्त लोग होते थे, पुजारी लोग, जब हम लोग कहीं निमंत्रण जाते थे, कहीं कोई प्रोग्राम होता था, तो वो लोग अलग खाना खाते थे, मतलब कपड़ा उपड़ा निकाल के, जूता चप्पल निकाल के अच्छे से, और नॉर्मल लोग अलग खाते थे। अब क्या होता है पता है आपको, भक्त लोग तो वैसे बहुत कम ही मिलते हैं उस तरह से, बाकी सब लोग बफर सिस्टम में अपने लेते हैं अपने खाते हैं। तो बस वही हाल इसमें भी होती है। कुछ ऐसे देखो, समझने की कोशिश करो कैसे। देखो इनमें हर बराबर है, इनमें देखो, इनमें क्या है, इनमें हर बराबर नहीं है। तरीका दोनों में एक ही होगा, जबकि जोड़ने घटाने में थोड़ा अलग अलग होता है। ऊपर ऊपर का मल्टीपल, नीचे नीचे का, दो का एक में दो और तीन का तीन में नौ, ठीक। इसी तरीके से अगर हम इसमें देखें, इसमें हर बराबर नहीं है, इसमें सात है, इसमें आठ है, इसमें तीन था, तीन था, बराबर था। इसमें भी वही फंडा होगा, तीन पच्चीस पंद्रह और ये सात अठे छप्पन या आठ सते छप्पन। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ समझने वाली और भी चीज़ें हैं, कभी-कभी ये थोड़ा डिफिकल्ट हो जाते हैं अगर थोड़ा सा चूक गए तो। वो क्या है वो भी मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देख लो, वो भी समझ लो। मैं बार बार बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, क्लास को पूरा देखना अगर गणित सीखना है। अगर आज तुम ये क्लास छोड़ के चले गए तो तुमको दुनिया का कोई मैथ सिखा ही नहीं सकता है, क्योंकि हमारी भरपूर इतनी कोशिश है ना, दिल जान से सिखा रहा हूँ कि तुमको आने लगे। देखो मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि जाओ नहीं, जाओगे तो कुछ पाओगे नहीं, समझ रहे हो ना। अब इसमें मैं क्या बताने वाला था अगला, जो वो चीज़ समझो, दोनों तरफ बताऊंगा। जैसे अगर ऐसे है, ये ट्वेल्व है मतलब फोर्टीन है, और यहाँ पर क्या है बच्चा टेन है, और यहाँ पर एक है मान लो फिफ्टीन है, और यहाँ पर फाइव है। अगर इनको तुमको गुणा करने कहेंगे तो कहोगे हमें तो चौदह पंद्रह पहाड़ नहीं आता है, अब तो बड़ी मुसीबत खड़ा कर दी है। कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान है, इसमें हमें चौदह पंद्रह पहाड़ा पढ़ना ही नहीं है, लेकिन जब नहीं पढ़ोगे, जब तुमको पता रहेगा तब ना। देखो यहाँ पे समझो कैसे, इनको आपको दो से सिंप्लीफाई कर देना, नीचे ऊपर की गिनती आपस में कट रही है, किससे कटेंगी इसके लिए मैंने सिंप्लीफिकेशन आप फ्रैक्शन पढ़ाया है, डिस्क्रिप्शन में हो सकता लिंक दी गई हो, पांचवा या छठवां पार्ट में पढ़ाया हूँ, देख लेना। तो ये दो से कटेंगे बच्चा, तो दो सते चौदह और ये दो पंचे दस, यानी फाइनल में एक भिन्न बन जाएगी सात बटा पाँच। ये भी कटेगा पाँच तीन पंद्रह, यानी तीन बटा एक आएगा। अब बात समझ में आई, हमें तो चौदह पंद्रह का पहाड़ा नहीं पढ़ना बच्चा, हमें तो सात का पहाड़ा और तीन का पहाड़ा पढ़ना है। अब तीन का तो हमको आता ही है, है ना। ये देखो तीन सते इक्कीस और ये पाँच एकम पाँच हो गया ना। ये किस प्रकार की भिन्न है कमेंट करके जरूर बताना। मैंने पांचवी क्लास में पढ़ाया, मतलब पांचवें पार्ट में जो सीरीज चल रही है, मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी, इसका नाम है मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी अस्सी की स्पीड में बिना पेट्रोल डीजल के, क्योंकि पेट्रोल डीजल आजकल बहुत महंगा हो रहा है, इसलिए वो ऐसे दौड़ेगी। देखो कैसे, ये मैंने पढ़ाया था, ये बताना कौन सी भिन्न है, ये अनुचित भिन्न है, उचित भिन्न है, सम भिन्न है, विषम भिन्न है, मिश्र भिन्न है, कौन सी भिन्न है, कमेंट करके जरूर बताना। चलो ये हो गया, ये तो एक तरीका हो गया। एक और देख लो भैया, यहाँ पे समझो, यहाँ पे और समझो कहानी क्या क्या हो रही, कहाँ कहाँ जा रहे हैं। देखो ये ऐसे है, हाँ, और ये ऐसे है। अब इसमें तुम कहोगे गुरुजी ये तो कटे नहीं रहा नीचे ऊपर, कटनो कोशिश कर ले, रात दिन खोपड़ी पटक डालो, नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा।
तो इसमें क्या होगा, ये आपस में नहीं कटेगा, लेकिन ये पड़ोसी से इसकी बन रही सेटिंग, तो क्या होगा, पड़ोसी से भी बन जाएगा। आजकल तो हाई कोर्ट ने भी मान्यता दे दिया, सुप्रीम कोर्ट में आपने सुना होगा, है ना। जो समझदार हैं वो लोग जानते हैं कि अगर अपने घर में नहीं बन रही तो पड़ोसी वाले से भी बन सकती है। कैसे देखो, ये कट सकता है सात चौक अट्ठाईस, सात एकम सात, कट रहा है ना। ये मल्टीपल में होता है, सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल में होता है, मतलब गुणा में होता है। नीचे ऊपर से नहीं कट रहा तो ये बगल बगल से कट सकता है, मतलब, लेकिन एक नीचे से एक ऊपर से होना चाहिए, समझ रहे हो ना, क्योंकि ये क्लास कुछ बच्चे भी देखते हैं इसलिए थोड़ा और ज़्यादा नहीं बोलते हैं, आप लोग समझ गए। अब देखो पंद्रह कम पंद्रह और पंद्रह तीन पैंतालीस, कितना हुआ, छोटा हो गया ना। अब ये कितना आ गया, फोर अपान वन और ये थ्री अपान वन। फाइनल में मल्टीपल कर लो, ट्वेल्व आ गया। दोनों में अंतर है कि नहीं बताओ, इसमें और इसमें अंतर है ना। लेकिन अगर उसी रूल पे चलोगे लकीर का फकीर वाले कि भैया हमें गुणा करना ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे, तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि बहुत बड़ा बन जाएगा। पैंतालीस का गुणा अट्ठाईस में करोगे तब तक बुढ़ा जाओगे, मतलब टाइम लगेगा ना। तो ये होता है आपका तीनों स्टेप हो गया। अब एक बच रहा है लास्ट, डिवीजन ऑफ फ्रैक्शन। इसको तभी बताऊंगा जब सभी छात्र जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हाँ, इस सेशन को लाइक जरूर करेंगे। जल्दी करिए, बिल्कुल भी देर मत करिए। पूरी भरपूर कोशिश कर रहे हैं आपके लिए कि आपको मैथमेटिक्स अच्छे से आ जाए और आसान भाषा में आप सीख जाओ, ठीक है। इस वीडियो को अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना होगा, हर एक साथी को शेयर करना होगा और सथनी को भी शेयर कर देना, छोड़ना नहीं। चलो, आना चाहिए सबको, पढ़ाई लिखाई आनी चाहिए। चलो अब देखो, डिवीजन मतलब भाग। अब भिन्नों का भाग कैसे करोगे इसको भी समझो, समझने की कोशिश करो पूरा भरपूर। यार देखो, लाइव में पढ़ाने में मन नहीं लगता है क्योंकि दिमाग बंटा रहता है। जो लोग डंडा करते हैं लाइव नहीं चल रही, लाइव नहीं चल रही, लाइव में तुम्हारा नुकसान होता है। मेरा क्या, मैं तो बोलता रहता हूँ, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, मैं तो वहाँ भी बड़बड़ाता रहता हूँ। लाइव में दिमाग दो तरफ रहता है, कमेंट क्या आ रहा है, कितने बच्चे जुड़ रहे हैं, कितने बच्चे कम हो गए। और वीडियो रिकॉर्डिंग में क्या होता है, कोई टेंशन नहीं, मुझे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है, मैं हूँ और कैमरा है बस। हाँ, तो इसलिए लाइव से बेहतर पढ़ाई वीडियो में होती है। अब डिवीजन ऑफ फ्रैक्शन क्या होता है, देखो इसमें क्या होता भैया, इसमें चाहे हर बराबर हो या ना बराबर हो, इसकी कोई कंडीशन नहीं होती है, बस आपको गुणा आना चाहिए भिन्न का बस, और वो मैंने पहले बता दिया। तो ये हो गया तीन, चौथा पे आओ, तीन बटा सात डिवाइड बाई चार बटा पाँच। इसका सिंपल सा रूल है कि पहली फ्रैक्शन को वैसे लिख लोगे हूबहू जैसे भी है, वो थोड़ी मोटी जरूर हो गई। अब भाग का चिन्ह था, क्या होगा, गुणा लग जाएगा, ये पलट जाता है बस, ये पलटी मार जाता है, बिल्कुल नेता की तरह। जैसे नेता लोग क्या कहते हैं चुनाव के समय में, मैं यहाँ बोलूँगा थोड़ा राजनीति वाली बात कहोगी हो जाएगी, हाँ चुनाव के टाइम पे नौकरी मिलेगी, गांव का विकास होगा, देश का विकास होगा, महंगाई घटेगी, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। और चुनाव हो जाने के बाद पंद्रह मिलियन ट्वीट किया था स्टूडेंट ने, अभी आपने देखा होगा पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को रोजगार के लिए कोई सरकारी बयान नहीं आया। सब सो रहे हैं, अभी तीन साल का टाइम है, दो हज़ार चौबीस में फिर से आ जाएंगे, युवाओं की बात करेंगे, अभी नहीं। देखो ये पाँच बटा चार हो जाएगा, कैसे पलट गया ये भैया। यहाँ पे क्या था, फोर ऊपर था, फाइव नीचे था, अब फाइव ऊपर फोर नीचे, समझ रहे हो ना? मतलब पहले मुंह आगे करके चलते थे, फिर बाद में, समझ रहे हो। चलो अब ये गुणा हो गया, गुणा का नियम आप लोग जानते हो, तीन पचे पंद्रह, सात चौक अट्ठाईस, ये पंद्रह बटा अट्ठाईस। लिख लो जल्दी से, कुछ लोग सोचते हैं बहुत बोलते रहते हैं, बोलते इसलिए रहते हैं कि तुम एक घंटा पढ़ लेते हो, तुमको पता नहीं चला पढ़ रहे हो क्या कर रहे हो। बाकी वैसे लेकर रगड़ते रहेंगे ना तो भाग जाओगे, कहोगे हैं ये पता नहीं क्या हो रहा है, मज़ा नहीं आ रही। मज़ा भी आनी चाहिए और पढ़ाई भी होनी चाहिए। लिख लो इसको, समझ में आ गया ना। ये था भिन्न आपका फ्रैक्शन। वीडियो मुझे लग रहा है काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन मुझे बताना तो पूरा है। तो इसमें हर चाहे जैसे भी हो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे हो जाता है। इतना हो गया। इसी तरह का एक सवाल और भी इधर साइड में बता देता हूँ, इसको भी देख लो ध्यान से, ईमानदारी से देख लो, प्यार से देख लो। ये कैसे है, देखिए यहाँ पर ये है, जैसे मान लो पंद्रह बटा कितना लिखते हैं दस, ठीक, और ये डिवाइड बाई यहाँ पे समझो तीस बटा मान लो बीस। इनको हल करना और भी आसान है। इनको पंद्रह बटा दस ऐसे ही लिखेंगे, इनको पहले मत काटो पीटो कुछ मत करो, गुणा लगा दो भाई की जगह, ये पलट गए ना, पलट गए ना, इसमें वही गुणा वाला नियम लगेगा, पड़ोसी से इनकी सेटिंग हो जाएगी, ये कट जाएंगे, पंद्रह दूना तीस, समझ गए ना। ये क्या होगा, दस एक कम दस, दस दूना बीस, क्या बचा यहाँ पे एक बचा, यहाँ पे एक बचा। एक नई भिन्न बनाए तो one upon one into two upon two बनेगी, चूंकि नीचे भी टू ऊपर भी टू, ये फिर आपस में कट मर जाएंगे, फाइनल में एक आएगा, कितना आएगा वन ना। ये इंग्लिश वाला नहीं समझ में आ रहा तो मैं हिंदी में बता रहा हूँ। इसका मतलब है कि तीन पदों की भिन्नों का जोड़ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चंस इधर साइड हैं, देखो एकदम छोटा छोटा हम लोग आपको सिखाने की भरपूर कोशिश करेंगे। ये देखिए पिछली क्लास में आपने टू पद देखे थे ना, जब एक बटा दो को एक बटा तीन में जोड़ दें। ये कैमरा भैया बड़ा अजीब टाइप का है, ये हमारा चेहरा पहचानने लगा थोबड़ा बस, बाकी और कुछ नहीं। इसके साथ ये मुसीबत है ना कि मैं अगर इधर देखूंगा तो लाइट बढ़ जाएगी, मैं मुंह उधर कर लूँगा तो लाइट कम हो जाएगी, ये मेरा चेहरा ही देखता है बस। और अगर मैंने लाइट बढ़ाया पहले से कैमरे में तो फिर ये बोर्ड एकदम वाइट हो जाएगा, कुछ तुमको दिखेगा ही नहीं, इसलिए मैंने लाइट नहीं बढ़ाया। देखो समझो इनको कैसे ऐड करते हैं, ज़रा समझने की कोशिश करना प्रिय मित्रों। सबसे पहला मेथड मैंने आपको कल बताया था, एलसीएम लेना है या फिर आपको क्रॉस मल्टीपल करना है। तो भैया क्या करना, हमें एलसीएम ले लेना है। दो और चार का एलसीएम हमें पता है चार होगा और तीन का गुणा करोगे बारह हो जाएगा। अगर हम बोलें आपसे कि फाइनल में आप दो तीन और फोर का एलसीएम ले लो इकट्ठे, तो दो एक कम दो, दो दूना चार, फिर दो दूना चार तीन बारह, फाइनल में ट्वेल्व ही आएगा ना, बारह आएगा। तो इनका एलसीएम कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व मैंने लिख दिया।
अब बारह में तीन का भाग करोगे कितना आएगा, अब जरा करके देखो, चार आएगा ना। चार का एक में गुणा करो कितना हो जाएगा, ये चार और प्लस, कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगी जिनको एलसीएम नहीं आता, ये देखो दो एक कम दो, ये तीन, दो दूना चार, ये लो ये लो, खुश, बस कट गया ना। दो दूना चार तीन बारह ही तो हुआ, दो दूना चार तीन बारह ना। अब देखो दो से भाग करोगे बारह में कितना आएगा, छः आएगा। छः का एक में गुणा करोगे छः हो जाएगा। अभी नहीं समझ में आ रहा बिल्कुल जाना मत, मैं अभी और अच्छे से क्लियर करूंगा, टेंशन मत लेना, बस क्लास को पूरा देखना। आगे समझिए, भरपूर कोशिश करना समझने की। देखिए इधर कैसे, वो भी बताऊंगा कैसे। चार का भाग करेंगे एलसीएम में तीन आएगा, अरे ऐसे आएगा, ये लो, ये चार का भाग करोगे फोर थ्री जा ट्वेल्व होता बच्चा, होता है ना, जीरो आ जाएगा, कट जाएगा, खत्म हो जाएगा ना। हाँ ये ए इसमें अर्जन कर रहा है, इसको लो मिटा दिया, ये लो, ठीक। अरे बारह से बारह घटाओगे जीरो आएगा, खत्म। भागफल तीन आया ना, जो तीन आया ना उसको पकड़ो रहो, कस के पकड़े रहो, और ला के इसमें गुणा कर दो इसकी चुरकी पे जो बैठा वन में, तो तीन एक कम तीन होगा, थ्री वन जा थ्री होता है, ये हो गया थ्री। सबको जोड़ दो ऊपर ऊपर का, छः चार दस तीन तेरह, फाइनल में ये थर्टीन अपॉइंट ट्वेल्व आएगा। कितना आएगा, तेरह बटा बारह आएगा। बात समझ में आई, लिख लीजिए। देखिए मैं एक बार फिर से बता दूं, सबसे पहले हमें दी गई भिन्नों के हर का यानी कि न्यूमरेटर का जो अपोजिट है डेनोमिनेटर, डेनोमिनेटर का एलसीएम करना है। हमने थ्री टू और फोर का एलसीएम लिया, हमें ट्वेल्व मिला। LCM means least common multiple नहीं आता तो क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करिएगा, बता देंगे, ऊपर नंबर दिया उस पर संपर्क करिएगा, मिल जाएगा। चलिए उसके बाद क्या किया भाई, उसके बाद बस सिंपल सी बात है, एक एक भिन्न तीन भिन्न दी गई है, इनके हर से क्या करेंगे, भाग करेंगे किसमें, एलसीएम में, और जो आएगा उससे क्या करेंगे, अंश में गुणा कर देंगे। तो हमने तीन से ट्वेल्व में भाग किया, तीन से ट्वेल्व में भाग किया चार आया, चार का एक में गुणा किया चार हो गया। उसी तरह से यहाँ दो से भाग किया बारह में छः आया, छः का एक में गुणा किया छः हो गया, चार से भाग किया बारह में तीन आया, तीन का एक में गुणा किया तीन हो गया, जोड़ दिया, हो गया काम खत्म। इसको लिख लीजिए। चलिए अगला सवाल आपके सामने आता है, जरा ध्यान से देखना, बिल्कुल जाना नहीं कहीं भी, ईमानदारी से देखना। चलो इस तरह से हमारी कोशिश होगी कि आपको जोड़ घटाना गुणा और भाग सब कुछ बता दें। हाँ तो एक और देख लेते हैं फटाफट, क्योंकि टाइम बहुत कम है, दस मिनट के अंदर पूरा कर देना है, नहीं तो बड़ी आफत बन जाती है हमारे लिए स्पेशल रूप से। चलो इनका एलसीएम ले लो भाई, दो तीन और सात का एलसीएम लेना आपको आता है, दो तीन और सात का, दो तीन छः सत्ते बयालीस होगा, लेकिन गुणा मत करना, हर जगह गुणा करने से एलसीएम नहीं आता, कहीं कहीं संयोग बनता है, कैसे बनता है, कब बनता है, वो मैंने बता दिया पिछली क्लास में। डिस्क्रिप्शन में देखिए लिंक दी गई होगी, आप पिछली क्लास को देख लीजिए, पीछे की सात क्लास हैं, अगर उन सातों को देखोगे तो आठवीं बेहतर समझ में आएगी। ठीक है, नहीं मिलती है लिंक तो संपर्क करना। चलो एलसीएम 42 आया, 42 में दो से भाग करोगे इक्कीस आएगा। अरे ऐसे भाग करना है बच्चा, ये ये दो से भाग करना, दो दूना चार घट गया जीरो, दो दो एक कम दो, कितना आया इक्कीस आया ना। इक्कीस पकड़ लो, कस के पकड़ लो और ला के ऊपर गुणा कर दो तीन में। इक्कीस का तीन में गुणा करना है, यहीं कर लो ना चुपके से, ये तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, तिरसठ आया। कितना आया तिरसठ। किससे भाग किया था दो से, कितना आया था इक्कीस, इक्कीस का तीन में गुणा किया तिरसठ, ठीक, ये हो गया तिरसठ। बीच में प्लस था, प्लस तीन से भाग करो किसमें, इक्कीस में नहीं बयालीस में करो, चौदह तीन बयालीस होता है ना। तीन से भाग करेंगे जब हम बयालीस में तो चौदह आएगा, चौदह का एक में गुणा करोगे बच्चा चौदह हो जाएगा। क्यों आएगा चौदह, क्यों आएगा, क्योंकि चौदह तीन बयालीस होता है, ठीक। उसी तरह से सात से भाग करेंगे फोर्टी टू में, मीन्स बयालीस में, तो छः आएगा, छः का चार में गुणा करोगे छः चौका चौबीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, सात छः बयालीस, छः चौक चौबीस, ठीक। ऊपर ऊपर का सबको जोड़ लीजिए बच्चा, चार ये चार आठ तीन ग्यारह, हासिल आया एक, कितना आया एक, हासिल एक किसमें जोड़ा तीन एक चार छः दस, एक सौ एक बटा बयालीस। आप लोग कमेंट करके ये बताना कि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, like fraction, unlike fraction, mixed fraction और इक्वालियंट फ्रैक्शन, ये किस प्रकार के भिन्न है। इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में मैं बताता हूँ। हमारी भरपूर कोशिश होती है कि वो बच्चे, वो गार्जियन, वो भैया भाभी अंकल आंटी जो हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं, जैसे जो तमिलनाडु वगैरह से हैं या फिर मराठी लैंग्वेज वगैरह बोलते हैं, महाराष्ट्र से हैं या उड़ीसा से, बहुत जगह से ऐसे स्टूडेंट हमारे हैं जो हिंदी में कम अच्छे से समझ पाते हैं, उनके लिए इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश में हम कोशिश कर रहे हैं। वैसे मुझे इंग्लिश नहीं आती लेकिन फिर भी आपको सिखा रहे हैं कि इंग्लिश में आप मैथ सीख जाएँ, ठीक है, क्योंकि मैं आपको इंग्लिश नहीं मैथ सिखा रहा हूँ। हाँ, बाकी इंग्लिश भी हम सीख रहे हैं, जल्दी ही आपको इंग्लिश की भी क्लास देंगे, टेंशन मत लेना। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, समझ रहे हो ना। चलिए फिर लिख लिए। अब आपका ये फर्स्ट टर्म पूरा हो चुका है, यानी कि एडिशन आप लोग कर चुके हो। इसी तरह से सेम टू सेम हम लोग चलेंगे सब्सट्रैक्शन में। चूँकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है तो हमारी कोशिश है कि चीज़ें समझ में भी आ जाएं और कम समय में भी हो जाए। कमेंट के चक्कर में ना पड़ो बच्चे, जो लोग कमेंट के पीछे पड़े हैं, पढ़ाई कर लो, काम अच्छा करोगे नाम होगा। देखिए तीन बटा पाँच माइनस, ध्यान से देखो, एक बटा सात, हाँ, माइनस आठ बटा तीन। चलिए इनको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सबसे पहले एलसीएम लेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस तिहैया, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन त्रिका नौ, एक दस, एक सौ पाँच। एक सौ पाँच क्या हुआ, पाँच सात और तीन का एलसीएम हो गया। एलसीएम आप लोग ले लेना, लासा निकालना सबको आता है, नहीं आता तो बता देना, बता देंगे। चलो अब क्या करेंगे, एलसीएम ले लिया, पाँच का भाग करो इसमें, कितना आएगा बच्चा, जब पाँच का भाग एक सौ पाँच में करोगे इक्कीस आएगा, इक्कीस का तीन में गुणा करो, तीन एक कम तीन, आ, तीन दूना छः, माइनस सात से भाग करोगे जब एक सौ पाँच में तो पंद्रह आएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच ना, कितना आएगा पंद्रह ना, सात से भाग करोगे पंद्रह, पंद्रह का मैं गुणा कर लो, फिर माइनस तीन से भाग करो पैंतीस आएगा ना, पैंतीस आएगा, पैंतीस का आठ में गुणा करो, आठ पंचे चालीस हासिल चार, आठ पंचे चालीस हासिल चार, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, बड़ा खतरनाक बन गया, यानी दो सौ अस्सी बन गया। इनको जोड़ करके आपस में घटाना है, देखो क्या बनेगा। आ, समझने वाली चीज़ें हैं यहाँ पर, ज़रा ध्यान देना। कैसे, देखिए मैं आपको बताता हूँ, <clears throat> ध्यान देना, एक चीज़ समझना बच्चा, ये दोनों नहीं जुड़ेगा, ये माइनस है फिफ्टीन, ये माइनस है, ये दोनों जुड़ जाएंगे, तो ये बन जाएगा सिक्सटी थ्री माइनस दो सौ अस्सी में पंद्रह जोड़ो, अस्सी दस नब्बे पाँच पंचानबे, ये दो सौ पंचानवे बन जाएगा, और ये एक सौ पाँच। दो सौ पंचानवे से तिरसठ घटा दो, चूँकि उल्टा घटेगा सीधा घटेगा नहीं। ये लो, पाँच में से तीन गया दो, पाँच में से तीन गया दो, नौ में से छः गया तीन, दो सौ बत्तीस आया, क्यों सही है ना। दो सौ बत्तीस माइनस में आएगा, चूँकि माइनस वाली संख्या बड़ी है, और ये कैसे आता है वो चीज़ मैं आपको पहले बता चुका हूँ। कहीं भी अगर इस तरह सा मामला अटक जाता है तो जो गिनती बड़ी होती है चिन्ह हमेशा उसी का लगता है। जैसे एक एग्जाम्पल और देख लो, अगर हमने सात से दो घटाया तो पाँच आया, लेकिन कहीं दो से सात घटाओगे तब भी घटाओगे वैसे ही आएगा पाँच ही, लेकिन सात जो है वो क्या है, सात चूंकि संख्या बड़ी है दो से, और सात के पहले माइनस है, जिस संख्या के पहले जो चिन्ह होता है वही उसकी मतलब वास्तविक चिन्ह माना जाता है, ठीक है। तो सात के पहले माइनस है इसलिए सात क्या है माइनस में है। तो इस तरह से आपने क्या देखा, दो तीन पदों वाली भिन्नों का जोड़ना और घटाना, है ना। इस तरह से कुछ एग्जाम्पल लिख लीजिए फटाफट, जल्दी करिए, नोट करिए, देर मत करिए, टाइम नहीं है, आगे बढ़ते रहिए, सीखते रहिए। इनको नोट करिए, दस सेकंड का टाइम है आपके पास, मैंने चमक बढ़ा दिया पीछे होकर के भी, जल्दी करिए, दस सेकंड ओनली, दस सेकंड स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं सामने से हट चुका हूं जिससे आपको पूरा बोर्ड दिखे। ये होमवर्क है आपके लिए, क्वेश्चन अगर आप गिनोगे तो तीन तीन छः तीन नौ क्वेश्चन है आपके लिए, इनको जरूर करना, मैंने सब पढ़ाया है, इनको नोट कर लिए हो तो हम आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, अगर नहीं कर पाए तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके लिखिएगा जरूर। तो टुडेज टॉपिक है बोडमास रूल बेसिक। हाँ, इसमें बेसिक का मतलब ये है कि हम आज आपको जो क्वेश्चंस करवाएंगे उसमें केवल आधा बोडमास का रूल रहेगा, बस पूरा नहीं रहेगा। बोडमास के रूल की अगर बात करें तो इसमें देखिए क्या क्या होता है, ब्रैकेट्स होता है, ऑर्डर होता है, डिवीजन, मल्टीपल, एडिशन, सब्सट्रैक्शन। लेकिन आज हम जो क्वेश्चंस आपको करवाएंगे उसमें सिर्फ और सिर्फ यम यहाँ से शुरू होगा, डी से, मतलब डिवीजन होगा, मल्टीपल, एडिशन, सब्सट्रैक्शन होगा। ये बी और ओ मैं आज नहीं करवाऊंगा क्योंकि अगर सबको मिला देंगे तो क्वेश्चंस काफ़ी बड़े हो जाते हैं। जैसे एक मीडियम साइज का क्वेश्चन ये है, तो अगर डायरेक्ट हम इस पे जाएंगे तो आप लोग काफ़ी निराश हो जाओगे, क्योंकि गणित ऐसा सब्जेक्ट है जो नींद की दवा से ज़्यादा काम करता है। बहुत मस्त नींद आती मैथ पढ़ते समय। कब? जब हमें सवाल प्रश्न समझ में नहीं आते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन समझ में आते हैं ना, तो मैथमेटिक्स एक मोहब्बत की तरह काम करती है। आंखों में नींदे ना दिल में करार, फिर कहोगे मैथ भी क्या चीज़ें होती है यार, है ना। चलिए देखते हैं। तो मतलब कुल मिला के ये समझ लो, अगर आपको मैथ नहीं आएगी तब आपको नींद आएगी, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आएंगे तो आपको नींद नहीं आएगी। चलिए नींद ना आए यही कोशिश करते हैं। साथियों ये क्वेश्चन आप देख रहे हो, है ना, थोड़ा सा अलग है क्योंकि इसमें प्लस भी है और भाग का भी चिन्ह लगा है। हाँ, चिन्ह तो आप लोग को पहचान में आता है ना, ये भाग का चिन्ह है, ये जोड़ का है, ये घटाना का है, ये सब जानते हो, ये गुणा का चिन्ह है। नहीं जानते हो तो बता देंगे, कमेंट करना। आगे देखिए, इधर साइड में समझिए, प्यार से समझिए। अगर हम यहाँ पर ऐसे लिखें 144 और डिवाइड बाई 12, तो ये सीधा सीधा है कि 144 में 12 से भाग करना है। और भाग करना हमने आपको बहुत पहले पढ़ा दिया, बचपन में छोटे थे आप तभी, तो आपको पता है कि ये बारह एक कम बारह होता है, दो आता है चार, बारह दूना चौबीस, ये जीरो आ जाता है। यानी कि बच्चा आपको मालूम है जब भाग करोगे तो ट्वेल्व आ जाएगा भागफल, यानी फाइनल में ट्वेल्व आ गया। ये तो आप इतना बड़े प्यार से कर लोगे। अगर हम आपको यहाँ पर लेके आए सात प्लस नौ, तो नौ सात सोलह, आप इसको बड़े आराम से कर लोगे। ये सब बहुत ही अच्छे से और जल्दी जल्दी कर लोगे क्योंकि इसमें एक ही चिन्ह लगा हुआ है, है ना। जब मैं सामने से हट जाऊंगा तो थोड़ा सा लाइट जो है वो क्या होगी बच्चा, आ, कम हो जाएगी, सामने आ जाऊंगा तो बढ़ जाएगी, क्योंकि ये मेरा थोबड़ा पहचानता है कैमरा, बस मतलब किसी का फेस होता तो चटक हो जाती लाइट। ये हो गया। अगर मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया आपको फोर्टीन अपान टू ऐसे, तो आप इनको काटोगे तो सात आ जाएगा। ये सब बहुत फास्ट प्रोसेसिंग हो रही ना, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक ही टॉपिक बोले, एक ही पद है, ऐसे समझ लो, तो जल्दी हो रहा है। लेकिन बोर्ड मास रूल में क्या होता है ना, इसमें ढेर सारे जो ऑपरेशन हैं वो एक साथ करने होते हैं। ऑपरेशन का मतलब वो बायोलॉजी वाला चीड़ फाड़ नहीं, मैथमेटिकल ऑपरेशन भी होता है, ठीक है, जो मैं आपके सामने कर रहा हूँ, इसको देखिए समझिए। बोर्ड मास रूल के बारे में डिस्क्राइब तो हम थोड़ा बहुत कर चुके हैं, बाद में और भी करेंगे, आगे पढ़ते जाइए, समझते जाइए। हाँ, इनका आर्डर हमें समझना है। जैसे इसमें दो चिन्ह लगे हैं, एक भाग का एक प्लस का। एक क्वेश्चन अगर और ले लो बच्चा, आ, तो जैसे मान लो कि मैंने ले लिया वन सिक्स नाइन, इसमें डिवाइड बाई थर्टीन और माइनस का फाइव और प्लस का एट। आप ध्यान दो, ये ऊपर का क्वेश्चन तो छोड़ दो, इसको बाद में बताऊंगा, हमें जीरो से पढ़ना है ना, इसलिए यहाँ से चलेंगे। इसमें भाग का चिन्ह है प्लस का है, इसमें भाग का है प्लस का भी है लेकिन माइनस का भी है। अगर इनके दादा के पास चलें तो भैया इनके पास कुछ और भी हो जाता है, ये लो फाइव है, ये डिवाइड बाई फाइव और धन तीन। इसमें भाग का भी चिन्ह लगा है ये, और ये गुणा का भी लगा है बच्चा, जोड़ का घटाना का सब लगा है। इन सवालों में क्या डिफरेंस है, कुछ अंतर है ना। इनको हल करना सबसे आसान है क्योंकि दो ही चिन्ह है। इनको हल करना थोड़ा सा एक स्टेप आगे हार्ड है, और इनको हल करना तीनों दोनों से ज़्यादा हार्ड है। बात समझ में आया ना? It's gonna be hard but hard does not means impossible. ये कठिन हो सकता है लेकिन कठिन का मतलब ये असंभव नहीं है, संभव है, आप कर सकते हो। चलिए एक एक को हम इधर लाके निपटाते हैं बगल में। मार्कर सही चल रहा है, पेन सही चल रही ना? आ, थोड़ी थोड़ी जगह में हम काम पूरा कर लेते हैं। ये मैंने बना दिया है, पता नहीं क्या बन गया, जो भी बना है। ये क्वेश्चन यहाँ हल करेंगे। देखिए बच्चा, बोर्डमास रूल में आ जाओ, बी और ओ को छोड़ दो, डी से चलो। सबसे पहले डी करेंगे, जैसे सीरियल से लिखा है। डी के बाद यम आता है, फिर ए आता है, फिर एस आता है। डी का मतलब डिवीजन, डिवीजन मतलब भाग, जिसमें भाग का चिन्ह लगा सबसे पहले उसको हल करेंगे, फिर गुणा वाला हल करेंगे, फिर जोड़ वाला और फिर उसके बाद घटाना वाला। तो चलिए हम ट्राई करके देखते हैं कैसे क्या होता है। आ, ध्यान देना भाई, बिल्कुल बहुत ही प्यार से देखना, हाँ देखना मगर प्यार से, बहुत ज़्यादा भी प्यार से मत देखना कि मन ही ना लगे पढ़ाई में, लेकिन हाँ कुछ थोड़ा बहुत। देखो twelve divide by four plus three, सबसे पहले डिवीजन का चिन्ह आता है, यानी हमें बारह में चार से भाग करना है बच्चा, तो भाग हम सभी करना जानते हैं, भाग कर लो तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री आएगा, यानी जितना मैंने अंडरलाइन किया इसकी जगह पे क्या हो जाएगा थ्री, बाकी का प्लस ऐसे लिख देंगे और ये थ्री ऐसे हो जाएगा, दोनों जुड़ के छः हो जाएगा। इस तरह से ये फाइनल हो गया। देख लो इनका भी रहा नहीं जा रहा है, काहे को भाई, हाँ ठीक है, इतने में कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझिए ये आप कर लिए। इस तरह से अगर हम दूसरा वाला क्वेश्चन इसी मिला के हल करें तो ये तो थोड़ा सा जगह कम थी इसलिए मैंने ये खाना बना के इसमें हल करने के लिए ट्राई किया, बाकी ये ज़रूरी नहीं कि आप भी ऐसे कॉपी में गोचा पोचा करके तब हल करो, सीधा सीधा भी कर सकते हो। ये क्वेश्चन है one six nine divide by one three thirteen minus का फाइव प्लस का एट। देखो बच्चा, यहाँ पे सबसे पहले डिवीजन होता है, क्योंकि हम बी और ओ छोड़ दिए हैं, ये दोनों अगले स्टेप में करेंगे, ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो सबसे पहले भाग करेंगे। भाग का मतलब तेरह से एक सौ उनहत्तर में भाग करना है। हमें पता है कि जो थर्टीन है उसका स्क्वायर यानी वर्ग एक सौ उनहत्तर होता है, तो यहाँ पे फाइनल में थर्टीन आ जाएगा। जितना मैंने अंडरलाइन किया था उसकी जगह पे सिर्फ थर्टीन आ गया। माइनस का चिन्ह यहाँ पर था वैसे लिख दिया, फाइव और एट, जो भी ये पूरी कहानी वैसे लिख देंगे, बाकी बात की।
अब दूसरे स्टेप में बच्चा आता है यम मतलब मल्टीपल गुणा। इसमें संयोगवश कहीं गुणा का कोई चिन्ह है ही नहीं। तो भैया हो, अगर मोनू कुमार सबसे पहले सीट पे बैठ रहे हैं हर दिन स्कूल में, उसके पीछे सोनू बैठ रहे हैं, गौरव बैठ रहे हैं, तो अगर मोनू स्कूल नहीं आए तो क्या उनकी दादा की सीट है खाली नहीं रहेगी ना, मतलब उस पर कोई ना कोई बैठ जाएगा ना। तो वैसे क्या है भैया, यम मीन्स मोनू मान लो ये आए नहीं, ये एबसेंट हो गए, तो ये आशीष कुमार बैठ जाएंगे उस पर ऐसे। मतलब कहने का ये समझो कि अगर गुणा का चिन्ह नहीं है तो उसके आगे वाला स्टेप पे चले जाओगे, जोड़ पे। अब जोड़ना करोगे, जोड़ने में क्या करोगे, यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है, वो क्या है जरा ध्यान से देखना, चाहे थोड़ा सा ही देखना बच्चा। ये प्लस आठ है और ये माइनस का पाँच है, ये तेरह है ना, प्लस प्लस वाली संख्या जुड़ेगी। कहोगे प्लस कौन, तेरह के पहले कोई चिन्ह नहीं है ना थर्टीन के, तो थर्टीन क्या है, प्लस है। फाइव क्या है, माइनस है, इसके पहले जो चिन्ह होता है वही माना जाता है। अगर बोले फाइव निगेटिव है या पॉजिटिव है, फाइव निगेटिव है क्योंकि इसके पहले माइनस है, एट के पहले प्लस है। तो हम जोड़ेंगे तो तेरह में आठ जोड़ेंगे, तेरह सात बीस होगा, बीस एक इक्कीस, इक्कीस माइनस पाँच, ये कहानी बनेगी। जोड़ने का मतलब ये नहीं कि तुम पाँच में आठ जोड़ के तेरह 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 माइनस तेरह कर लोगे जीरो आ जाएगा ना, गलत हो जाएगा। ये फाइव में एट नहीं जुड़ेगा, ये प्लस माइनस दोनों अलग अलग चिन्ह हैं। जुड़ते कब हैं, लोगों में दोस्ती कब होती है, जब हाव भाव मिलता है तो होती है। आजकल तो लोग चेहरा देख के, खूबसूरती देख के कर लेते हैं, वो अलग बात है, उसे दोस्ती नहीं कहते हैं। समझ रहे हो ना, कुछ मेल जोल होना चाहिए। तो इसको घटाओगे तो कितना आएगा भाई, इक्कीस से घटा लो यार, अगर बीस से पाँच घटाते तो पंद्रह आता है, इक्कीस से घटा रहे हो तो सोलह आएगा, बस हो गया ना। ये समझ में आया ना, ये होता बोडमास रूल का बेसिक कंसेप्ट। आगे बढ़ते रहिए, चलिए इसको मिटा देते हैं, अगले पे चलते हैं। बहुत कम टाइम बचा है चूँकि बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है, इस वजह से हम बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो यहाँ पे नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ हमारी भरपूर कोशिश होगी कि आपको बेहतरीन से बेहतरीन मिल सके। हाँ चलिए देखिए, समझिए अगला, अगला में भी ऐसे ही कर लेंगे भाई। ये फोर इंटू सिक्स और माइनस का फाइव और डिवाइड बाई फाइव और प्लस का थ्री, है ना, कितना मज़ेदार है ना बच्चा। सबसे पहले भाग करोगे, एक बात ध्यान रहे, ये भाग का चिन्ह चाहे जहाँ रहे हम इसको खोज लेंगे बत्ती लेकर के। ये नहीं जरूरी कि इसमें सब में भाग सबसे पहले था इसलिए भाग करते थे, नहीं, ऐसा कोई मतलब नहीं है। इसमें भाग का चिन्ह बाद में है तो हम क्या करेंगे, वहीं जा करके काम शुरू करेंगे। पहले इनको ऐसे ही लिख देंगे, ये, ये इनमें कोई प्रकार का बदलाव नहीं करेंगे। ये नहीं जरूरी था कि यहाँ पे सबसे पहले होता था इसलिए ऐसा करते थे, नहीं, ठीक है। अब क्या करोगे, कर लो फिर, चलो भाग कर लो, फाइव का फाइव में भाग कर लो, फाइव का फाइव में भाग कर लो, बहुत ही आसान है बच्चा, वन आ जाएगा और प्लस का थ्री, गुणा का मतलब चार छंग चौबीस माइनस वन प्लस तीन, जोड़ने वाला काम करेंगे, वन माइनस है या प्लस है, जुड़ेगा नहीं, ये इसमें जुड़ेगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा भाई, ट्वेंटी फोर में थ्री ऐड करोगे ट्वेंटी सेवन, फाइनल में ट्वेंटी सिक्स। इस तरह के और भी क्वेश्चंस बना करके आप लोग करेंगे, और अगर कोई भी डाउट होता है तो इसी वीडियो में आकर के कमेंट करना।
कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो ज़िंदगी का सार बाकी है।
यहाँ से चले थे एक नई मंजिल के लिए, यहाँ से चले थे एक नई मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना है मेरे यार, अभी तो पूरी किताब बाकी है। नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने परिवार PVR Study में। आपको पता है कि इस समय हम क्या पढ़ रहे हैं, कक्षा की तो बात नहीं करेंगे, BASIC MATHS पढ़ रहे थे, सभी कक्षा के लिए, सभी बच्चों के लिए है। तो सभी आगे उम्मीद करते हैं कि सब कुछ अच्छा होगा। आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग बिना रुके, बिना टाइम गंवाए। पार्ट टेन है आपका, सीरीज चल रही थी कि मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी। जी हाँ बिल्कुल दौड़ेगी, सिर्फ दौड़ेगी ही नहीं, सरपट दौड़ेगी। क्लास को पूरा एंड तक देखना, अगर मैथ सीखना है तो बीच में छोड़ के मत जाना, अगर जाना है तो अभी तुरंत चले जाओ, फालतू का डिस्टर्ब नहीं करना भाई, ठीक है। चलिए, पिछली क्लास में हम लोगों ने नाइन में पढ़ा था बोर्ड मास का रूल, और उसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि एकदम शुरू किया था बोर्ड मास रूल, लेकिन आज हम शुरू नहीं करेंगे, आज खत्म करेंगे। आज क्वेश्चन का लेवल उससे थोड़ा ऊपर है। अगर आपने नाइन पार्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, ऊपर आई बटन में आप उसे देख लेना, नहीं तो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है उस पर संपर्क करना, आपको मिलेगा। चलिए तो साथियों, जैसा कि एक बार हम पहले से पढ़ चुके हैं बोर्ड मास रूल, ये ऐसे ही इसकी स्पेलिंग होती है और यहाँ पर इसका हर एक लेटर का अलग-अलग मतलब होता है, जो कि मैं लिख के तो नहीं बताऊंगा, हाँ लेकिन मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ। देखो, बी मतलब होता है ब्रेकट, वो मतलब ऑर्डर, या कुछ लोग अदर भी बोलते हैं, जैसे आ, ओ का कंफ्यूजन करता है, जैसे कोई अंडर रूट में है मान लो कोई नंबर या कुछ भी, आ, या मान लो स्क्वायर में है, हाँ, या साइन कास है, मतलब ये जोड़ घटाना गुणा भाग के अलावा कुछ भी अगर अन्य टर्म दिए गए हैं तो उन्हीं को ऑर्डर या फिर अदर में लेते हैं। अब बी का मतलब ब्रेकट आप जान ही रहे हो, ये ब्रेकट चार प्रकार के होते हैं, छोटा बड़का हो गया, मझला हो गया, छोटा हो गया। ये इसका मतलब क्या है, ये सीरियल से हल किए जाते हैं अगर ये क्वेश्चन में ये सारे टर्म्स आते हैं। चूंकि जो बोर्ड मास के क्वेश्चन होते हैं उसमें ढेर सारे हमें आ, मतलब आ, एक प्रकार से बात करें तो कैलकुलेशन एक साथ करने होते हैं। जैसे देखो यहाँ पे भाग भी करना है, आ, घटाना भी है, जोड़ना भी है, सब एक साथ होता है। तो इसमें एक सीक्वेंस बाय सीक्वेंस किया जाता है रूल के अकॉर्डिंग, कि सबसे पहले ब्रेकट हल करोगे, उसके बाद आप अदर जो भी इसमें दिए गए हैं टर्म्स उनको पकड़ोगे, और फिर डिवीजन यानी भाग करोगे, multiple addition and subtraction serial से करते हैं। चलिए, पिछली क्लास अगर आपने देखा तो आप समझ गए होंगे। तो भैया यहाँ पर जो सिचुएशन दिख रही है उसके अकॉर्डिंग ये है कि इसमें ब्रेकट तो है, दूसरा बात अगर बात करें अदर वाला, तो अदर का इसमें कुछ नहीं है, ना तो कहीं स्क्वायर है, ना कहीं वर्गमूल है, ना कहीं साइन कास्ट है, कहीं कुछ भी नहीं है, यानी ओ वाला तो कुछ है नहीं। डिवीजन की बात करें तो इसमें डिवीजन वाले पद भी दिए गए हैं। तो ठीक है, हम ब्रेकट से शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर ब्रेकट दिया होता है तो हम सबसे छोटा कोष्ठक पहले हल करते हैं। तो सबसे छोटा कोष्ठक तक हम पहुंचेंगे, उसके पहले जो जैसे लिखा है उसको वैसे ही लिख देंगे। ये देखो यहाँ तक मैंने वैसे उतार लिया जैसे लिखा था। इसमें किसी को कोई समस्या होगी तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। अब चलो आगे बढ़ते हैं।
इनको क्या करेंगे भाई साहब बाबू, इनको घटा लोगे आप तो बारह से छः जाएगा, छः बचेगा, हम सबको पता है, बीच में प्लस था तो प्लस, और चौबीस से बारह जाएगा तो ये बारह बचेगा, ये हम सबको अच्छे से पता है। और ये कोष्ठक इसमें बड़ा कोष्ठक कहीं नहीं था, ठीक है, यहीं पे एंड। देखो बहुत आसान है, वेरी सिंपल सा है, कितना छोटा हो गया ना एक बार में, लेकिन कुछ गलत भी हो रहा है क्या? नहीं, गलत नहीं हो रहा है, बीच में प्लस का साइन था, मैंने लगा दिया। अब अगली लाइन में ये 1800 डिवाइड बाई, देखो ये 10, उसके बाद अब ये कोष्ठक हल होगा। आप सभी जानते हैं कि प्लस प्लस दोनों संख्याएं जुड़ जाएंगी, ट्वेल्व सिक्स एटीन मतलब बारह छः अठारह हो जाएगा। तो भैया हो इसके बीच में 10 और ब्रैकेट के बीच में कोई चिन्ह नहीं है, तो इसलिए हम इस पे गुणा का चिन्ह लगा देते हैं और ये 18 बन जाएगा। इसमें किसी को कोई डाउट है, कोई आपत्ति है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, ठीक है। आगे बढ़े, चलो अब क्या होगा, अब क्या होगा भाई साहब, ये 1800 डिवाइड बाई आ, देखो अब यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पे गड़बड़ कैसे हो जाएगा आप कहोगे, देखो गड़बड़ हो जाएगा। गड़बड़ ये हो जाएगा कि अब हम अगर चले बोर्ड मास रूल में तो ये कहता है पहले डिवीजन करोगे फिर मल्टीपल करोगे, मतलब भाग पहले करोगे गुणा बाद में। नहीं तो हमारे लिए तो बड़ा आसान था, भाग कर लेते अठारह, वो सॉरी गुणा कर लेते अठारह का दस में एक सौ अस्सी आ जाता, इसको भाग दे देते और बड़ा प्यार से दस आ जाता, लेकिन वो गलत हो जाएगा, फिर बोर्ड मास का रूल यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा इस तरह से। तो हम अप्लाई करेंगे तो पहले इसको भाग करेंगे, तो भैया इसको भाग कर लो बबुआ, इसको भाग करोगे आप तो कितना आएगा आपको पता है, अगर इसको दस से भाग करेंगे हम, आ, भाग करके आप लोग देख लो एक बार जरा, भाग कर लो तो कितना आएगा, हमें लगता है एक सौ अस्सी आएगा, और एक सौ अस्सी का अठारह में गुणा करोगे, क्यों, बात समझ में आई? ये मैंने भाग किया भाई साहब, ये अरे ऐसे कर लो ना यार, अठारह सौ है, इसको दस से भाग करना है, एक एक शून्य काट दो, एक सौ अस्सी आ गया। आपको पता है अठारह का वर्ग सबको पता है ना कि नहीं पता है? हर किसी को पता है, मैंने याद करवाया था वर्ग। तो अठारह का अठा, जो वर्ग होता है बच्चा तीन सौ चौबीस होता है बाबू, होता है ना, होता है। अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस कहने का मतलब अठारह का अठारह में गुणा किया तीन सौ चौबीस और ये जीरो उतार लिया, इस तरह से आपका आंसर हो गया तीन हजार दो सौ चालीस। लिख लीजिए, ये हो गया आपका क्वेश्चन। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, अभी क्लास को पूरा देखना, जाना नहीं खबरदार, अगर चले गए ना गड़बड़ हो जाएगा सब। वीडियो को मैं बहुत देर में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रोज रोज टाइम दिखाऊं अच्छा नहीं लगता, लेकिन फिर भी मेरा मन करता है दिखाने का। अगर आप लोगों को दिख रहा हो, ऐसे बहुत दूर होगा तो देख लो इसमें कितना बज रहा है, और ये दिन में नहीं रात में बज रहा है, काफ़ी शांति है इस समय माहौल, हाँ समझ रहे हो ना, बहुत मजा आता रात में जब शांति होती तो। लेकिन हाँ अगर उसी उद्देश्य से आप लोग पढ़ो तब तो ये हमारा जो प्रोग्राम है वो सफल हो सके। चलो इसको मिटाते हैं, अब अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आप सभी इसको छाप लिए होंगे तो मैं ऊपर से मिटाता हूँ अपने गुरुजी की तरह कि नीचे वाले बच्चे लिखते रहें, ऊपर का मैंने क्वेश्चन अभी सिर्फ मिटाया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, आ, इसको भी लिख लेना आप सभी। वन अपान टू, कुछ लोग सोचेंगे कि जो बोर्ड मास का रूल पीछे पढ़ाया था वही सब है। अरे बच्चा वो नहीं है, क्वेश्चन सब बदले हैं, इसको तुम मत भूलो। चलो माइनस का टू, माइनस का टू और ये है one plus two. Okay okay, कोष्टक लगा के और इंटू का टेन कर दो भाई साहब। अब उधर जा यार, कहे डिस्टर्ब किया। चलो पार्ट टेन मिटा दो, इसको बंद कर दो और ये टेन और इसको भी बंद कर दो। ये हो गया क्वेश्चन। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ, कितना आएगा फटाफट ट्राई कर लो सभी बच्चे। इसको मैं मिटा देता हूँ। चलिए जल्दी करिए, देखिए जो भी प्रश्न आपके सामने आए एक बार कोशिश जरूर करो, कोशिश जरूर करो, बिल्कुल हार नहीं मानना, ठीक ना। जब टूटने लगे हौसले तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते, और ढूंढ लेना अपनी मंजिल को तुम अंधेरे में, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। आइए फिर हम लोग भी फॉलो करते हैं। देखिए बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले हम ब्रैकेट हल करते हैं। ब्रैकेट में भी सीक्वेंस से करते हैं, जैसे कि पहले सबसे छोटा ब्रैकेट, अगर छोटा से भी छोटा है रेखा कोष्टक तो सबसे पहले रेखा कोष्टक करते हैं, दूसरे नंबर पे छोटा कोष्टक, तीसरे पे मझला, चौथे पे बड़का कोष्टक। चार प्रकार के कोष्टक होते हैं, अभी मैंने बनाया था, आप उसे समझ गए होंगे। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है बच्चा, इसमें दिया है बबुआ हमें कौन कौन से कोष्टक दिए हैं, छोटका वाला दिया है तो हम छोटका कोष्टक तक आगे बढ़ेंगे। ये लो ऐसे माइनस का दो, और यहाँ पे ध्यान दो तो दो एक तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीन, और बीच में कुछ नहीं तो गुणा का चिन्ह हो जाएगा ये ऐसे, हाँ, और ये दस, ठीक है। हाँ इसे ऐसे बंद कर लो, बस हो गया, अब कोई दिक्कत नहीं ना। मैंने क्या किया कुछ समझ में आया? हमने सिर्फ इतना किया है जितना अंडरलाइन किया, ये मतलब दो को एक में जोड़ दिया बस, क्योंकि कहता है जो बोर्ड मास का रूल, मैंने वही किया कि बच्चा इसमें एक काम करना है, वो क्या करना है कि जो छोटा कोष्ठक था उसके अंदर जो भी हमें हल करना था उसको मैंने कर दिया। अब ये मझला कोष्ठक पकड़ेंगे, वन अपान टू, और ये ठीक है, इसको पूरा पूरा सॉल्व करोगे तो बच्चा ये माइनस दो का इसमें गुणा करोगे तो माइनस का छः आ जाएगा बबुआ, माइनस का छः इतना हो जाएगा कोष्ठक के अंदर वाले में ना, लेकिन बाहर से दस है, इसमें कोई चिन्ह नहीं लगा है, अगर नहीं लगा मतलब गुणा का चिन्ह है, तो हम ये मानेंगे कि ये माइनस का छः गुणा का दस ये बन जाएगा। इतना सभी को समझ में आ रहा है? इतने में किसी को कोई आफत नहीं हो रही है ना? चलो फिर कोई दिक्कत नहीं है बचवा। चलो अब इनका अंदर में गुणा करोगे तो हमें पता है कि दस चंग साठ हो जाएगा, माइनस का साठ, इसको छोटा कोष्टक में मजबूरी में लिख दिया जाएगा आ, क्योंकि अगर चिन्ह माइनस लगा होता तो ऐसा लिखा जाता है, नहीं तो एक काम करते हैं कुछ भी नहीं करो इसको, आ, जरूरी नहीं कि ऐसे लिखो, इसको ऐसे ही रहने दो क्योंकि बोर्ड मास का रूल चल रहा है तो कोष्ठक फिर से लगाना ये थोड़ा सा अलग हो जाएगा। ये माइनस का साठ, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, फाइनल में माइनस का तीस हो जाएगा। ऐसे हो जाएगा क्योंकि ये दो से कटेगा, हमें पता है कि जब बच्चा ऐसे होगा, ये ऐसे होगा, जब ऐसे तो क्या करोगे, ये तीस नहीं आएगा, ये हो गया, और माइनस का चिन्ह था इस वजह से माइनस हो गया। तो इसे लिख लो, छाप लो आप सभी, अगर कोई परेशानी है तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। और एक बार मैं फिर से बोल रहा हूँ, देखो बार बार नहीं बोला जाता है कि क्लास को पूरा देखना, अभी दो ही सवाल हुआ है। आगे चलिए बढ़ते हैं। देखो ज़्यादा टाइम हम नहीं बिताएंगे क्योंकि हमें जल्दी से जल्दी सारे क्वेश्चन करवाने हैं और ये वीडियो काफ़ी मुझे लग रहा है लंबा हो चुका भाई, तो बहुत बड़ा वीडियो नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप लोग ज़्यादा पढ़ते भी नहीं हो। तो चलो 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 और ले लो फटाफट, क्वेश्चन थोड़े बड़े हैं इस वजह से टाइम लग सकता है। अगला क्वेश्चन लिखो फटाफट, सिक्स प्लस, अभी सामने से हट जाऊंगा, छाप लेना बच्चा जो हैरान परेशान है, sixteen minus four and divide by दो का घात दो और प्लस दो, ठीक है, ये टू है याद रखना, और ये बंद हो गया और ये माइनस का दो, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोग खुद से ट्राई करोगे, खुद से ट्राई करोगे बच्चे, माइनस छः इसका आंसर आएगा। ओके, अगर कोई भी डाउट है तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, बता देना मुझे। अगला क्वेश्चन लिख लो, 96 डिवाइड बाई ट्वेल्व, चलो फटाफट नोट करते चलो, ट्वेल्व, इसको सब हल करना। देखो ये मत सोचो कि हम कहाँ से लिख रहे हैं, कैसे ला रहे हैं, बस आपको समझ में आए आप अभ्यास करो। क्वेश्चन बनाने से बनते हैं, अपने से नहीं बनते हैं। और अगर हम यहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन बना देते हैं क्लास में, वो क्वेश्चन बड़े कठिन हो जाते हैं। इसका आंसर आएगा 148। चलो जल्दी से करो सभी बच्चे फटाफट और बताना मुझे। हाँ कर लोगे ना? आ, देखो सामने से जो थोड़ा सा इधर आ, कट हो रहा है मैं उसको भी दिखा देता हूँ, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, बस देखते रहना। ओके चलो ठीक है, आ, सब कुछ अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देते हैं, जूम था। चलिए लिख लीजिए जल्दी से, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना भाई, हो गया।
कोशिश के बावजूद भी हो जाती है कभी हार, कोशिश के बावजूद भी हो जाती है कभी हार, थक कर मत बैठना मेरे यार, थक कर मत बैठना मेरे यार, बढ़ते रहना आगे, चाहे जैसा भी हो मौसम, बढ़ते रहना आगे, चाहे जैसा भी हो मौसम, पा लेती मंजिल चींटी भी गिर गिर कर कई बार। क्या पढ़ेंगे? डिजिट। डिजिट मीन्स अंक। आपने डिजिटल इंडिया सुना होगा, अभी बात करते हैं सबके बारे में। नंबर, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर का मतलब संख्याओं का वर्गीकरण, यानी संख्याएं कितनी प्रकार की होती हैं। जैसे कुछ मैंने नमूने के तौर पे यहाँ पे पेश किया है, natural number, whole number, integer number, prime number, composite number, odd number, even number, अरे बहुत सारी नंबर हैं, सबका आएगा नंबर, बस देखते रहो। देखो अगर हम आपसे पूछे कि डिजिट क्या होता है, व्हाट इज डिजिट, तो भैया अगर गणित पढ़ना है तो अंक के बारे में तो जानना ही होगा। जैसे कहते हैं ना आ, कि समुद्र में रहिए और पानी से परहेज करिए, तो फिर ऐसा हो नहीं सकता है। तो मैथ अगर शुरू करना है तो अंक के बारे में जानना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखिए जो हम लिखते पढ़ते हैं वही क्या है, अंक है। हम इसको पहचानते तो हैं लेकिन जानते नहीं हैं। मतलब अगर आपसे कहीं कोई पूछ ले कि अंक क्या है, तो आप उनको ये लिख के तो दिखा दोगे नमूना, लेकिन आप उन्हें समझाओगे कैसे आखिर अंक है क्या। हम्म देखिए इसको कई तरह से डिफाइन किया जा सकता है और अपने अपने अकॉर्डिंग। वैसे तो किसी परीक्षा में मुझे नहीं लगता कि इसकी परिभाषा पूछी जाएगी, लेकिन हाँ आपको मालूम होना चाहिए। तो इसे अपने अपने आधार पे आप लोग इसे डिफाइन कर सकते हो, इसकी डेफिनेशन दे सकते हो। जैसे कि हमारे अकॉर्डिंग जो भी हमें जानकारी मिली है उसके अकॉर्डिंग आप लोग लिख लीजिए। हिंदी इंग्लिश दोनों में बता दूंगा, लिखिए। A digit is a symbol, लिख रहे हैं जो लोग वो ध्यान दें, फिर से मैं बोल रहा हूँ। A digit is a single symbol. अब कहोगे भैया ये सिंगल सिंबल क्या है? यूज टू मेक न्यूमेरल। बड़ा अजीब सा बात है, चलो लिखो। A digit is a single symbol, single और ये सिंबल बोल रहा हूं, सिंबल, सिंबल मतलब वो आ, जैसे किसी चीज को डिनोट करने के लिए हम लोग सिंबल का यूज करते हैं ना, समझ रहे हो, संकेत एक प्रकार से, ठीक है। Digit is a single symbol use to make numeral, use to make numeral, ठीक है, लिख लो आप सभी, use to make numeral, numeral मतलब वही नंबर, या फिर नंबर लिख लो, यूज टू मेक नंबर, ठीक है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लिखो नीचे, जीरो, अरे भाई नौ तक लिख लो, zero one two three four five six seven eight nine are the digit, are the ten digit, okay, are the ten digit. हो गया। जिनको नहीं समझ में आएगा वो बताएंगे। देखो इसको हिंदी में कैसे लिखोगे, a digit is a single symbol, तो आप इसे ऐसा लिख सकते हो कि जो अंक एक ऐसा सिंबल है, अंक एक ऐसा संकेत है जिसको हम संख्याओं को लिखने के लिए प्रयोग करते हैं। जो शुद्ध भाषा में लिखना चाहे हिंदी में लिख ले, अंक एक ऐसा संकेत है जिसको हम संख्याएं लिखने में प्रयोग करते हैं। बस ये एक प्रकार से सिंबल है। जैसे आपने देखा होगा मैथमेटिक्स में बहुत चीज़ों का सिंबल होता है, उसी सिंबल से ही काम बन जाता है। जैसे पाई, ये पाई का सिंबल होता है। हाँ, जो लोग मैथ वगैरह के अलावा साइंस भी पढ़े हैं, कैपिटल जी स्मॉल जी इसका मतलब जानते होंगे वो लोग, है ना, जानते हो ना, ये सब जानते हो ना, क्या बोलते हैं इसको ये। तो ये सभी क्या है, एक प्रकार से विशेष रूप से सिंबल हैं। जैसे अगर PVR Study की बात करें तो बिना PVR Study लिखे इसका लोगो जो है वो भी क्या एक सिंबल है, है ना, मतलब वहां से भी पहचान होती है। तो ये हो गया डिजिट। हाँ, इसमें थोड़ा सा और भी लिखवाना था क्या, बस वही था, are the ten digit अभी यूज एवरी डे न्यूमेरल। और भी आगे अच्छे से लिखवा दें क्या, एक एग्जांपल दूसरा लिख लो और भी कुछ क्लियर कर लो। एग्जाम्पल अगला लिख लो एक, लिखो द न्यूमेरल, द न्यूमेरल. देखो मैं हिंदी में भी बता दूंगा, आप टेंशन मत लेना, ये थोड़ा सा सबके समझ में आता है, थोड़ा स्टैंडर्ड अगर इंग्लिश भी होती तो इस वजह से हमारी कोशिश है कि थोड़ा सा चेंजिंग हो, ठीक है। The numeral one five three, one five three is made of, is made of, अभी हिंदी में भी बताऊंगा, three digit is made of three digit one comma five comma three. इसको हिंदी में कैसे लिखोगे, देखो हिंदी में ऐसे लिख लो, हिंदी में ऐसे लिख लो, संख्या, संख्या एक सौ तिरपन, संख्या एक सौ तिरपन तीन अंक, सॉरी तीन अंकों, संख्या एक सौ तिरपन तीन अंकों वन कमा फाइव कमा थ्री से मिलकर बनी है, से मिलकर बनी है। बस हो गया। मतलब समझ गए कि जो संख्या है भैया एक सौ तिरपन वो वन फाइव थ्री से मिलकर बनी है। जैसे अगर मैंने टू फोर सेवन लिखा तो ये क्या है, ये अंक दो चार सात से मिलकर बनी है। तो यही होता है इसका वास्तव में मतलब, समझ गए ना। बाकी ज्यादा इसमें कुछ कहीं आता है नहीं। इसको ऐसे भी समझ लो मोटा मोटा और भी एग्जाम्पल के तौर पे, आ, जैसे आपने पढ़ा होगा इंग्लिश में वर्ड और लेटर। हम सभी जानते हैं कि 26 लेटर होता है इंग्लिश में, जैसे A B C dot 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 Z तक होता है ना बच्चा, तो ये सभी एक एक लेटर होते हैं। लेकिन अगर हमें काऊ लिखना है तो क्या होता है, काऊ लिखना होता है हमें तो एक से अधिक लेटर का यूज होता है। तो ऐसे जान लो आप, आ, जैसे मान लो लेटर में क्या क्या है, सी है, ओ है, डब्लू है, तो उसी तरह से इसमें जैसे वन है, टू है, फाइव है, तो ये फाइनल में 125 बन जाता है। दोनों में अंतर समझ में आ गया ना। जैसे लेटर में हम एक एक लेटर मिला करके तो एक वर्ड बनाते हैं, उसी तरह से संख्याओं में हम एक एक अंक मिला करके क्या करते हैं, एक एक डिजिट मिला करके एक संख्या तैयार करते हैं। बात समझ में आई ना। तो ये अकेले कभी एक वर्ड नहीं कहलाएगा कि सी एक अकेला वर्ड है और वन एक अकेली संख्या है। हाँ, लोग प्रायः बोलते हैं कि वन भी एक संख्या है, दो भी एक संख्या है, वो अलग बात है, बोलने को लोग कुछ भी बोलते हैं, लेकिन रियल में यही है कि जो ये डिजिट माने जाते हैं, अंक होते हैं अकेले। अगर एक से अधिक है तो आप उनको संख्या बोल सकते हो, मतलब दस के, आ, हाँ दस से शुरू हो जाता संख्या, लेकिन उसके पहले जो होते हैं सभी डिजिट होते हैं, अंक होते हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं मुख्य रूप से संख्या क्या होती है। तो भैया संख्या की बहुत सारी परिभाषाएं हैं, बहुत सारा सिस्टम है, इसका भी समझ लो। आ, संख्या क्या है, देखो इसकी ढेर सारी परिभाषा है। विकिपीडिया के अकॉर्डिंग जो हमें नॉलेज मिली वो मैं आपको बता रहा हूँ कि संख्या एक गणितीय वस्तु है, संख्या एक गणितीय वस्तु है जिसका जिसका उपयोग गणना गणना, माप माप व लेबल। संख्या एक गणितीय वस्तु है, क्या है, वस्तु है, जिसका उपयोग गणना, माप और लेबल में किया जाता है। इसको ऐसे समझ लो, गणना, जैसे आपने देखा होगा भारत की जनगणना हुई थी 2018 में, तो गणना का मतलब भाई गिना गया था कि कितने लोग हैं अपने देश में और कितने नए लोग आ रहे हैं धरती पे, उनकी अभी काउंटिंग नहीं हुई, दस साल हो गया शायद, है ना। तो गणना में यूज किया गया। माप, माप का मतलब जैसे दूध अगर है तो दूध अगर मान लो एक बाल्टी में रखा है तो उसको नापा जाता है कि भैया कितना लीटर है ये, तीन लीटर है, आठ लीटर है, दस लीटर है, ये क्या हो गया, उसका माप हो गया, उसमें भी संख्या का यूज हुआ। बाकी लेबल, लेबल में भी बहुत सारी चीजें होती है, जैसे आप देखते हो ठंडी में पारा गिर जाता है, गर्मी में बढ़ जाता है, हाँ, उसमें भी एक प्रकार से मापी की जाती है। और भी बहुत सारी चीजें हैं इसमें आप लोग नापते हैं जो, तो यही सब क्या होता है, ये संख्या की परिभाषा हो गई। बाकी इसको इंग्लिश वाले इंग्लिश में भी समझ लें। और नंबर इजा लिखना पड़ेगा, लिखो आप लोग इंग्लिश में, जो लोग लिखना चाहें। देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में समझोगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। जो बच्चे कर्नाटक से हैं, उड़ीसा से हैं, पंजाब से हैं या फिर कहीं अन्य राज्य से हैं जहाँ पे हिंदी बहुत अच्छी नहीं बोली जाती है, उनके लिए समस्या होती है। अगर हम शुद्ध हिंदी में लिखते हैं तो वो काफ़ी परेशान होते हैं। देखिए, a number is an arithmetic value, a number is an arithmetic आ, भाई ये ऐसे हैं, arithmetic value, okay. A number is an, यहाँ पे एन लिखना, A N N, arithmetic value used for, used for representing, representing the quantity and used in making, used in making calculation. मतलब आपको कुछ समझ में आया? एक बार फिर से सुन लो। A number is an arithmetic value, a number is an arithmetic value used for, used for representing, representing the quantity. Quantity मतलब होता है मात्रा। जैसे अभी मैंने आपको बताया ना, एक लीटर दूध, पाँच लीटर दूध, दो किलो आलू, आठ किलो चावल, ये मतलब क्या है, एक मात्रा, ठीक है। And used for making calculation. भाई कैलकुलेशन में भी नंबर, संख्या का यूज किया जाता है। आप कुछ भी जोड़ना घटाना करते हो, ऐसे कुछ भी करते हो, उसमें भी क्या होता है, नंबर का यूज होता है, होता है कि नहीं। ये हिंदी इंग्लिश की दोनों की अलग अलग तरह से परिभाषाएं हो गई। संख्याएं कितनी प्रकार की होती हैं, जहां से छूटा था उसके आगे बढ़ेंगे। देखिए साथियों, एक्चुअली जो संख्याएं होती हैं वो होती तो कई प्रकार की हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो हमारे दैनिक जीवन में अधिकांश यूज होती हैं सिर्फ उन्हीं के बारे में पढ़ते हैं जितनी हमें जरूरत होती है। आप लिखिए क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर, इंग्लिश वाले लिख लें, हिंदी में लिख लीजिए संख्याओं, संख्याओं का वर्गीकरण या फिर प्रकार, वर्गीकरण ही लिख लो आप लोग। देखिए हम सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट नंबर के बारे में बात करेंगे। अगर इनको हम सिंपल और बिल्कुल बेसिक तरीके से वर्गीकरण करेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो जो हमारे यूज का है मेन मेन, क्योंकि टाइम बहुत कम है, हमें वही पढ़ना है। तो साथियों नंबर एक इसमें फर्स्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे, आप लिख लो नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर हिंदी में इसे बोलते हैं बच्चा प्राकृतिक संख्या। क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या। आखिर ये प्राकृतिक संख्या कौन से पक्षी का नाम है? भाई नेचुरल वर्ड सुन करके आपके दिमाग में कुछ पेड़ पौधा नदी पहाड़ पर्वत गड्ढा गुड्ढा कुछ याद आया? हाँ, मतलब जो प्रकृति ने बनाया है। अब देखो यहाँ पे समझो, नेचुरल नंबर एक प्रकार से ऐसे समझ लो कि वो नंबर जिसको इंसानों ने नहीं बनाया, मतलब आसमान से गिरी फिर कहाँ से आई, ये नेचुरल है। आप सभी ने सुना होगा कि शून्य की खोज भारत के द्वारा की गई थी, है ना? जानते हो? कमेंट करके बताना। देखिए हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, अब नेचुरल नंबर के बारे में। तो ऐसे ही समझ लो वो संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, गिनती की संख्याएं नेचुरल नंबर कहलाती हैं। ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है, कि गिनती की संख्याएं नेचुरल नंबर कहलाती हैं जिनको हम गिन सकें। अब कहोगे फिर हम गिन किसको नहीं सकते हैं? देखो बच्चा, जैसे अगर मैंने कहा पाँच तो आप पाँच को गिन सकते हो, अगर मैंने दो कहा तो आप दो को गिन सकते हो, एक को आप गिन सकते हो। अगर मैंने एक मार्कर लिया, मैं बोलूं कितना है तो आप गिन के बता दोगे एक है।
अगर मैं दो ले लूं तो आप बता दोगे कि नहीं ये दो ही है, झूठ मत बोलो दो है। और अगर मैंने एक हाथ में एक और उठा लिया तो कहोगे ये तो गड़बड़ हो रहा है, सब बढ़ रहा है, एक एक तीन हो गया। मतलब आप गिन ले रहे हो ना। अगर मैं बोलूं कि मेरे हाथ में माइनस पांच मार्कर है, अब तुमको कुछ दिख रहा है, लौक रहा है, कहाँ है माइनस पांच? माइनस पांच कहाँ है? अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में शून्य रुपया है, आपको कहीं दिखा रुपया शून्य हाथ में कहाँ है? नहीं ना। अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में एक पेन है, तब आपको गिन गिनती आएगी, आपको दिखेगा भी एक है। तो आप समझ गए ना, यानी वो संख्या जिसे हम गिन सकते हैं, एक प्रकार से प्रेजेंट कर सकते हैं किसी न किसी माध्यम से। बाकी माइनस की संख्याएं या फिर शून्य को हम कहीं दिखा नहीं सकते कि ये शून्य वस्तु है, ये शून्य फलाना चीज है, ऐसे नहीं बता सकते हो ना। देखो अब समझो आगे, इंग्लिश में इसको कैसे बोलेंगे, देखो natural number are known as counting number, natural number are known as counting number that contain the positive integer, that contain the positive integer. देखो भैया ये इंटीजर जो है ना, इसका मतलब है पूर्णांक, ठीक है, पॉजिटिव मतलब धनात्मक। इनका ये मतलब है कि जो प्राकृतिक संख्या है वो क्या है, एक काउंटिंग नंबर है, मतलब गिनती वाली संख्या है, गिनी जाने वाली संख्या है। दैट कंटेन पॉजिटिव इंटीजर मतलब जिसमें धन पूर्णांक शामिल होते हैं या फिर जो धन पूर्णांकों को अपने में शामिल करती है। तो चाहे तो इसको घुमा फिरा के चार लवर मिला के बोलो, चाहे सीधा सीधा बोल दो कि गिनती की संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं, या फिर वह संख्या जिनको हम गिन सकते हैं वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। ये तुमसे कहीं नहीं पूछा जाएगा, बुढ़ा जाओगे कि प्राकृतिक संख्या क्या है। अगर आप कंपटीशन में आ गए हो, अगर आप अभी भी बच्चे हो तो हो सकता है कहीं पूछ लिया जाए। हाँ आपसे लेकिन ये पूछा जाएगा कि प्राकृतिक संख्या की शुरुआत कहाँ होती है, इसकी खत्म एंड कहाँ होता है। तो भैया वो प्राकृतिक संख्या की शुरुआत वन से होती है बबुआ, one two three four five dot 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 कहाँ तक, अनंत तक। ये इन्फिनाइट का चिन्ह, हम्म ऐसे लिखते हैं ना, इन्फिनिटी, स्पेलिंग सही है ना। ये क्या है, ये प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर हो गया आपका। एग्जाम्पल में आप कुछ भी लिख सकते हो नेचुरल नंबर में। भैया ये भी क्या है, नेचुरल नंबर है, ये भी क्या है, नेचुरल नंबर है, ये भी क्या है, ये नेचुरल नंबर, सब नेचुरल नंबर है। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे कोई नंबर माइनस नहीं होनी, माइनस हो गई तो वो नेचुरल नंबर नहीं रह गई फिर, है ना। कल्पनाओं की दुनिया में पहुंच जाओगे कि काश हमारी शादी हो गई होती और हमारे बच्चे हमारे पास बैठ के पढ़ रहे होते। अब कुछ लोग इस पे अजीब अजीब सा कमेंट करें, अरे भाई जिनकी नहीं हुई मैं उनके बारे में बोल रहा हूँ, जो पहले से ही झेल रहे हैं उनके बारे में बात नहीं हो रही। चलो अब देखो, इसके बाद अगला नंबर लिखो, होल नंबर। होल नंबर मतलब जानते हो? अरे ये W H O L E, whole मतलब पूर्ण संख्या।
अब ये होल का मतलब कुछ और समझ रहे हैं लोग। देखो यहाँ पे समझो, whole number, whole number means पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या क्या होती है? देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिए पूर्ण संख्या के बारे में। ये बहुत ही आसान है, ये प्राकृतिक संख्या का ही पड़ोसी है, दोनों का घर आसे पास में अगल बगल में, बस थोड़ा सा अंतर है। वो क्या है, जो दूरी है वो जीरो की है, किसकी? शून्य की है। तो इसको देसी भाषा में अगर हम बोलें तो प्राकृतिक संख्या के परिवार में जीरो को भी अगर शामिल कर दें तो ये बनी संख्याएं क्या होती हैं? पूर्ण संख्याएं होती हैं, क्योंकि ये अधूरे अधूरे से हैं, प्राकृतिक संख्या पूरी नहीं है, ये अधूरी अधूरी सी है प्राकृतिक। मतलब आप समझ रहे हो ना भाई, जीरो के बिना कितनी तक संख्या लिख सकते हो आप बताओ, कितने तक लिख सकते हो बिना शून्य के? ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाओगे, आसमान में उड़ोगे, जमीन पे आ जाओगे, है ना। देखो समझने की कोशिश करो। तो पूर्ण संख्या समझ में आई है? इंग्लिश में जो मैंने बताया नहीं भाई, हिंदी में बताया हूँ, इंग्लिश में लिख लो। Whole number are known as non negative integer, whole number are known as non negative number. Non negative मतलब समझ रहे हो कि नहीं? अरे कहने का मतलब वही प्लस में है, पॉजिटिव है बस। होल नंबर में भी माइनस वाली संख्या नहीं आती है, ठीक है। And it does not include, it does not include any fraction और डेसिमल पार्ट। मतलब कि पूर्ण संख्या में कोई भी डेसिमल या फ्रैक्शन शामिल नहीं होता है। अगर वन अपॉइंट टू है तो कहो बच्चा का ये पूर्ण संख्या है, नहीं, नो। और फलाने का आता है कि इतना लिखा है जीरो दशमलव चार पाँच, ये पूर्ण संख्या है, ये भी नहीं है। सीधा सीधा कह रहा है कि whole number are known as non negative integer. कुल मिलाकर के अपने खोपड़ी में इतना बसा लो कि जो नेचुरल नंबर पढ़े हो वही ये भी है, इसमें सिर्फ और सिर्फ शून्य होता है, ये इतना अंतर है बस, यानी काउंटिंग नंबर ही होती है ये भी इसमें, लेकिन जीरो भी होता है। समझ गए ना? जल्दी से आगे आगे बढ़ते रहो फटाफट, क्योंकि टाइम होने वाला, दस मिनट से ज्यादा बड़ी ये वीडियो हम बनाएंगे नहीं। अगर आप इसे यूट्यूब पे देख पा रहे हो तो हाँ, अगर आपने इसे PVR study app में लिया है तो आपको सीरियल से सारे वीडियो सीक्वेंस से मिल गए होंगे। जैसे एक खत्म होगा वैसे दूसरा चल जाएगा, तुरंत आपको कहीं खोजना नहीं है। और अगर आप सब्र बना के रखते हैं तो यूट्यूब पे भी हमारी वीडियो आएंगी, धीरे धीरे आती रहती है बीच बीच में, ये आप देखते रहो और पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो। अगला है बच्चा इंटीजर, आप लिखो टाइटल फटाफट। अगला क्या है? इंटीजर। अरे इसको देसी भाषा में पूर्णांक बोलते हैं। वही पूर्णांक, वही पूर्णांक जो बच्चे ले आते हैं तो कोई इंटरव्यू लेता है तो कहते हैं हम तो पापा को पास कराने को बोले, पापा तो हमें टॉप कराती। समझ रहे हो ना? बिहार के एक टॉपर अभी ऐसे ही हुए थे हाल ही में। भाई कहोगे बिहार वाले गरियाएंगे, बेइज्जती कर रहा मेरा।
लेकिन हकीकत है ये अपने देश की। तो उनको टॉप करा दी। अब उनसे मीडिया वाले क्वेश्चन पूछने लगे, लो बताओ कैसे लिखी थी तुम, कहाँ आया था, कहाँ से आया था? तो बोली मैं तो पापा को पास कराने को बोली थी, ये तो टॉप ही करा दी। हाँ ऐसे नहीं करना, आप लोग पढ़े लिखे रहना। चलो पूर्णांक क्या होता है सुन लो पहले इंग्लिश में, फिर मैं बताऊंगा उसका हिंदी में सोच विचार के। चलो सुनो, Integer are the set of all whole number but it include a negative set of natural number also. ये दो स्टेप में थे, तीसरे में पहुंच गए। यानी कि जो होल नंबर होता है बच्चा जीरो से लेकर के ये आला फलाना वाला जो पढ़े हो ना अभी, ये अरे ये फोर था, ये इंटीजर में भी सब होते हैं, शामिल होते हैं सब, लेकिन इनकी नीयत थोड़ा और बड़ी हो जाती है। ये सभी माइनस नंबर को भी शामिल कर लेते हैं अपने में, ये माइनस का वन, माइनस का टू, माइनस का थ्री, डॉट डॉट डॉट। बात समझ में आई? जबकि नेचुरल नंबर में और जो होल नंबर था उसमें निगेटिव नंबर इंक्लूड नहीं थी, लेकिन पूर्णांक की बात करें तो ये सबको आपस में समेट लेते, समझ गए ना? यानी सभी धनात्मक और सभी ऋणात्मक संख्याओं को पूर्णांक कहते हैं। हमारे समझ से तो यही हुआ। इंग्लिश वाले सुन लें, integer are the set of all whole number. Set मतलब एक समुच्चय, एक समूह समझ लो, ठीक है। But it include a negative set of natural number also. आगे लिखो, Z represent integer and the set of integer are Z equal. देखो कुल मिला के कहने का यह मतलब है भैया, इनको जो हम प्रदर्शित कर सकते हैं जेड से। जेड क्या है? इंटीजर पूर्णांक का सिंबल है। नेचुरल नंबर का जो सिंबल है वो एन है, याद रखना। लिख लो फटाफट, कहीं अगर नेचुरल नंबर लिखना तुम एन लिख दोगे मान लिया जाएगा। होल नंबर का सिंबल डब्लू है। अभी तक मैंने तीन पढ़ाया, तीनों का ये सिंबल है अलग अलग। साथियों ये रियल नंबर आखिर होता क्या है, देखिए जरा सुनिए एक मिनट के लिए। वो नंबर रियल नंबर कहलाता है जितने भी नंबर आप जानते हो, बस उसमें से आपको एक नंबर छोड़ देना है, वो है इमेजिनरी नंबर। अगर आपने सुखा है, सुना है कहीं काल्पनिक संख्या, ऐसे सुन लो इंग्लिश में, all the positive and negative integer, fraction and decimal number without without imaginary number are called real number. मतलब कि वो सभी संख्याएं, जैसे कोई नंबर प्लस है या कोई नंबर माइनस है या कोई नंबर फ्रैक्शन है, मतलब या कोई नंबर डेसिमल में है, ये सभी क्या है, सभी आपकी ये रियल नंबर है। क्या है भैया? ये रियल नंबर है बाबू। किसी भी प्रकार की संख्याएं सब रियल नंबर हैं, लेकिन इसमें है कि आपको
काल्पनिक संख्या को छोड़ देना, वो रियल नंबर नहीं है, वास्तविक संख्या नहीं है। काल्पनिक संख्या क्या है इसके बारे में ज्यादा जानकारी तो फिलहाल एक वीडियो में बतानी पड़ेगी अलग से, क्योंकि काफी लंबी कहानी है। शॉर्टकट में ऐसे समझ लो कि वो संख्याएं जो I square equal minus one या फिर I equal under root minus one के रूप की होती हैं, वो काल्पनिक संख्याएं कहलाती हैं। अगर आप इसके बारे में अच्छे से जानना चाहते हो तो आप कमेंट करना ढेर सारा, और आपको इसका अलग से एक क्लास देंगे हम, आप समझ जाओगे ये इमेजिनरी नंबर क्या होता है। तो समझ गए वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं। All the positive and negative integer, fraction and decimal number without imaginary number are called real number. यानी कि वह सभी वह सभी कौन कौन सी धनात्मक संख्याएं, भिन्नात्मक संख्याएं और दशमलव संख्याएं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, लेकिन ध्यान रहे कि इसमें काल्पनिक संख्या शामिल नहीं है। बस ये हो गया। इसमें कोई भी संख्या ले लो आप, मैंने बताया सिंपल वाले नंबर हो गया, माइनस वाले हो गया, फ्रैक्शन वाले हो गया, डेसिमल वाले हो गया, ये सभी वास्तविक संख्याएं हैं यानी रियल नंबर। इसके आगे बात करते हैं, रियल से ही याद आता है रेशनल नंबर। देखिए साथियों, रेशनल नंबर की कहानी आप बहुत दिन से सीखते आए हो, लेकिन अभी तक आप काफी कंफ्यूजन में हो ना, क्योंकि ये नाम ही ऐसा है, रेशनल नंबर। देखिए प्राकृतिक संख्या की क्या कहानी है, यहाँ पे आप ध्यान से देखो और समझने की कोशिश करो भाई, ये प्राकृतिक संख्या क्या है। प्राकृतिक तो पढ़ लियो यार, क्या है रेशनल, सही लिखा हूं ना, नंबर हिंदी में लिख लो परिमेय संख्याएं। क्यों परिमेय संख्या है ना, परिमेय संख्याएं आखिर क्या होती है? देखिए इसकी अलग अलग परिभाषा होती है अलग अलग जानकारी के अकॉर्डिंग। परिमेय संख्या, इसको सिंपल में हम लोग बस ऐसे ही जानते हैं कि वह संख्याएं जिनको p अपान q के रूप में लिखा जा सकता है वो परिमेय संख्याएं कहलाती हैं, but q does not equal zero, ये याद रहे। जबकि p क्या है, p जीरो हो सकता है, इतना याद रखना बस। इसमें जो डेफिनेशन है उसके according any number that can be written as a ratio of one number over another number, this means that any number that can be written in the form of p upon q, समझ में आया ना, the symbol q represent the rational number. यानी अगर हमें परिमेय संख्याएं को कहीं दर्शाना है तो उसे कैपिटल Q से लिखते हैं, याद रखना, ठीक है। कैपिटल Q का मतलब रेशनल नंबर। इसके अलावा जो मैंने अभी रियल नंबर आपको पढ़ाया भैया, रियल नंबर को कैपिटल R से डिनोट करते हैं। किससे? कैपिटल R से रियल नंबर को लिखा जाता है। आप लोग इसे लिख लेना, ये सिंबल है कैपिटल R में रेशनल नंबर का। कैपिटल Q मतलब कैपिटल क्यू का मतलब ये है यार रेशनल नंबर, परिमेय संख्या को क्यू से लिखा जाता है। वहीं अगर बात करें अपरिमेय संख्या की, तो अपरिमेय संख्या का सिंबल पी होता है, इसे इरेशनल नंबर माना जाता है। सिंबल जान रहे हो ना, याद रखना, हर किसी का सिंबल याद रखना। तो कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। देखिए परिमेय अपरिमेय में अगर अंतर ना बताया जाए तो आपको समझ में ऐसे आसानी से नहीं आने वाला है, आ, क्योंकि इनकी गणित बड़ी उलझी सी है। तो भैया इधर देखो बाबू, समझने की कोशिश करो और हाँ क्लास को पूरा देखना, बीच में स्किप नहीं करना, मजा बहुत आएगी, समझ में भी आएगा, लेकिन पूरा देखना तब, ऐसे आधा अधूरा नहीं। देखो ये रेशनल नंबर है, ये क्या है, ई रेशनल नंबर है। अभी तो मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ये रेशनल और ये ई रेशनल, ठीक है, परिमेय अपरिमेय। मैंने कहा कि जो पी अपान क्यू के रूप का होगा वो परिमेय संख्या होगा, यानी कहने का मतलब जैसे छः बटा सात हो गया, ये परिमेय संख्या हो गया, जीरो बटा पाँच हो गया, ये क्या है, परिमेय संख्या हो गया, क्योंकि ये पी अपान क्यू के रूप का है। लेकिन बचवा अगर हम ऐसे बोलें कि तुम ऐसे लिख दो नौ बटा जीरो, तो ये does not equal P upon Q. कुछ लोग कहेंगे है तो ये पी अपान क्यू के बराबर। देखो बच्चा इसमें क्या एक्चुअली ना, जब इसको हम हल करेंगे तो ये इनफाइनाइट आएगा, अनंत, इसका कोई एक निश्चित वैल्यू नहीं आएगी और फिर ये पी अपान क्यू के बराबर नहीं रह जाएगी। इसलिए यहाँ पे एक कंडीशन होती है कि पी अपान क्यू के रूप का तो होना चाहिए, लेकिन उसमें Q does not equal zero, यानी हर जो है वो कभी भी शून्य नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे हर शून्य नहीं है तो ये परिमेय संख्या है, ये पी अपान क्यू का फॉर्म है, सही है, लेकिन यहाँ पे हर जीरो हो जा रहा है, ये गलत है। मतलब हर नीचे का गिनती जो है ये शून्य नहीं होनी चाहिए। एक बात और समझ लो, जैसे मान लो इसी में मैंने लिखा अंडर रूट तीन बटा सात, तो ये क्या है, पी अपान क्यू के फॉर्म का है। आप सभी कमेंट करके बताओ फटाफट, क्या ये पी अपान क्यू के फॉर्म का है या नहीं है, जल्दी बताओ। देखो बच्चा ये रियल नंबर तो फिलहाल नहीं बात कर रहे हैं हम, रेशनल की बात कर रहे हैं। ये रेशनल नंबर नहीं है। देखो कैसे नहीं है, क्यों नहीं है, आप यहाँ से समझ लो, फिर बताना अगर कोई टेंशन होगी तो। एक्चुअली जो रूट थ्री है उसका एक कंप्लीट, एक पूर्ण संख्या एक प्रकार से बात करें तो नहीं निकलेगा, तो ये क्या है, ये नहीं है। लेकिन अगर हम under root nine upon seven लिखे होते तो ये था, ये परिमेय संख्या था, इसलिए क्योंकि इसका वर्गमूल नौ का तीन हो जाता और ये तीन बटा सात बन जाता, जो कि क्या था, एक रेशनल नंबर था, एक परिमेय संख्या थी। तो अगर इस तरह से कहीं लिखा है अंडर रूट तीन बटा सात, तो ये क्या है, अपरिमेय संख्या है। अगर पांच बटा जीरो लिखा है तो क्या ये अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या नहीं है।
समझ रहे हो ना? अगर कहीं भी ऐसे नंबर लिखा है अंडर रूट एट्टी वन अपान ये वन हंड्रेड, इसका मतलब है eight upon ten. Eight upon ten मतलब आप जान रहे हो ये क्या है, एक रेशनल नंबर है। लेकिन बच्चा अगर कहीं ऐसे लिखा है पैंतीस अपान एक सौ तीन और ये अंडर रूट में है, तो ये एक रेशनल नंबर नहीं है, ये परमीय संख्या नहीं है, क्योंकि इसका वर्गमूल पूरी तरह से नहीं निकलेगा अंडर वन जीरो थ्री का, हाँ, फिर मामला अरज जाएगा। समझ गए ना? तो ये आपने सीख लिया रेशनल और इरेशनल नंबर। इसमें किसी को कोई समस्या है तो बता देना, बिल्कुल भी आप लोग टेंशन नहीं लेना, ठीक है। लिख लीजिए फटाफट, नहीं समझ में आया तो कमेंट करके बताना, हम और भी बताएंगे, बहुत सारे नंबर बताएंगे, ठीक है। देखो बहुत सारे ऐसे कैलकुलेशन हमें करने पड़ते हैं और वो ऐसे दिए होते हैं कि उनमें हमें डायरेक्ट नहीं समझ में आता कि वो रेशनल है कि इरेशनल है। तो जब तक उसका हम कोई एक निश्चित सोल्यूशन नहीं प्राप्त कर लेते हैं तब तक हम डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि वो रेशनल है कि इरेशनल है। जैसे दैनिक जीवन में बहुत सारे कांड हो जाते हैं, घटनाएं हो जाती हैं, तो सरकार कहती है उनकी जांच होगी, जांच के बाद परिणाम भगवान जाने का होता है, वो तो बात की बात है। हम यहाँ पे करते हैं पहले जांच। जैसे ये अंडर रूट तीन बटा सात लिखा है बच्चा, और यहाँ पे लिखा है बबुआ नौ बटा अंडर रूट तीन। अब कहो कि इसका जो हल आएगा वो रेशनल नंबर होगा कि इरेशनल नंबर? आप सभी जरा सोचो और बताओ। आप कहोगे कि अभी तो आपने तुरंत ही बताया था कि ये क्या है, इस तरह की जो संख्याएं हैं वो रेशनल नंबर नहीं होंगी। हाँ, बताया था कि वो रेशनल नंबर नहीं होंगी क्योंकि वो कैसे हैं, क्योंकि वहां पे अंडर रूट तीन है, अंडर रूट तीन का वर्गमूल पूरा पूरा निकलता है नहीं। लेकिन बच्चा देखो समझो, ऐसा नहीं है। इनको जब हम सिंप्लीफाई हल करेंगे तो हमें पता है एक नीचे एक ऊपर कट जाएगा, नौ बटा सात आएगा, जो कि क्या है, एक रेशनल नंबर। कितना आसान है ना। लेकिन हाँ, एक बात और याद रखना अपने दिमाग में, दिमाग में भर के रखना, अगर ये अंडर रूट तीन बटा सात और बचवा ये प्लस होता, ये प्लस होता बबुआ, तब आप इसको काट नहीं सकते थे। याद रखना, अगर बीच में प्लस या माइनस है तो फिर नहीं काट सकते हो आप, ऐसे ऐसे खच्च खच्च वाला, फिर ये गड़बड़ हो जाएगा। समझ गए ना? तो ये क्या है, रेशनल नंबर है, ये रेशनल नंबर नहीं है, ये नहीं है। क्यों नहीं है? तिरछा गुड़ा मुड़ा करो, ये कभी जल्दी से हल होगा ही नहीं आसानी से, और एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, रेशनल नंबर नहीं है। कॉम्प्लेक्स नंबर, अब काफी लोग परेशान हो रहे हैं कि ये इंग्लिश में लिख रहे हैं, मुझे तो आती नहीं, ये कौन सी भाषा है भैया, हम तो हिंदी जानते हैं, यूपी वाले हैं, बिहार वाले हैं। तो बिल्कुल टेंशन मत लो भाई, बंगाल वाले और आसाम वाले को भी मत भूलो, दोनों लैंग्वेज लिखेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर को साथियों बोलते हैं समरित संख्या। देखो मैं सही लिखा हूं ना, ऐसे ही बोलते हैं ना, समरित संख्या ना। तो ये क्या होता है, इसके बारे में आप सभी ध्यान से देखिए।
कॉम्प्लेक्स नाम से कुछ चीजें आपको समझ में आ रही हैं अगर आप इंग्लिश थोड़ा बहुत जानते हो। हिंदी में तो फिलहाल कम समझ में आएगा, या हिंदी में भी आप समझ सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा है सम्मिश्र, जो लोग हिंदी पढ़े हैं संधि वगैरह उनको पता होगा। देखो मिश्र ना, आपने पढ़ा था मिश्रित भिन्न, मैंने आपको बताया था ना मिक्सचर जिसे जानते हो, मतलब कोई भी वस्तु में ढेर सारी चीजें मिला दी जाएं तो उनको क्या बोलते हैं, मिक्सचर ना। अब देखिए यहाँ पे समझिए कैसे, सम्मिश्र दो चीजों का मिक्सचर तरह लग रहा है ना, तो इसको पहले आप लोग एग्जाम्पल से समझ लीजिए, फिर आपको बताते हैं। कुल मिला के इसमें हमें यह फील हो रहा है कि इसमें दो संख्याओं का क्या है, मिक्सचर है, मिश्रण है। जैसे एग्जाम्पल पहले देख लीजिए आप लोग, आ, कुछ एग्जाम्पल से समझना ज़्यादा बेहतर होगा, परिभाषा ना कहीं पूछा जाता ना कोई मतलब है विशेष रूप से, लेकिन मैं बता दूंगा। जैसे यहाँ पे लिखा थ्री प्लस टू आई, अब आप कहोगे यहाँ पे कौन सा मिक्सचर है, यहाँ पे तो कुछ दिख ही नहीं रहा, दूध चीनी या फिर नमक कुछ अलग तो नहीं लग रहा है, लेकिन है। जैसे अगर हम ये नंबर देखें और ये ये दोनों, वैसे कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने के पहले आपको रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर आना जरूरी है। तो फिलहाल हमें लगता है पिछली क्लास में मैंने पढ़ा दिया था, अगर नहीं पढ़ाया था तो आप बता दीजिएगा, कमेंट करिएगा, आपको मिल जाएगा वो, ठीक है। तो रियल नंबर अगर इसकी हम बात करें, ये क्या है, रियल नंबर है। ये क्या है, रियल नंबर है, जिसे बोलते हैं वास्तविक संख्या। क्या बोलते हैं हिंदी में, वास्तविक संख्या। और ये टू आई, ये क्या है आपका इमेजिनरी नंबर है, है ना, जिसे क्या बोलते हैं, काल्पनिक संख्या। तो कुल मिला के ये मतलब है कि वास्तविक और काल्पनिक दोनों को एक में मिला दिया जाता है तो बन जाती है आपकी कॉम्प्लेक्स नंबर या समृद्ध संख्या। तो इसे क्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर, मतलब कि काल्पनिक संख्या। इसे आप लोग लिख लीजिए जो भी लिखना चाहते हैं, इस तरह से आप इसे समझ सकते हैं। बाकी इसकी डेफिनेशन भी हम आपको लिखवा देंगे। आ, उधर साइड में देखो मैंने लिखा है काल्पनिक, हल्का बाहर निकल गया लेकिन पूरा दिख रहा है, यहाँ पे लिखा है काल्पनिक, तो ये हो गया। इसके बाद अगला हम लोगों को क्या पढ़ना है, आ, रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर, तो इसके पीछे के पार्ट थे वो तो आप सभी जान ही रहे हो, लेकिन मैं थोड़ा सा ये नंबर के बारे में आपको बता देता हूँ, इमेजिनरी नंबर, आखिर ये काल्पनिक संख्या क्या होती है, क्योंकि ये थोड़ा सा अजीब टाइप का लगता है, कई बार समझ में नहीं आता है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए। उसके पहले डेफिनेशन बाद में लिखाऊंगा वैसे दोनों की, वास्तविक, काल्पनिक और ये समृद्ध, सबका उदाहरण मैं लिखवा दूंगा, पहले आप यहाँ पे समझ लीजिए, फिर उसके बाद उदाहरण और परिभाषा सब हो जाएगा।
जैसे नाम से स्पष्ट है, काल्पनिक संख्या। जैसे कल्पना करिए, इमेजिन करिए कि हम देश के प्रधानमंत्री होते, हम अपने यहाँ के प्रधान बन गए होते तो क्या करते। बहुत से लोग कल्पना करते हैं ना, कल्पनाओं की दुनिया में खोए रहते हैं। कोई भी ड्रीम है कि हम बड़े होके आईएएस बन जाएंगे, तैयारी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो फिर ये करेंगे वो करेंगे, ये सब क्या होती, कल्पनाएं होती एक प्रकार से। तो कुछ ऐसा ही है यहाँ पर, आप देखिए समझिए, लेकिन ये मैथ है तो यहाँ पर उससे तो कुछ अलग होगा ही, सेम टू सेम वैसे तो होगा नहीं। तो काल्पनिक संख्या में यहाँ पर आप इधर साइड में देखिए, काल्पनिक संख्या मतलब इमेजिनरी नंबर, इसका जो रूप होता है अगर आप कहीं भी देखोगे ढूंढोगे तो आपको मिलेगा आई का स्क्वायर इक्वल माइनस का वन, या फिर जो आप सिंपल में अभी तक पढ़ते आए हो, इधर से स्क्वायर जब हटेगा तो इधर क्या हो जाएगा, वर्गमूल लग जाएगा और ये हो जाएगा इतना। ये इसका एक प्रकार से क्या है, मुखौटा है। बस इतना समझ लो कि कहीं भी अगर आपको काल्पनिक नंबर दिखाना है तो आप इस तरह से दिखा सकते हो, दोनों में से कोई भी दिखा सकते हो। और ये तो आपको कुछ समझ में आया नहीं होगा ये आई क्या है और ये क्यों लिखा गया, कैसे क्या। तो अगर इसकी गहराई में जाएंगे तो बहुत बड़ी कहानी है। हम पढ़ रहे हैं BASIC MATHS, तो हम इतना ज़्यादा गहराई में जाने वाले नहीं, नहीं तो फिर ऊपर से उड़ने लगेगा, समझ में आएगा नहीं। तो उतना ही पढ़ेंगे बस जितना हमें यहाँ पे ज़रूरत है। देखिए इनके अगर हम कुछ और भी एग्जाम्पल देखें तो जैसे मान लो अंडर रूट माइनस का पच्चीस, ये भी क्या आपका एक प्रकार से काल्पनिक नंबर है। यहाँ से ये समझ में आ रहा है, देखो एक चीज, आई सिंबल है किसका, काल्पनिक नंबर का या इमेजिनरी नंबर का सिंबल है आई। तो यहाँ पर ये समझ में आ रहा कि अंडर रूट के अंदर माइनस वन होना चाहिए, बस वही क्या है, काल्पनिक नंबर। तो कुछ लोग कहेंगे कि इसमें तो बता रहे हो, इसमें वन कहाँ है, इसमें भी है लेकिन आपको दिख नहीं रहा है। देखो कैसे, इसको हम ऐसे कर सकते हैं कि नहीं, इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव और इंटू ये माइनस का वन भी तो लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं क्योंकि माइनस का वन इसमें गुणा करोगे तो पच्चीस हो जाएगा। भाई ये क्या एक प्रकार से ऊपर का छत है, इसके अंदर में आप कुछ भी करो सब हो तो एक ही छत के नीचे। लेकिन कुछ लोगों को अगर इसमें भी अपच हो रही नहीं समझ में आ रहा है तो वो ऐसे भी कर सकते हैं, इसको अलग कर दो और इनको भी अलग कर दो भाई, ये लो, ये भी तो वही हुआ ना। इस तरह से आप यहाँ से समझ गए। इसका क्या हो जाएगा, वर्गमूल आराम से आ जाएगा, चूंकि ये परफेक्ट रूट नंबर है, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या है, तो इसका तो पांच हो जाएगा। लेकिन जो माइनस का ये वन फंस रहा है ये क्या है, आप यहाँ देखो इधर, ये आई इसका मान है ना, तो आप यहाँ पे आई लिख सकते हो ना। तो कुल मिलाकर के समझ में आ गया फाइव आई क्या है, एक इमेजिनरी नंबर है, एक काल्पनिक संख्या है। यानी यहाँ पर जो मैंने लिखा था वही यहाँ भी है, बस इसका थोड़ा अपग्रेड फॉर्म है, ऐसे मान लो, मतलब नई अपडेट। तो दिख रहा नीचे तक ना, इसको लिख लीजिए। और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख पा रहे हैं तो PVR study इलाहाबाद के चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे कि आप डेली पढ़ पाएँ और ऐसे आसानी से घर बैठे सीख पाएँ। अगर आप Facebook पर इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो PVR study Facebook page को फॉलो करें। इंस्टाग्राम, ट्विटर जहां भी है, हर एक प्लेटफॉर्म पर एक ही नाम है, PVR study. माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं ना, एक देश एक टैक्स, सुने हो ना, एक देश एक चुनाव, तो बस वैसे ये एक ही क्या है चैनल है, जो कि प्लेटफॉर्म कोई भी हो नाम वही है। आप Unacademy पर भी PVR Study को फॉलो कर सकते हो, वहाँ भी नाम वही है। बहुत से छात्र कमेंट करते हैं, मैसेज करते हैं कि आप इंस्टाग्राम पे क्या नाम से है, ट्विटर पे क्या है, तो भैया हर जगह नाम वही है, कहीं भी नाम में कोई बदलाव नहीं है, तीन ही यही वर्ड लिखना है, PVR Study. तो ये आपका हो गया। इसके बाद इसमें हमें जो पढ़ना बहुत आसान आसान है, लेकिन कुछ लोगों को अभी भी इसमें समझ में नहीं आया होगा, तो हम थोड़ा और भी एग्जाम्पल उनको बता देते हैं। जैसे देखिए इसमें आप और भी बहुत सारे नंबर ले सकते हो, कोई भी नंबर ले लो। जैसे मान लो कि हमने अभी एक दूसरा नंबर ले लिया, अभी आसान आसान ही करेंगे, क्योंकि अगर शुरू से ही कठिन ले लेंगे तो फिर आप लोग गड़बड़ाने लगेंगे, समझ में आएगा नहीं। और हाँ, एक चीज़ और है, मैथमेटिक्स में लोग कहते हैं बड़ी नींद आती है, जैसे पढ़ते हैं नींद बहुत अच्छी आती है, ये नींद से ज़्यादा काम करती है ना मैथ। एक्चुअली क्या होता है, जब हमें चीज़ें समझ में आती हैं तब तो मज़ा आता है, फिर नींद आती भी नहीं है अगर मैथ समझ में आती तो। लेकिन जब नहीं समझ में आती है तो बहुत अच्छी नींद आती है। तो अगर आप छोटे छोटे टॉपिक करोगे, स्टेप बाय स्टेप करोगे तो नींद नहीं आएगी। और बाकी अगर आप समझ कम रहे हो और कर कुछ और रहे हो तो फिर नींद आएगी बहुत अच्छी, फिर मज़ा नहीं आएगा। इसको भी हम ऐसे कर सकते हैं 625, और इसको जैसे अभी मैंने बताया था 625 अगर चाहो तो इसका वर्गमूल आप निकाल लो इतने का, इसको तोड़ लो अच्छे से, अलग अलग ही कर लो, ये इसका हो जाएगा 25 और ये आई हो गया तो 25 आई हो गया। ये क्या है, इमेजिनरी नंबर है। नीचे हमें लग रहा है आप लोगों को नहीं दिख रहा है, तो इसको चलो हम थोड़ा सा आगे कर देते हैं, दिख तो ऐसे रहा ही है फिलहाल, इधर साइड में कर लेते हैं, इसको मिटा देते हैं। आप सभी को समझ में आ गया कि आई स्क्वायर जो है वो क्या होता है, वन माइनस वन के बराबर होता है। तो इसको हम यहाँ ऊपर साइड अगर लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं 625 और ये अंडर रूट माइनस का वन। 625 का वर्गमूल क्या होगा, 25 होगा, क्योंकि 25 का वर्ग 625 होता है। और ये इसकी जगह पे आई लिख सकते हो, गुणा कर लो एक लाइन और बढ़ के 25 आई। क्यों हो गया, क्योंकि जो कहाँ गया ये, इसका मान आई होता है ना, अभी स्टार्टिंग मैंने लिखा था, तो ये आपका हो गया। तो अगर आपको समझ में आ गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट करके बताइए, दिख रहा भाई कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा होगा, थोड़ा कम दिख रहा है ना ये। चलो टॉपिक में क्या क्या है, सबसे पहले
इवन नंबर मीन्स की सम संख्या। आज हम सबसे पहले इसके बारे में अध्ययन करेंगे बिल्कुल गहराई से, जीरो से। उसके बाद हम पढ़ेंगे ऑड नंबर। ऑड नंबर के मतलब होता है विषम संख्या। क्या होता है भाई? विषम संख्या। क्लास को पूरा एंड तक देखना, मैं अभी भी बता रहा हूं तुम्हें, ठीक है, बिल्कुल जाना नहीं छोड़ के। इसके बाद क्या पढ़ोगे आगे देखते चलो। इनको आप लोग लिख लीजिए। देखिए चारों ये हम आप पढ़ेंगे पहले स्टार्टिंग में। प्राइम नंबर मीन्स अभाज्य संख्या, कंपोजिट नंबर यानी कि भाज्य संख्या। ध्यान से देखना, बिल्कुल समझने की कोशिश करना, बहुत ही आसान है ये। आपके कंपटीशन की परीक्षाओं में कुछ क्वेश्चंस भी इन पे आधारित आते हैं। अगर आपको ये बेसिक नहीं आता तो आप उसमें लटक जाओगे। ऐसे समझ लो कि जैसे आलू आपने देखा, पोटैटो, पोटैटो तो हर जगह यूज होता है। आप सिंपल सी सब्जी बना रहे हो तब भी गांव में लोग उबाल के भी खाते हैं, भूज के भी खाते हैं, पकौड़ी भी बनती है, हाँ मतलब समोसा भी बनता है, बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। लेकिन अगर कहो अकेले आलू, तो भाई अकेले आलू तो कोई जल्दी नहीं खाता, हाँ बड़ी मजबूरी में खाता है। तो कुल मिला के इसका मतलब ये है कि जो BASIC MATHS है ये आलू की तरह है, ये कई जगह यूज होते हैं, समझ रहे हो। ये जरूरी है, लेकिन बगैर आलू की बहुत सारी सब्जियां नहीं बन पाती हैं, है ना, समझ गए। वैसे ये इंपॉर्टेंट है। तो भैया ये इवन नंबर क्या है? सम संख्या। आ, वैसे तो जैसे इस समय ज़माना टेक्निकल हो रहा है, थोड़ा थोड़ा स्मार्ट हो रहा है, वैसे हमें भी होना है। पहले तो हम लोग ये पढ़ते आए हैं कि वो संख्याएं जो दो से पूरी तरह से विभाजित हो जाती हैं वो सम संख्याएं कहलाती हैं। मतलब दो से भाग करने पर शेषफल जीरो आ जाए तो वो सम संख्या है। लेकिन ये जो सिस्टम है ये हर जगह काम तो करता है लेकिन थोड़ा बड़ा लगता है। जैसे अठारह लिखा है, ये सम है या विषम है, इसको जानने के लिए हम क्या करते थे, पहले ये दो से भाग करते थे तो दो नौ अठारह और ये शेषफल जीरो आ गया, मतलब ये सम संख्या है। अगली संख्या जैसे मैंने लिख दिया मान लो तेरह, अब ये सम है कि विषम है, इसको भी दो से भाग करते थे और अगर शेषफल जीरो नहीं आया तो यानी ये बात तेरह क्या है, थर्टीन, ये विषम संख्या है, मीन्स ऑड नंबर है। लेकिन ये छोटी छोटी गिनती थी, चल गया भाई, चल गया जब तक तब तक चल गया। अब अगर ये नंबर आ गया one nine zero five seven two one five four, अब भैया इसको कहो कि टू से भाग करो, तो आजकल कॉम्पिटिटिव जीवन चल रहा है, इसमें दो से भाग करेंगे तो कम से कम दो मिनट लगेगा और उतना देर में तो कंपटीशन में हम लोग गड़बड़ा जाएंगे। तो इसके लिए अब हम आपको कुछ स्पेशल तरीका बताएंगे, थोड़ा सा अलग, आप समझने की कोशिश करो इधर साइड में। अब ऐसे समझ लो कि वो संख्याएं जिनका लास्ट का अंक यानी अंतिम अंक, आपको इसको भाग वाग कुछ नहीं करना, सिर्फ देखना है, बस प्यार से देखना। लेकिन ना चलो देखो मगर प्यार से, कैसे मतलब समझो।
वो संख्याएं जिसका अंतिम अंक यानी कि लास्ट डिजिट क्या हो, जीरो, दो, चार, छः, आठ, इनमें से अगर कोई भी अंक है, कोई भी एक, इसका लास्ट का एक ही पकड़ना है तो वो सम संख्या है, अन्यथा विषम संख्या है। आप सभी कमेंट करके बताओ ये सम है या विषम। बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं नीचे, मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन माफी चाहता हूँ, मैं सिर्फ पढ़ा ही सकता हूँ। ए के जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है। सौरभ पांडे, रविशंकर, प्रियांशु, प्रियंका, नंदन, और कौन है भाई, मनीषा शर्मा, सभी के कमेंट मुझे दिख रहे हैं, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा तो कमेंट कब पढ़ूंगा, इसलिए निवेदन है चुपचाप पढ़ाई कर लो। हाँ चलो ठीक है, बाकी जो बातें होंगी कमेंट करोगे तो बाद में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। चलो ये सम समझ गए, सम विषम, ये बताओ सम है या विषम, जल्दी बोलो फटाफट। अगर ये सम संख्या है तो तुम क्या लिखोगे, ई लिख के कमेंट करो, ई मीन्स इवन नंबर। अगर ये विषम संख्या है तो odd number means O, O लिख के कमेंट करो, बताओ। चलो सम है तो ई, विषम है तो ओ। जल्दी जल्दी कमेंट करो फटाफट, देर ना करो भाई, कोशिश करोगे तभी कुछ होने वाला नहीं, ऐसे कुछ होने वाला है नहीं। ये समझ गए। आ, अच्छा अभी हम एक्सरसाइज बाद में देंगे, अगला भी समझ लो। विषम संख्या क्या है? वो संख्याएं जिसका अंतिम अंक लास्ट का डिजिट 1 3 5 7 9 हो, वो विषम संख्याएं कहलाती हैं। बस आपको चुपचाप इनको देख लेना है, चुप्पे से, बाकी कुछ नहीं करना, छेड़ना नहीं इनको, सिर्फ देख लेना है बस। 1 3 5 7 9 हो लास्ट का डिजिट, वो क्या होगी, विषम संख्या होगी। बाकी वो दो से भाग करने वाला सिस्टम पुराना हो गया, घिसा पिटा, अब बहुत टाइम लग जाएगा अगर भाग करोगे तो। तो क्या करें फिर, आगे बढ़ें। चलो देखो आगे समझो। हाँ ये ठीक है, सम विषम आप समझ गए भाई। ये सम संख्या क्यों है? ऊपर वाला मैंने कहा था सम संख्या है ना, क्योंकि इसका जो लास्ट का डिजिट है भाई साहब बाबू, जो इसका लास्ट का अंक है वो क्या है, चार है। क्या है, फोर है। और फोर किस में है, देखो विषम वाले के आगे में है कि सम वाले में है, तो ये यहाँ छुपा पड़ा है। हाँ बात समझ में आ गई। ये क्या था, सम संख्या, देख रहे हो बह जा रहा है, जैसे लग रहा है कट गया। अरे ये रेड कलर का स्याही निकल रहा है, इसमें बड़ी खतरनाक है यार ये, क्या बताऊं मैं इसको। चलो हो गया। अब मुझे ये बताओ, आ, चलो क्वेश्चन नंबर मान लो मैंने बी लिखा है, तो भाई साहब ये आ, सम है या विषम, जल्दी बोलो बी नंबर का। अगर सम है तो ई लिख के कमेंट करना, ई फॉर एलिफेंट। अगर विषम है तो ओ लिख के कमेंट करना, ओ फॉर आउल मीन्स उल्लू। चलो जल्दी करो फटाफट फटाफट कमेंट करो भाई साहब। चलो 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 चलो, एट जीरो जीरो जीरो, फटाफट हर कोई कमेंट करेगा, सम है कि विषम है, सम है कि विषम है। हाँ
कोशिश करो। चलो ये था बहुत ही आसान। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं ऑड और इवन नंबर, ठीक है। समझ रहे हो बातें हमारी कि नहीं समझ रहे हो आप लोग? तो ऑड और इवन नंबर इसमें समझ लो। <clears throat> आ, लेकिन हमें लग रहा है कि ये क्लास बड़ी हो जाएगी क्या? चलो आप लोग जल्दी टाइटल डालो फटाफट। अब ये दोनों आप लोग समझ गए, ऑड और इवन समझ गए। अब prime and composite number title लिखो फट से। साथियों अगला देखो, आ, आप क्या पढ़ोगे? कंपोजिट नंबर और प्राइम नंबर, मीन्स भाज्य और अभाज्य संख्याएं। वह संख्याएं जो कम से कम दो, मतलब दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह से विभाज्य हों, वो भाज्य संख्याएं कहलाती हैं, लेकिन इसमें एक को शामिल नहीं किया जाएगा, मतलब क्योंकि एक से सारी संख्याएं विभाज्य होती हैं, ठीक है। दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह से भाज्य होनी चाहिए, वो क्या होती है? भाज्य संख्या। अगर नहीं होता ऐसा तो वो अभाज्य संख्या है। इस।